हाँ जी, गुड इवनिंग। चलो जी, फॉरेक्स में सर, फॉरेक्स में भी टाइम लग गया हम लोगों को। हाँ जी, टाइम तो लगता है, अगर रिवीजन अच्छे से करना है तो मुझे रिकॉर्डिंग में टाइम लगेगा लगेगा। ठीक है सर। तो कौन सा चैप्टर हम करने जा रहे हैं? हम करने जा रहे हैं फॉरेक्स। ठीक है सर, तैयार हो आप लोग? या सभी बच्चे तैयार हैं? चैप्टर बड़ा है, वैसे तो टारगेट है कि चार घंटे से ज़्यादा फॉरेक्स में नहीं लगना चाहिए, पर अगर थोड़ा सा ज़्यादा लग भी गया तो आप मैनेज करोगे। इस चैप्टर में मेरा टारगेट क्या है? टारगेट ये है कि मैं सब कुछ कवर कर लूँ जितना हो सकता। हालांकि सब कुछ कवर नहीं हो सकता, पचास घंटे की क्लास है फॉरेक्स की और चार घंटे में ख़त्म करना इतना आसान नहीं होता, पर Questions आंसर का तो काफ़ी कुछ कवर है, कॉन्सेप्ट्स तो मैं सारे सारे कवर करने जा रहा हूँ। ठीक है जी, स्टार्ट करें। यस, चैप्टर का नाम है फॉरेन एक्सचेंज रिस्क मैनेजमेंट। इस चैप्टर को पढ़ने का टारगेट क्या है, क्यों पढ़ा जा रहा है? क्योंकि हमें जब एमएनसी में काम करना है, मल्टीनेशनल कंपनीज में इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम होता है या लोन बाहर से लिया जाता है और फ्यूचर में हमें लोन का रिपेमेंट करना होता है, तो हमें कहीं ना कहीं विदेशी करेंसी से या डॉलर या पाउंड बढ़ रहा है या कम हो रहा है, हो सकता है, तो उसका रिस्क हमेशा रहता है। उस रिस्क को मैनेजमेंट कैसे किया जाए, इसके लिए हम पढ़ रहे हैं फॉरेन एक्सचेंज रिस्क मैनेजमेंट। ठीक है जी, ठीक है sir, foreign exchange risk management, और उसको हम टोटल मिलाकर 14 पार्ट्स में डिस्कस करेंगे। मतलब सर चौदह टॉपिक पढ़ने वाले हैं? हाँ जी, 14 टॉपिक्स। बड़ा चैप्टर है और मुझे बताने की ज़रूरत, क्योंकि ये रिवीजन चल रहा है, पहली बार तो पढ़ नहीं रहे हो आप, तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये आपके लिए कितना इम्पोर्टेंट है। बेसिक्स डिस्कस करेंगे हम लोग। बेसिक्स, डॉलर क्या होता है, इनडायरेक्ट कोट क्या होता है, डायरेक्ट कोट क्या होता है। बहुत ज़्यादा टाइम पास नहीं करूंगा क्योंकि बेसिक्स तो आपका ऑलरेडी कम से कम पूरा फॉरेक्स पर बेसिक्स तो आपको याद होगा ही होगा। सर बेसिक्स, बेसिक्स का यूज इन सब में होने वाला है। उसके बाद arbitrage, forward contract, cover deal, exchange rate determination, currency exposure, इस तरह से इसको पढ़ के मैं टाइम नहीं खराब करूंगा। इस तरह से हमने फॉरेक्स चैप्टर को चौदह भागों में बांटा है। तो स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर वन, जिसका नाम है बेसिक्स। बेसिक्स में सबसे पहले हम क्या सीखने जा रहे हैं कि एक्सचेंज रेट क्या होता है।
सर एक डॉलर बराबर कितना रुपया है? This is exchange rate, yes. एक पाउंड बराबर कितना रुपया है? यस, इसी को एक्सचेंज रेट बोलते हैं। तो एक डॉलर बराबर साठ रुपया, एक पाउंड बराबर एटी टू रुपीज़, एक यूरो बराबर सत्तर रुपये। और जो एक्सचेंज रेट है ना सर, एक्सचेंज रेट, उसको हमने दो, दो तरह से एक्सप्रेस किया जाता है। एक डायरेक्ट कोट में होता है, एक इनडायरेक्ट कोट। इंडिया की बात करो तो इंडिया वालों और यूएस की बात करते तो इंडिया वालों के लिए फॉरेन करेंसी कौन सी है? डॉलर। तो एक डॉलर बराबर कितना रुपए? This is direct quote. एक पाउंड बराबर मतलब one unit of foreign currency. और इनडायरेक्ट कोट क्या होगा? One unit of home currency. This is indirect quote कि एक रुपया बराबर कितना डॉलर। तो ये सब कुछ मैंने डिस्कशन किया है। रुपीस इस तरह से लिखा था सर, रुपीस पर डॉलर, एक डॉलर, डॉलर बराबर कितना रुपया। ये क्या है? ये डायरेक्ट कोट है, कहाँ के लिए? इंडिया के लिए। और ये वाला कौन सा है? यहाँ रेट किसका दिया है? रुपीस का। यहाँ रेट किसका दिया? फॉरेन करेंसी का। और इसके विषय में मैं आपको समझा चुका हूँ, ये आईएसओ कोड है। It means इसको रीड जनरली कैसे किया जाता है। वैसे तो इसको वन पढ़ा जाता है, लेकिन जहाँ आईएसओ कोड आया तो इसको वन पढ़ा जाता है। ठीक है, ये डिस्कशन हो चुका बहुत अच्छे से। कभी कभी इंस्टीट्यूट सीधा सीधा दे देता धोखा, तो हम मैनेज कर लेते हैं, हमको पता है। तो direct quote indirect quote simple है, इसमें कुछ दिया ही नहीं। तो थोड़ी बहुत बेसिक जो है, it means हम बात करेंगे किसकी? Conversion of currency. Sir basics के अंदर ये, ये मतलब टोटल मिलाकर फोर्टीन है, फोर्टीन में सेकंड पॉइंट चल रहा नहीं भाई नहीं, टोटल मिलाकर फोर्टीन है, फोर्टीन में फर्स्ट चल रहा है बेसिक्स, और बेसिक्स के अंदर पॉइंट नंबर वन किया, पॉइंट नंबर टू करने जा रहा है कन्वर्जन ऑफ करेंसी। सर ये क्या चीज़ है? कुछ नहीं भाई, काम आती है, डिवाइड मल्टीप्लाई बच्चों को करना नहीं आता तो फिर समस्या होती है। सुनना ध्यान से, रेट ऐसे दिया रहेगा रुपीस पर डॉलर, इसका मतलब समझते हो सर, एक डॉलर बराबर कितना रुपए, और दिया है सत्तर पॉइंट फाइव, मतलब एक डॉलर में सेवेंटी पॉइंट फाइव जीरो है, तो एक लाख डॉलर में कितना रुपए आएगा? एक डॉलर में सत्तर रुपया आता है तो एक लाख डॉलर्स में कितना रुपया आएगा? तो सर ये तो बच्चा भी जवाब देगा, मुझे बच्चों जैसा पूछना नहीं बेटे, आपको बस समझाना है, मेरी बात समझो। रेट किसका दिया है मैंने बताया हूँ, रिवीजन हो रहा है, डॉलर का। करेंसी कौन सी है? डॉलर ही है। अगर रेट जिस करेंसी का दिया है वही करेंसी दी हुई है तो सीधा मल्टीप्लाई कर दीजिए। सर ये तो रटवार है, जो कॉन्सेप्ट है जो लॉजिक है वो कर चुके हो रेगुलर क्लास में, अब उतना टाइम नहीं। रेट किसका दिया है? डॉलर का। करेंसी कौन सी दिया है? डॉलर। तो सीधा क्या करोगे? मल्टीप्लाई, और मल्टीप्लाई करके आ गया सत्तर लाख पचास हजार।
रेट किसका दिया? अब सुनो, रुपीस डॉलर पर रुपीस दिया तो रेट किसका दिया है? रुपीस का। एक रुपया बराबर कितना डॉलर? और करेंसी कौन सी दिया है? डॉलर्स। रेट है रुपीस का, करेंसी है डॉलर। अब मल्टीप्लाई नहीं होगा, अब क्या होगा? अब हो जाएगा डिवाइड। रेट किसका दिया है? रेट रुपीस का दिया है, पर करेंसी डॉलर दे रखा है, तो अब डिवाइड ना होकर मल्टीप्लाई हो जाएगा। सर ये क्या बच्चों टाइप का? बच्चों टाइप का नहीं है बेटे, आपको लग जरूर रहा हम बड़े एक्सपर्ट है, बहुत एक्सपर्ट हो गए। डिवाइड और मल्टीप्लाई में कंफ्यूजन, डिवाइड और मल्टीप्लाई करना बच्चों को नहीं आता, डिवाइड करें कि मल्टीप्लाई करें, और इस चक्कर में एग्जाम में गलत करके आते हो और फिर रिजल्ट नहीं निकलता। तो प्लीज़ हल्के में मत लो यार, मैं खुद चाहता हूँ बच्चे बड़े एक्सपर्ट है, मुझे कमेंट्स में आता है सर बहुत स्लो पढ़ा रहा आप, मतलब इतना स्लो कौन कैसे, कोई कैसे झेलेगा। कुछ बोलते सर आप रिपीट करते हो, रिपीट क्यों कर रहा हूँ मैं, क्यों कर रहा हूँ रिपीट? क्या मुझे, मैं उसी चीज़ को रिपीट कर रहा हूँ, याद रखना, जो एग्जाम में आप गलत करके आने वाले हो। काश आप समझ लो इस बात को। ठीक है सर, डिवाइड मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई मतलब रेट जिसका दिया है फिर रिपीट हो रहा है पर मजबूरी है, रेट जिसका दिया है अगर वही करेंसी दिया तो मल्टीप्लाई, रेट जिसका दिया है पर करेंसी कोई दूसरी है तो डिवाइड। ठीक है सर, डिवाइड मल्टीप्लाई हमको समझ में आ गया। बिड आस्क रेट, पता नहीं ये तो बच्चों को ज़िंदगी में कभी समझ में नहीं आता, अजीब अजीब सी बात करते। इसे सर आप इतने कॉन्फिडेंस से क्यों बोल रहे? डाउट्स, इतने सारे डाउट्स आते, सर रेट आस्क लेना चाहिए, आपने बिड ले लिया। अरे भाई आप समझने की कोशिश तो करो, देखते बिड आस्क रेट क्या होता है। Exchange rate is over the counter. RBI has appointed foreign exchange dealer to buy a sell currency. और जो डीलर है वो बिड एंड आस्क रेट देता है। बिड आस्क मुझे समझाने की जरूरत नहीं है, बैंक आपसे डॉलर खरीदेगा तो सस्ते में, बेचेगा तो महंगे में। तो जो खरीदने का रेट है वो कौन सा रेट? बिड। और जो बेचने का रेट है वो कौन सा रेट? आस्क। एसबीआई ने कोट किया रुपीस पर डॉलर 70.2570, तो बैंक इस रेट से खरीदेगा, इसको कौन सा रेट बोला जाता है? बिड। और इस रेट पे बेचेगा, महंगे में बेचेगा, इसको क्या बोलते हैं? आर आस्क रेट। और इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होता है उसको आप बिड आस्क स्प्रेड बोल सकते हो इन पैसा, बिड आस्क स्प्रेड। ठीक है, कोई समझाने वाली बात है नहीं, तो चलो देखते हैं। अब जो मैं लिख रहा हूँ वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। जैसे कन्वर्जन में डिवाइड मल्टीप्लाई में दिक्कत होती है ना बच्चों को, ऐसे ही इसमें भी दिक्कत है। और दिक्कत किस में होगी पता है आपको? सब प्रॉब्लम किसमें होगी इसमें, इसमें बिड आस्क पहचान नहीं पाओगे। मेरे साथ ध्यान से समझना, दिक्कत नहीं होगी।
रुपीस पर डॉलर दे रखा है seventy seventy five point five zero, seventy five point seven five. ये कौन सा रेट है बोलो? बिड और ये आस्क। राम ने इंपोर्ट किया है यूएस से और राम को एक लाख डॉलर पैट करना। मैं राम हूँ, मुझे एक लाख डॉलर पैट करना है। ये कौन है सर? राम। इसने इंपोर्ट किया है यूएस से, तो पेमेंट करना है एक लाख डॉलर। बैंक के पास जाएगा किस लिए? डॉलर खरीदने के लिए। डॉलर्स खरीदने के लिए बैंक के पास गया तो बैंक क्या कर रहा है और बोल रहा है कि इसके लिए कितना रुपया लगेगा। तो बैंक क्या कर रहा है सर? बैंक डॉलर बेच रहा है और इससे रुपए ले रहा है। रेट किसका दिया है सर? डॉलर का दिया है। रेट डॉलर का दिया। बैंक डॉलर खरीद रहा है कि बेच रहा है? सर बेच रहा है, और बेच रहा है तो कौन सा रेट? आस्क रेट। यहां तक ठीक है। अब लिखा मतलब ये वाला रेट आएगा। अब चेक क्या करना, करेंसी कौन सी है? डॉलर। रेट किसका दिया है? डॉलर। तो सीधा सीधा उठाकर क्या कर देना, मल्टीप्लाई। बच्चों टाइप का समझा रहा हूं यार, पर चलो देखते हैं आगे। फिर से ये आता है एग्जाम में। अब बताओ, डॉलर पर पाउंड दिया हुआ है 1.50, 1.55। यूके कस्टमर इंपोर्ट कर रहा है गुड्स किससे? यूएस से। ये लो, ये कस्टमर कहाँ का है? यूके का। इंपोर्ट किससे कर रहे हो? यूएस से। इंपोर्ट करना है तो पेमेंट करना पड़ेगा, और यूएस वाले को हमें किसमें पेमेंट करना है? बोले हमें दस डॉलर दस हज़ार का पेमेंट करना है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। तो हम बैंक से क्या खरीदेंगे? हम डॉलर खरीदेंगे और बदले में क्या देंगे? पाउंड। ठीक है, हाँ बोलो। हाँ सर, मतलब कस्टमर डॉलर खरीदेगा और बैंक डॉलर बेचेगा, बेचेगा तो आस्क रेट। मैंने ऐसा नहीं बोला, मेरी बात ठीक से समझना। अब यहां तक तो हो गया। अब सोचो रेट किसका दिया, सबसे इंपॉर्टेंट है रेट किसका दिया। सर रेट दिया है पाउंड का। पहला क्वेश्चन अपने आप से करना, रेट किसका दिया है? पाउंड का। ठीक है। दूसरी बात, बैंक जो करेंसी दिया है ना, उस करेंसी को खरीद रहा है कि बेच रहा है? सर पाउंड को बैंक खरीद रहा है, यस, और खरीद रहा है तो बिड रेट। आया समझ में? बिड आस्क कास आपको समझ में आ जाए तो दिक्कत खत्म हो जाएगी। आधे से बच्चों को तो बिड आस्क की समझ में नहीं आता। यहाँ तक ठीक है सर? कौन सा rate? Bid rate. It means बस आपको ये कुछ मत सोचो अपना एक्स्ट्रा दिन, बस इतना सोचो। कुछ बच्चे बोलते हैं सर इससे अच्छा तो यहाँ अगर करेंसी डॉलर है तो चलो ना सर इसको वन से डिवाइड करके डॉलर का रेट बना लेते, हद हो गई यार। मतलब बिल्कुल बच्चों ही वाला काम करके आओगे एग्जाम में। एग्जाम में कभी भी ऐसा रेट चेंज नहीं कर दिया कि इसको वन से डिवाइड कर दिया, पता नहीं, छोड़ो मैं किसी का नाम नहीं लेता। वन वन से डिवाइड मत करो, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओ आएगा। रेट किसका दिया है? पाउंड का। करेंसी कौन सी दिया है? डॉलर।
तो फिर आपको सोचना पड़ेगा ना यार, रेट किसका दिया? पाउंड, तो आप सोचो कि बैंक पाउंड के साथ क्या कर रहा है। सर पाउंड खरीद रहा है, खरीद रहा है तो बिड रेट। और अब क्या लिखा? डॉलर दस हजार, उठा के सीधा मल्टीप्लाई कर दिया 1.5 से, ऐसा मत करना, सोचना थोड़ा सा, रेट किसका दिया है? पाउंड का, करेंसी कौन सी है? डॉलर, तो डिवाइड होगा, अपोजिट है, और डिवाइड करने पे है। जितना आसान आप बिड आस्क रेट को समझते हो उतना आसान है नहीं है, पहचानने में दिक्कत होगी। खैर मैं आगे चल रहा हूँ, तीन पॉइंट हो चुके हैं और अब हम बात कर रहे हैं पॉइंट नंबर फोर की, एप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन इन करेंसी, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखना ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूँ, चार कंडीशन हो सकती है, चारों कंडीशन मैं आपको समझाऊँगा, बिल्कुल ध्यान से समझ मेरी बात को, ठीक। चार एग्जाम्पल है और चारों एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल नंबर वन, रुपीस पर डॉलर है सत्तर रुपए, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। कभी कभी ये आता है कि डॉलर जो है वो एप्रिशिएट हो रहा है, मतलब डॉलर महँगा हो रहा है, कितने परसेंट से? दस परसेंट से। तो बताइए महँगा होने के बाद नया एक्सचेंज रेट क्या आएगा? सर दस परसेंट से महँगा हो रहा ना डॉलर, तो चलो महँगा कर देते, दस परसेंट बढ़ा देते, बिल्कुल सही। यहाँ भी ये इंपॉर्टेंट है कि रेट, रेट किसका दिया है? डॉलर का, और क्या डॉलर ही बढ़ रहा है, तो सीधा दस परसेंट को हम वन पॉइंट वन जीरो भी कर सकते हैं, सीधा उठाकर मल्टीप्लाई कर देना और आंसर आ जाएगा seventy seven. This is appreciate. अब, अब सुनना ध्यान से, ये सेम एग्जाम्पल, रुपीस पर डॉलर कितना दिया? सत्तर, और ये इंपॉर्टेंट है, क्या डेप्रिशिएट हो रहा है? रुपीस डेप्रिशिएट हो रहा है, कितने परसेंट से? दस परसेंट से। What is new exchange rate? सुनना ध्यान से, क्या डॉलर एप्रिशिएट हो रहा है दस परसेंट से? हाँ। तो क्या रुपीस डेप्रिशिएट हो रहा है दस परसेंट से? नहीं। बात बस मैं यह बोल रहा हूं कि जितने यहां परसेंटेज वाली बात है, यहां रेट किसका दिया है? डॉलर का, और डॉलर ही एप्रिशिएट हो रहा तो अच्छा है। यहां रेट किसका दिया है? डॉलर का, पर डेप्रिशिएट क्या हो रहा है? रुपीस डेप्रिशिएट हो रहा है, तो आपको क्या करना होता मालूम है सर? दस परसेंट, नब्बे परसेंट करना पड़ेगा, नब्बे। लेकिन अब यहां मल्टीप्लाई नहीं होगा, अब क्या होगा? डिवाइड। जिस करेंसी का रेट दिया, जो बोल रहा हूं स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट, जिस करेंसी का रेट दिया है अगर वही उसी करेंसी एप्रिशिएट हो रहा है तो मल्टीप्लाई, डेप्रिशिएट हो रहा है तो भी मल्टीप्लाई। एक जगह 1.10 से मल्टीप्लाई, एक जगह 0.90 से मल्टीप्लाई, मतलब 90 परसेंट। लेकिन जिस करेंसी का रेट दिया उसके अपोजिट करेंसी में हो रहा है तो भैया डिवाइड होगा। एप्रिशिएट हो रहा है तो 1.10 से डिवाइड, डेप्रिशिएट हो रहा है तो 0.9 से डिवाइड। ये डिस्कशन किया हुआ तो याद आता आ रहा होगा आपको। अब, अब ध्यान से सुनना, रुपीस पर डॉलर कितना दे रखा है? सत्तर रुपए। डॉलर विल डेप्रिशिएट, मतलब सर डेप्रिशिएट हो रहा था पॉइंट नाइन आएगा, नब्बे परसेंट। और क्या डॉलर और रेट भी डॉलर का दिया तो मल्टीप्लाई करके सीधा सीधा कितना लिख दो, सिक्सटी थ्री। ठीक है, ठीक। Dollar rupees will appreciate, appreciate हो रहा तो वन पॉइंट वन जीरो पर रेट किसका दिया है डॉलर का, और कर, करना किसमें, रुपीज में, तो डिवाइड, पर डिवाइड किससे करोगे क्योंकि एप्रिशिएट हो रहा तो वन पॉइंट वन जीरो से। बाकी सर क्या लॉजिक क्या ये सब मैंने करवा चुका हूँ। मेरा टारगेट है कि रिवीजन में आपको बहुत ज़्यादा लॉजिक पर ना ले जाऊँ, वो ले जा चुका हूँ जितना ले जाना। दो सौ तीस घंटे की क्लास है मेरी, चार घंटे में निपटा रहा हूँ, सॉरी फॉरेक्स ही पचास घंटे का होगा तो चार घंटे में खत्म कर रहा हूँ, तो बहुत ढंग से लॉजिक समझाया, पर अब रिवीजन करने का टाइम है। तो फाइनल बात समझ में आई कि रेट जिस करेंसी का दिया उसी करेंसी में एप्रिसिएशन या डेप्रिसिएशन हो रहा तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। पर रेट जिसका दिया उसके अपोजिट करेंसी में एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन हो रहा तो क्या करेंगे, डिवाइड। ठीक है, रेगुलर क्लास में हमने बहुत कुछ करके देखा है इस पे और फाइनल आंसर वही आया। मैं आपसे उतना ज़्यादा टाइम आपका खराब नहीं करूँ। ठीक है सर, चलिए आगे। Calculation of customer rate or merchant rate, point number five क्या चल रहा है, बेसिक्स ही चल रहा है अभी तो। Yes, if inter bank rates are given, क्या बैंक, एक बैंक दूसरे बैंक से लेन देन करती है? यस, उसे बोलते हैं होलसेल रेट या उसे बोलते हैं इंटर बैंक RATES. पर जिस रेट पर एक बैंक दूसरे बैंक के साथ डील करती है, कस्टमर के साथ भी उसी रेट पर डील नहीं करती है। कस्टमर के साथ भाई मैंने किसी और से खरीदा तो मैं बेचूँगा तो और महँगे में बेचूँगा ना यार, सीधी सी बात है। तो कभी-कभी क्या रहता, इंटर बैंक रेट दिया रहता और आपसे बोलता आप कस्टमर रेट निकालिए साहब, निकाल लेंगे। समझने की कोशिश करते हैं, ये एक बैंक और ये एक बैंक बी। मान लो हमने, हम, हम, हम है बैंक, ठीक, हमने किसी दूसरी बैंक से एक डॉलर सत्तर रुपए में खरीदा और मार्जिन या कमीशन है हमारा वन परसेंट, तो मैंने किसी बैंक से सेवेंटी रुपीज़ में खरीदा तो मैं बेचूँगा तो और ज़्यादा में बेचूँगा, तो सत्तर में एक परसेंट प्लस करेंगे सेवेंटी पॉइंट सेवन जीरो, बेचेंगे तो और ज़्यादा में। मान लो कोई दूसरी, अब सब समझ रहा, मान लो कोई दूसरी बैंक मुझसे खरीदती है डॉलर सिक्सटी नाइन में, बैंक ए मुझसे खरीदती है डॉलर सिक्सटी नाइन में, तो मैं कस्टमर से कितने में खरीदूँगा, और कम में, बात समझना, कोई मुझसे खरीदेगा 69 में तो मैं दूसरे से जब बात करूँगा मैं कहूँगा उससे कम में देना पड़ेगा भैया, तभी तो फायदा है। इसका मतलब क्या समझाना चाहते हो? मैं ये समझाना चाहता हूँ कि जब मैं बेचूँगा, मैं बैंक में आप हो कस्टमर, मैं कहूँगा यार जब मैं बेचूँगा तो और ज़्यादा मैं बेचूँगा, कमीशन प्लस हो जाएगा, और मैं जब खरीदूँगा तो और कम में खरीदूँगा, कमीशन माइनस हो जाएगा। इसे मार्जिन भी बोल सकते हैं। कमीशन बिड रेट में माइनस होगा, आस्क रेट में प्लस होगा। कमीशन और margin is added to ask rate. Ask rate में क्या होगा? ऐड, और बिड रेट से क्या हो जाएगा? माइनस। क्या निकालने के लिए? कर बेचेंगे तो और महँगे में, खरीदेंगे तो और सस्ते। सर इसका यूज कहीं होने वाला आगे बहुत काफ़ी जगह यूज होने वाला है ना सर, इसलिए मैं ये divide, multiply, bid, ask, customer rate, interbank rate, इन सब का यूज होने वाला है, तो मैं आपको पहले तैयार करते हुए चलूँ। यस, चलो जी आगे चलते क्रॉस रेट। सर इसका यूज, इसका यूज तो पूरे फॉरेक्स में है साहब, फॉरेक्स में नियम याद रखोगे दिक्कत नहीं होगी। ठीक है सर, तो क्रॉस रेट पढ़े, यस क्रॉस रेट डिस्कस करते हैं। सर ये कहानी क्या है? कहानी कुछ नहीं है, मेरा ये क्वेश्चन है, सुनोगे ध्यान से, कि भाई मान लो, मान लो, मान लो मुझे, मान लो मुझे यूके जाना, यूके में कौन सी करेंसी चलती है? पाउंड। और मैं कहाँ हूँ? इंडिया में। और यूके में पाउंड, तो मैं बैंक गया, मैंने कहा यार मुझे तो पाउंड चाहिए जी, पाउंड की ज़रूरत है। तो बैंक कहता हमारे यहाँ तो पाउंड नहीं है, हमारे यहाँ तो रुपीज़ है, आप रुपीज़ दीजिए और हमसे डॉलर ले जाइए सत्तर रुपये। मैंने कहा पागल हो, मुझे तो यूके जाना, वहाँ तो पाउंड चलता है, मैं डॉलर ले, ले जाकर करूँगा क्या? बोले ठीक है, कुछ नहीं कर सकते। अब मैंने कहा यार मैं यूके जाके ही पाउंड खरीद लूँगा ना, टेंशन खत्म। यार ये बेकार में ये बोलता है नहीं हमारे पास तो डॉलर है। मैंने कहा मैं यूके जाता हूँ। जब मैं यूके गया और मैंने कहा जी आपके यहाँ पाउंड मिलता क्या? बोले हमारे यहाँ तो पाउंड मिलेगा ही मिलेगा ना भाई, हम तो यूके वाले हैं। मैंने कहा बदले में? बोले बदले में डॉलर देना पड़ेगा, रुपया नहीं चलता हमारे यहाँ। ऐसा हो सकता है, ऐसा होता नहीं, ऐसा हो सकता है भाई, जरूरी थोड़ी है कि हांगकांग, तो बहुत जगह है जहाँ हो सकता है कि रुपया ना चले। बोले हमें, हम पाउंड देने को तैयार हैं, लेकिन जो फंडिंग होगी, जो हमें पैसा चाहिए, वो हमें चाहिए डॉलर।
तो मुझे क्या करना चाहिए था, मुझे यू इंडिया से सबसे पहले रुपया देके डॉलर खरीदना था, फिर डॉलर देकर पाउंड खरीद लेना था। सवाल यह है कि मान लो मुझे एक पाउंड चाहिए तो कितना रुपया लगेगा, और ये क्रॉस रेट से ही तो समझ में आएगा ना। मतलब मैं एक ऐसा रेट निकालना चाहता हूं इन दोनों को मिला के कि मुझे पता लग जाए कि भैया कितना रुपया लगने वाला है एक पाउंड खरीद, एक डॉलर खरीदने के लिए सत्तर रुपए, तो एक पाउंड खरीदने के लिए कितना रुपए, क्या क्रॉस रेट से हम निकाल लेंगे, इसलिए क्रॉस रेट यूज होने वाला। इसके अलावा क्रॉस रेट ARBITRAGE वगैरह में काम आता है। तो पढ़ते क्रॉस रेट क्या, एक्सचेंज रेट क्या हमें सारे फॉरेन करेंसी का एक्सचेंज रेट पता होता है अपनी होम करेंसी के अगेंस्ट में? नहीं। तो in this situation exchange rate को हम डिटरमाइन करते हैं, उसी को ही हम क्रॉस रेट बोलते हैं। इसके अलावा क्रॉस रेट कहाँ काम आएगा? ARBITRAGE में काम आएगा। क्रॉस, क्रॉस रेट को हम दो पार्ट में डिस्कस करेंगे। एक क्रॉस रेट जिसमें बिड, बिड आस्क नहीं होगा, कोई बिड आस्क आएगा तो ज़्यादा तकलीफ होगी, और एक क्रॉस रेट जिसमें बिड आस्क रेट होगा। ठीक है जी, ठीक है सर, चलो जी बात करें। यस, एग्जाम्पल नंबर वन। अब ध्यान से आ, सर वो आप यूनिटरी मेथड या ऐसा कुछ नहीं करवा रहा हूँ भाई, एक नियम बताऊंगा, उस नियम से काम करना। रुपीस पर डॉलर दिया है साठ रुपये, डॉलर पर पाउंड दिया है one point five rupees पर पाउंड, ठीक है। रुपीस पर डॉलर दिया है, डॉलर पर पाउंड दिया, और मुझे चाहिए रुपीस पर पाउंड। ध्यान से समझना, दिक्कत नहीं होगी। चेक करो मुझे ऊपर क्या चाहिए रुपीस, और नीचे क्या चाहिए पाउंड। ओके, चेक करो जो ऊपर RATES दिए हैं उसमें रुपीस ऊपर ही है क्या? हाँ सर, ये रुपीस तो ऊपर ही है। It means मैं ऊपर ही चाहता था रुपीस और ऊपर ही है, तो सीधा सीधा सिक्सटी लिख देना। अभी धीरे से समझ में आएगा। नीचे क्या चाहिए सर? मुझे नीचे चाहिए पाउंड, और चेक करो सर पाउंड तो नीचे ही दिया है, तो सीधा मल्टीप्लाई करके वन पॉइंट फाइव जीरो लिख देना। It means मैं चाहता था कि रुपीस ऊपर हो और ऊपर ही है रुपीस, तो सीधा लिख दोगे। मैं चाहता हूँ पाउंड नीचे होना चाहिए और पाउंड नीचे ही है, तो सीधा लिख दोगे। मैं जो चाहता हूँ अगर वही दिया है तो सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर दो, आंसर आ जाएगा। लॉजिक पे मत जाना प्लीज, टाइम नहीं है। ठीक है सर, चलो सर आगे देखते हैं। जो बोल रहे हैं ना वो बात तो समझ में नहीं आई, अब यहाँ से आ जाए। रुपीस पर पाउंड दिया, डॉलर पर पाउंड दिया, और मुझे चाहिए रुपीस पर डॉलर। चेक करो क्या रुपीस ऊपर दिया है? सर ऊपर ही तो दिया है ना रुपीस, तो सीधा सीधा लिख दो नब्बे रुपए। मैं जो चाहता हूं वही दिया, तो सीधा सीधा लिख देंगे। क्या डॉलर नीचे दिया है?
ओहो, डॉलर तो नीचे नहीं, डॉलर तो भाई साहब ऊपर ही दे रखा है, यहाँ दिक्कत है। अब आप सीधा सीधा 1.50 नहीं लिख सकते, अब आपको 1 डिवाइडेड बाय 1.50 लिखना पड़ेगा। अल्टीमेटली 90 इंटू वन नाइन्टी डिवाइडेड, तो आंसर कितना जाएगा 60। क्या समझ में आया इस चीज से? सर मुझे जो करेंसी ऊपर चाहिए अगर वो ऊपर ही दिया हुआ है तो सीधा लिख देंगे, पर ऊपर चाहिए पर वो ऊपर ना देकर नीचे कहीं दे दिया अपोजिट में, तो फिर डिवाइड होगा, वन से डिवाइड होगा। कोशिश करते सर, रट, रटवा रहे हो ना, अभी टाइम नहीं है, जो लॉजिक है वो करवा दिया हूँ मैंने रेगुलर क्लास में। अब समझते हैं, येन पर रुपीस ये दिया है रुपीस। अब ध्यान से देखो, हे भगवान डॉलर ऊपर लिखा होना चाहिए, ओहो डॉलर तो नीचे लिखा है तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा, बस और कुछ नहीं है, और ज्यादा दिमाग चलाना ही नहीं, बस एक्स बाय वाई वाई ये मैं नहीं जा रहा हूँ, ये सीधा सीधा काम करो। ठीक है सर। सर ये नीचे लिखा होना चाहिए भगवान, और ये ऊपर लिखा है, फिर दिक्कत, फिर वन से डिवाइड करना पड़ेगा, तो दोनों को वन से ही डिवाइड कर दो ना सीधा सीधा, यस वन डिवाइडेड बाई आंसर हो जाएगा। ये बड़ा सिंपल है यार, कुछ समझाने वाली बात है क्या? नहीं सर, क्रॉस रेट तो बड़ा आसान है। हाँ कुछ नहीं है क्रॉस रेट में, ठीक। अब हिम्मत चाहिए, cross rate with bid ask, अच्छा है, बेहतरीन, दो तीन तरीके इसको करने के, लेकिन मजा आएगा। ठीक है, ठीक है, आप ध्यान से समझना मेरी बात। रुपीस पर डॉलर दिया है, डॉलर पर पाउंड दिया है, और मुझे चाहिए रुपीस पर पाउंड। अब ध्यान से ध्यान से ध्यान से समझना बेटा, वैसे तो मैं स्टोरी बनाकर भी करवाऊंगा आगे जब क्वेश्चन होगी तो उसमें स्टोरी लिखी रहेगी कंप्लीट, यहाँ स्टोरी नहीं लिखी है, बोले रुपीस पर पाउंड निकालो, तो अब मेरे नियम फॉलो करूंगा। ऊपर क्या होना चाहिए, रुपीस। पहले बिड रेट निकालने की कोशिश करूंगा, बिड रेट ऊपर रुपीस होना चाहिए, ऊपर रुपीस ही तो दिया है तो सीधा लिख दो 70.25। नीचे पाउंड होना चाहिए, नीचे पाउंड ही तो दिया है, ये देखो नीचे पाउंड ही दिया है, तो सीधा लिख दो ये और आंसर आ जाएगा ये। कुछ नहीं, ऐसी आस्क का दिस इंटू दिस खत्म, एक समझ में आया तो दूसरा ऑटोमेटिक समझ में आएगा। ठीक है, ये वाला एग्जाम्पल है जो आपकी जान लेगा, दिस इज इंपॉर्टेंट, बिल्कुल ध्यान से समझना। तैयार हो? हाँ बोलो, हाँ हाँ सर। रुपीस पर पाउंड दिया, रुपीस पर डॉलर है, डॉलर पर पाउंड, तैयार हो बिल्कुल ध्यान से। डॉलर ऊपर होना चाहिए, डॉलर ऊपर होना चाहिए, डॉलर ऊपर तो डॉलर ही नहीं है, डॉलर तो नीचे दिया है, तो क्या वन से डिवाइड करना पड़ेगा? हाँ बोलो, हाँ।
अब जब वन से डिवाइड करने की बारी आएगी ना, तो वन से इसको डिवाइड मत करना, अपोजिट वाला ले लेना, इसको डिवाइड करना, वन डिवाइडेड बाय सेवेंटी, ठीक है। अच्छा सर, हाँ, पहली बात जिसका रेट दिया, मतलब इट मीन्स मुझे डॉलर ऊपर चाहिए, डॉलर ऊपर ही होता तो मजा आता, पर डॉलर अपोजिट नीचे दे रखा तो मुझे वन से डिवाइड करना पड़ेगा, और अगर वन से डिवाइड करना पड़ेगा तो बिट के लिए ये वाला रेट लेने की अपेक्षा अपोजिट वाला रेट ले लेना, ठीक है। लॉजिक डिस्कस किया है, अभी मेरे पास लॉजिक का टाइम नहीं। यहाँ क्या होना चाहिए, नीचे पाउंड्स, और पाउंड्स नीचे ही दिया है तो क्या वन से डिवाइड करना है, नहीं करना है, तो सीधा यही वाला रेट उठाकर मल्टीप्लाई कर दो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं आस्क रेट की। चेक करो, डॉलर ऊपर होना चाहिए, डॉलर नीचे दिया तो आस्क रेट मतलब अब वन से डिवाइड करना पड़ेगा, और आस्क की बात कर रहे हैं तो ये रेट ना लेकर ये ले लेना और मल्टीप्लाई करना, तो आंसर ये जाएगा, खत्म। Cross rate with bid ask. Sir एक बार स्टोरी बनाकर बता सकते हो कि क्या है लॉजिक? आप एक रेट ये वाला लेते हो, एक रेट ये वाला लेते हो, ऐसे कैसे होगा? मतलब आस्क रेट आप ये वाला ले रहे हो, ये वाला ले रहे हो, ऐसे कैसे हो सकता? हो सकता ना बेटे, सुनो मेरी बात को ठीक से, क्योंकि यहाँ स्टोरी मेरे सामने नहीं है, आने वाले Questions में स्टोरी सामने रहेगी तो वहाँ वैसे भी समझा दूँगा, पर यहाँ भी सुनी लो। ये लो भाई, यहाँ से भी मैं थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ, ध्यान से सुनना। सर ये मान लो कहाँ है, ये है पाउंड पर डॉलर, मुझे यूएस जाना है, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं, यूएस जाना है, पर जब मैं अपनी बैंक के पास गया तो यूएस में कितने, या यहाँ से समझाते हैं तो ये ज़्यादा अच्छे समझ में आता, सीधी सीधी बात है। आपके पास करेंसी कौन सी है, पाउंड, और आपको किसमें कन्वर्ट करना है, डॉलर में, या फिर मुझे पाउंड चाहिए, ऐसा समझ लेता हूँ, मुझे चाहिए पाउंड एक लाख और मेरे पास है डॉलर। अब ध्यान से समझना, मेरे पास कौन सी करेंसी है, डॉलर, और मुझे चाहिए पाउंड्स, और डॉलर और पाउंड्स का आपस में तो दिया नहीं है, तो सबसे पहले हम पाउंड्स देकर, पाउंड्स, पाउंड्स तो है ही नहीं, हमें पाउंड चाहिए, डॉलर देखकर क्या खरीदेंगे, रुपीस, रुपीस की जरूरत है। तो बैंक क्या करेगा सर, बैंक डॉलर खरीदेगा, खरीद लिया और हमें क्या दे दिया, रुपीस।
बैंक ने डॉलर खरीदा और हमें रुपीस दे दिया। अब रुपीस लेकर यहाँ पहुँचे और हमने कहा हमसे ले लीजिए रुपीस और हमें पाउंड दे दीजिए, तो बैंक पाउंड बेचेगा। मतलब क्या ये वाले रेट आ गए? यस, ये कुछ आपको समझाया हूँ, लिखवाया भी हूँ ये सारी चीज़ें, पर मैंने कहा जब स्टोरी रहेगी ना तब मैं डिस्कस करूँगा कि ये अपोजिट रेट क्या। अब ये सब भूल जाओ, सिंपल सा कॉन्सेप्ट रखो, कॉन्सेप्ट आपको पता है। अगर जिसका रेट चाहिए ऊपर चाहिए डॉलर, अगर ऊपर ही डॉलर दिया होता ऊपर ही तो वन से डिवाइड नहीं करना पड़ता, पर अपोजिट दिया तो वन से डिवाइड करना है, और जब बिड रेट निकालना वन से डिवाइड करना तो इसकी जगह ये वाला रेट ले लेना वन से डिवाइड करके, बस और कुछ नहीं। ठीक है, चलो जी, तो हमारा बेसिक्स खत्म हुआ। बेसिक्स में याद रखने वाली बात है कन्वर्जन मल्टीप्लाई करना है कि डिवाइड करना है, वो चीज़ याद रखने वाली बात थी। बिड रेट आस्क रेट ये याद करने वाली बात थी, बिड रेट क्या होता है, आस्क रेट क्या होता है, ठीक है सर। इसके अलावा और क्या याद करने वाली बात थी कि यार कस्टमर रेट बेचोगे तो और महँगे में, खरीदोगे तो और सस्ते में, मतलब सर मार्जिन या सेंट्रल बैंक रेट दिया तो कस्टमर रेट कैसे निकालना। और अब सबसे इंपॉर्टेंट क्रॉस रेट, ये चार चीज़ें याद करनी है आपको किसी भी हालत में। अब स्टार्ट कर रहे हैं हम और स्टार्ट कर रहे हैं स्पॉट मार्केट ARBITRAGE. सर है क्या स्पॉट मार्केट ARBITRAGE? क्या डॉलर जो बिक रहा है क्या उसका रेट अलग-अलग बैंक में अलग-अलग हो सकता है? हो सकता है सर, अगर हो सकता है, हो सकता है, मैं आपको डिस्कस कर चुका हूँ। एक बैंक है एसबीआई, वहाँ डॉलर का रेट अलग हो सकता है, एक बैंक है एचडीएफसी, वहाँ तो भाई एसबीआई अगर सस्ते में बेच रहा डॉलर तो वहाँ से खरीदिए और एचडीएफसी वाले को बेच दीजिए, that's it. This is arbitrage. खरीदो बेचो तो वही चीज़ यहाँ। ARBITRAGE का मतलब क्या होता है sir? Risk free profit. Spot market arbitrage में हम खरीदेंगे करेंसी जहाँ सस्ती बेची जा रही है और बेचेंगे करेंसी जहाँ महँगी बेची जा रही है। सपोज इंडिया में डॉलर का रेट कितना है 70 और यूएसए में कितना है 72, तो इंडिया से खरीदेंगे 70 रुपीज़ में और यूएस में बेच देंगे 72 में, तो प्रॉफिट कितने का हो जाएगा? दो रुपये एक डॉलर पे प्रॉफिट। This is ARBITRAGE, ठीक है। चलो देखते हैं क्या लिखा गया। रुपीस पर डॉलर लिखा हुआ है, रुपीस पर डॉलर यहाँ एक इंडिया में एक यूएस में। कैलकुलेट ARBITRAGE गेन, डॉलर का रेट, डॉलर का रेट एक जगह से खरीदना और एक जगह बेचना। अगर यूएस से खरीदूं 61.25 में मिलेगा और यहाँ 60 तो या तो लॉस हो जाएगा, पर इंडिया से खरीदता हूँ साठ रुपये पचहत्तर पैसे में और उसको यहाँ बेच देता हूँ साठ रुपये नब्बे पैसे में, तो क्या गेन हो जाएगा? यस। तो बस आप ARBITRAGE कैसे कमा सकते हो, इतने में खरीदोगे इतने में बेचोगे तो ARBITRAGE गेन आ जाएगा। ये क्या एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं? हाँ जी आए हुए हैं।
ठीक है सर, एक Question ले रहा है, अच्छा Question है। और सर ये Question किसका है? ये स्पॉट मार्केट ARBITRAGE का है। पढ़े, देखो, on the same date DM spot rate, DM spot rate dollar point four zero in New York. Sir मतलब, मतलब डीएम डॉलर पर डीएम दिया है पॉइंट फोर जीरो। ऐसा लिख लिया करो आसान भाषा में, आप इस तरह से समझने में मुश्किल है, पर ऐसे लिख लोगे तो दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तो डीएम का रेट दिया है डॉलर, डॉलर पर डीएम दिया है पॉइंट फोर जीरो। इसके अलावा पाउंड का रेट दिया है डॉलर वन पॉइंट एट जीरो, तो डॉलर पर पाउंड दिया है वन पॉइंट एट जीरो। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। What would you expect the price of pound to be Germany? Germany में पाउंड का प्राइस क्या होगा? मतलब सर पाउंड का प्राइस मतलब पर पाउंड पूछ रहा है, एक पाउंड कितने का? पर जर्मनी में कौन सी करेंसी चलती है सर? अब यार मुझे आइडिया नहीं है, पर सुनो ऊपर डॉलर तो होगा नहीं, पूछो क्यों नहीं होगा, वो तो दिया ही है भैया, तो ऊपर क्या होगा, डीएम ही तो होगा। हाँ सर बात सही बोल रहे हो, तो डीएम पर पाउंड मांग रहा है, यस, तो डीएम पर पाउंड, चलो तो काम करें, हिम्मत दिखाएँ, यस डीएम पर पाउंड मांग रहा है। तो सर सोचते हैं सर ऊपर होना चाहिए DM, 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 sir DM तो यहाँ नीचे दे रखा तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा, बिल्कुल सही सर, नीचे होना चाहिए पाउंड, और सर पाउंड ही तो नीचे दे रखा तो सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे, तो अगर DM four point five zero, it means in rates को देखते हुए जर्मनी में पाउंड का प्राइस होना चाहिए, पाउंड का प्राइस होना चाहिए फोर पॉइंट फाइव जीरो होना चाहिए, बोल रहा है नहीं है, होना चाहिए। किन RATES को देखकर? न्यूयॉर्क वाले RATES को देखकर। ठीक है, आगे क्या बोल रहा, पर पाउंड का प्राइस फ्रैंकफर्ट में, फ्रैंकफर्ट कहाँ है, जहाँ भी है हमें क्या, फ्रैंकफर्ट में फोर पॉइंट फोर जीरो है, फोर पॉइंट फोर जीरो है, तो बताइए क्या आप प्रॉफिट कमा सकते हैं सिचुएशन से? यस। ये रेट कहाँ का है सर? ये जर्मनी में होना चाहिए पर जर्मनी का नहीं है, ये है तो न्यूयॉर्क का। तो सर जर्मनी में कितना, जर्मनी में या फ्रैंकफर्ट में फोर पॉइंट फोर जीरो, फ्रैंकफर्ट बोलो जर्मनी बोलो एक बात है, फ्रैंकफर्ट सिटी है। तो आप सर, सर हमको नहीं मालूम कौन सी, तो मत करो, आपको मालूम करना भी नहीं है भाई। फ्रैंकफर्ट में रेट कितना है फोर पॉइंट फोर जीरो, ये रेट कहाँ का है सर? ये है न्यूयॉर्क का, तो फ्रैंकफर्ट से खरीदेंगे फोर पॉइंट फोर जीरो में और न्यूयॉर्क में बेच देंगे फोर पॉइंट फाइव जीरो में, तो आंसर आ जाएगा। That's it, this is ARBITRAGE.
चलो एक होता है TRIANGULAR ARBITRAGE, इससे क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। इसका मेथड टू तो नहीं मालूम, पर मैं आपको समझाऊँगा, पक्का पक्का समझाने वाला हूँ, सुनना ध्यान से। ये इंपॉर्टेंट है सर, ये करना है। रुपीस पर डॉलर दिया है, एक डॉलर बराबर इतना रुपए, ये कहाँ का है? इंडिया का। रुपीस डॉलर पर पाउंड दिया है, पाउंड पर रुपीस दिया है, और आपके पास है एक लाख डॉलर, तो आप ARBITRAGE कमाइए। क्रॉस रेट से भी हो सकता है, मैं क्रॉस रेट से नहीं करवाने वाला। सुनो, एक होता है TRIANGULAR ARBITRAGE, सुनना ध्यान से, ये मेरे पास लिखा, आपके पास लिखा होगा पक्का। कौन कौन सा देश सर? एक है इंडिया, एक है यूएस और एक है यूके। पहला तरीका एक क्लॉकवाइज है और एक एंटी क्लॉकवाइज है सर। मतलब, मतलब इंडिया से, इंडिया में रेट क्या दे रखा है? रुपीस पर डॉलर, तो इंडिया से यूएस, यूएस से यूके, यूके से वापस इंडिया। आपके पास करेंसी कौन सी है? रुपीस, तो रुपीस से रुपीस, मतलब यहाँ देखो मैं कैसे बनाऊँगा सर। हम सबसे पहले रुपीस से डॉलर में कन्वर्ट कर ले, रुपीस से डॉलर में, फिर सर डॉलर से पाउंड में, और फिर पाउंड से वापस रुपीस में। रुपीस अगर करेंसी रुपीस दिया तो रुपीस से स्टार्ट करके रुपीस तक पहुँचना है। और सर देख ले कि ARBITRAGE आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आया तो ठीक, नहीं तो फिर सर उल्टा करके देखेंगे, रुपीस से पाउंड, पाउंड से डॉलर और डॉलर से रुपीस, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। इसको बोलते हैं ट्रायल एंड एरर मेथड। पहले ऐसा सीधा करके देख लेते हैं, अगर ARBITRAGE नहीं आया तो फिर अपोजिट करके देख लेंगे। वैसे ये प्रेजेंटेशन बिल्कुल बेकार, प्रेजेंटेशन तो मैं जो करवाऊँगा वही अच्छी है। तो आप ऐसा भी कर सकते हो कि एक बार ऐसा करके देखो, आंसर आया तो ठीक, मतलब गेन हुआ तो ठीक, नहीं तो ऐसे करके देख लो, ठीक है सर। अगर देखोगे तो आपके पास क्या एक लाख रुपए डॉलर का रेट दिया तो डिवाइड, छोड़ो या यहाँ समझाऊँगा आपको अच्छे से, सुना ध्यान से। एक क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, ये ट्रायल एंड एरर मेथड से आपको आता है, कोई दिक्कत की बात नहीं। मैं फिर भी एक लाख डॉलर दिया है, एक लाख रुपए दिया है, डॉलर का रेट दिया तो डॉलर में कन्वर्ट करना है तो डिवाइड हो जाएगा, ये डिवाइड कर लिया। अब जो आया वो क्या आ गया सर? ये डॉलर आ गया। रेट किसका दिया है? अब डॉलर से किस पे पहुँचना है? पाउंड में। रेट किसका दिया है सर? पाउंड का दिया है।
तो फिर क्या हो जाएगा सर, फिर डिवाइड, वापस डिवाइड हो जाएगा। एक लाख, मैं कैलकुलेटर उठा लूँ सर, एक lakh divided by sixty point five zero, तो सर ये आ गया डॉलर्स, ठीक है, डॉलर्स आ गया। रेट किसका दिया है, पाउंड का, पाउंड में कन्वर्ट करना है तो फिर क्या करना पड़ेगा, divide, divided by one point five zero four five, ठीक है। अब क्या आ गया है, पाउंड, रेट किसका दिया है, रुपीस का, फिर divide, divided by point zero one two five, तो सर ये आ गया dollar eight seven eight nine zero, जबकि डॉलर लगाया कितना था आपने, एक लाख, ये तो लॉस है, ठीक। तो मैं अभी इस पे नहीं जा रहा हूँ ट्रायल एंड एरर पे, मैं काम की बात करने वाला हूँ। अब सुनो काम की बात, काम की बात यह है सर, मैं आपसे बोल रहा हूँ, या तो आप ऐसे जाइए रुपीस से डॉलर, डॉलर से पाउंड, पाउंड से रुपीस, या तो आप रुपीस से पाउंड, पाउंड से डॉलर, डॉलर से रुपीस, या तो ऐसे, दो अल्टरनेटिव है आपके पास, और किसी एक रूट पे प्रॉफिट होने वाला है आपको। बस सवाल ये पैदा होता है कि हमें ऐसे जाना है या फिर हमें ऐसे जाना है, हमें इस रूट से जाना है कि हमें इस रूट से जाना है, बस रूट नहीं पाला। लेकिन एक बात है, आप चेक करके देख लो ना सर, दिक्कत क्या है भाई, चेक करके देखूँगा तो देखूँ कैसे सर, करके देख लो ना सवाल, पहले आप इस तरह से जाकर देखो आंसर आए, फिर इस तरह से कर लो। बेटे प्रेजेंटेशन आईसीएआई की ऐसी नहीं है, इसको बोलते हैं ट्रायल है, अल्टरनेटिव वन अल्टरनेटिव। आईसीएआई कहता भैया सबसे पहले सर जी रूट ढूंढिए, रूट किधर से, और उन्होंने कहा रूट ढूँढने का एक तरीका है, अब तरीका सुनना ध्यान से, और वो मेथड है क्रॉस रेट। सबसे पहला नियम, करेंसी कौन सी है, रुपीस, तो टारगेट ये रखना कि रुपीस ऊपर होना चाहिए, यहाँ ऐसी कोई करेंसी दिखाई दे रही है, ऐसा कोई कोट दिखाई दे रहा है क्या सर, रुपीस ऊपर है, ये दिख गया हमको, बिल्कुल ये दिख गया, क्योंकि हमें खरीदना है ना, हमें अपोजिट करेंसी खरीद, रुपया देके आप ये वाली करेंसी खरीदना है, तो मैं इस करेंसी का रेट पता करना चाहता हूँ। मुश्किल है थोड़ा सा, मैं जो बोल रहा हूँ। सबसे पहले करेंसी कौन सी हमारे पास, रुपीस, रुपीस ऊपर दिया हुआ है कि यस, तो पहले ये वाला रेट उठाकर यहाँ लिखते हैं, और ये कहाँ की बात है, इंडिया की, ठीक है। अब इन दोनों रेट को यूज करोगे और इससे भी यही वाला रेट निकालना, रुपीस पर डॉलर, यही वाला रेट निकालना, इन दोनों रेट्स को यूज करो, क्रॉस रेट रुपीस पर डॉलर। सबसे पहले मैं फिर से बोल रहा हूँ, मैंने किस तरह से काम किया, मैंने कहा कौन सी करेंसी हमारे पास, बोले रुपीस, तो पहले रुपीस पर डॉलर उठाया, रुपीस ऊपर होना चाहिए, दी है तो उठाकर ये लिख दिया, मैंने कहा ये इंडिया का है। और जो ये वाला कोट है ना, ऐसे ही वाला कोट मुझे फिर से चाहिए, और इन दोनों को क्रॉस रेट से मैं काम करूंगा, इन दोनों के क्रॉस रेट से, ठीक है। रुपीस ऊपर चाहिए, रुपीस ऊपर चाहिए, रुपीस नीचे दिया तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा।
डॉलर नीचे चाहिए, डॉलर ऊपर दिया, इसको भी वन से डिवाइड करना पड़ेगा। जब क्रॉस रेट निकाला तो ये आ गया। इट मीन्स, अब सोच के बताओ मुझे इंडिया में डॉलर खरीदना चाहिए कि बेचना चाहिए? सर इंडिया में ज़्यादा रेट है डॉलर का और इधर कम है, तो सर इंडिया में बेचना चाहिए। बस रूट पता लग गया कि इंडिया में बेचना, क्योंकि रेट डॉलर का हायर है इंडिया में, तो इंडिया में बेचेंगे, तो इंडिया में बेचेंगे। तो उसके बाद हमको जब पता लग गया जब इंडिया में यहाँ बेचना है तो इधर से खरीदना स्टार्ट करते हैं, खत्म। आपके पास क्या है? रुपीस। तो एक लाख सबसे पहले पाउंड बाई करेंगे कहाँ से? यूके से। रुपीस दिया है, रुपीस रेट भी रुपीस का है तो मल्टीप्लाई, तो इतना पाउंड आ जाएगा। आ गया पाउंड। यूएस जाते हैं, रेट किसका दिया? पाउंड का, और करेंसी कौन सी? पाउंड, तो सीधा मल्टीप्लाई आ जाएगा। ये आ गया डॉलर। डॉलर लेकर कहाँ पहुँच गए? इंडिया। रेट किसका दिया है? डॉलर का, करेंसी कौन सी? डॉलर, तो सीधा मल्टीप्लाई, इतना रुपए इतना आ रहा और एक लाख लगाया था तो ये आ गया तेरह हजार सात सौ। मुश्किल क्या था इसमें सर? अगर हम यही प्रोसेस और एक बार कर ले और ये वाला पार्ट ना करे तो फिर तो आपके लिए बच्चों वाला काम हो गया। मुश्किल तो यही वाला काम है ना बच्चों, और इसी से पता लगेगा रूट। अगर आप कह रहे हो कि हम ट्रायल एंड एरर मेथड से काम कर रहे हैं तो फिर आपका सीए करने का कोई मतलब नहीं है। मुझे समझ में नहीं आता कि फिर तो ये तो ट्रायल एंड एरर कैसे करोगे। Question देखिए, yes question. On second August 97 DM was quoted in New York. तो सर डॉलर पर डीएम दिया है, डॉलर पर डीएम दिया है, ठीक है। इफ ऑन दिस डेट, ये कहाँ का दिया? न्यूयॉर्क का दे रखा। If on this date Paris was quoting, ये डीएम का रेट एफ एफ पर डीएम और सर एफ एफ पर डॉलर, ठीक है, ये लिख लिया, ये पेरिस का रेट है। आपके पास है डीएम, आपके पास है डीएम। सबसे पहला Question अपने मन में आना चाहिए, हमारे मन में, क्योंकि triangular arbitrage है तो हमारे मन में पहला Question आएगा, चेक करो क्या ऊपर कहीं किसी भी जगह डीएम दिया है क्या नहीं दिया है। पर सर डीएम यहाँ तो दिया है ना एक जगह, यस, इसको वन से डिवाइड कर लो, क्योंकि मुझे ऊपर डीएम चाहिए और डीएम नीचे दिया है। तो पहले इस रेट को मैं ठीक तरह से बना रहा हूँ, डीएम पर डॉलर ये आ गया। ये कैसे आया सर? ये वन से डिवाइड करके आ गया, one divided by point three eight seven six, तो ये आ गया। अब मैंने इसको ऊपर कर लिया, ठीक है।
अब इन दोनों रेट को यूज करके इसमें भी मैं डीएम पर डॉलर बनाने की कोशिश करूंगा। डीएम ऊपर चाहिए, डीएम नीचे, वन से डिवाइड हो जाएगा, डॉलर नीचे ही चाहिए, डॉलर नीचे ही है, सीधा मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आ गया। अब, अब इन दोनों चीज़ों को सोच के देखो हम डॉलर कहाँ से खरीदेंगे। सर डॉलर हम न्यूयॉर्क से खरीद लेंगे क्योंकि वहाँ सस्ता है और हम यहाँ बेच देंगे, ठीक है, यहाँ जहाँ सस्ता वहाँ से खरीदेंगे। तो बस डॉलर, क्योंकि डॉलर का रेट मैंने निकाला, डॉलर है लोअर कहाँ, न्यूयॉर्क में, तो डॉलर न्यूयॉर्क से बाई करेंगे। तो अब रूट कैसे हो गया सर, हमारे पास है डीएम, तो सबसे पहले डीएम से डॉलर, फिर डॉलर से एफएफ और फिर एफएफ से डीएम। ये तो आपको आता ही है triangular arbitrage. तो स्टार्ट करें, यस, डॉलर खरीदेंगे कहाँ से, न्यूयॉर्क से। डीएम आपके पास कितना, पचास हज़ार, और डीएम का ही रेट दिया तो मल्टीप्लाई, तो क्या आ गया डॉलर ये वाला, और डॉलर का ही रेट दिया तो मल्टीप्लाई। अब क्या आ गया हमारे पास एफएफ और डीएम का रेट दिया तो डिवाइड। तो फाइनली इतना लगाया था, इतना, इतना आया, इतना लगाया था, तो ये arbitrage आ गया वन नाइन वन वन। ठीक है, ठीक है, चलिए आगे। यस, ये वाला Question, ये वाला Question अच्छा है, सुनो, यहाँ और दिक्कत है, यहाँ बिड आस्क भी है। ऐसा Question हो तो मजा जाए। तो करेंगे कैसे बिड आस्क वाले को, सोचते हैं ना यार, दो तरीके हैं, ट्रायल एंड एरर से कर लो अगर ज़्यादा दिक्कत हो रही है तो, पर फिर भी सोचते हैं क्या फ़र्क पड़ा। Following are the spot exchange rate quoted at three different market. पहला है कि ये जो रेट्स दे रखा है इसको मैं अच्छे से लिख लूँ। सर इसका मतलब एक डॉलर इज इक्वल टू इतना रुपए, इधर वाले को वन लेते हैं हम लोग, तो रुपीस पर डॉलर दिया है बिल्कुल सही, पाउंड रुपीस पर पाउंड दिया है बिल्कुल सही, और सर यहाँ डॉलर पर पाउंड दे रखा बिल्कुल सही। तो पहले इन रेट्स को मैंने इस तरह से लिख दिया। हमारे पास करेंसी कौन सी है, हमारे पास है डॉलर, हमारे पास है डॉलर, तो ऊपर डॉलर होना चाहिए, कहीं ऐसा कहीं दे रखा है कि नहीं ऊपर, पर ये दे रखा तो इसको हम वन से डिवाइड कर दे तो बात हो जाएगी। ऊपर डॉलर होना चाहिए। अच्छा ये तो दिया है ना यार, क्यों टेंशन ले रहे हो, हाँ ये दिया, नहीं होता तो मैं एक वन से डिवाइड करके डॉलर का रेट बना, ऊपर डॉलर होना चाहिए, ये दे रखा, और ये कहाँ का है, एन वाई का, यहाँ तक हो गया, यस वन। अब मैं क्या करने वाला हूँ, अब मैं फिर काम करने वाला हूँ। अब मुझे इन दोनों रेट्स को लेकर डॉलर पर पाउंड बनाना है, क्योंकि ये डॉलर पर पाउंड है तो इन रेट्स को भी मुझे यूज करके डॉलर पर पाउंड बनाना पड़ेगा। ठीक है, सिर्फ ये सारी मेहनत किसके लिए हो रही, रूट के लिए। सर तो क्या करोगे, चेक करो डॉलर ऊपर दिया है कि नहीं, तो वन से डिवाइड होगा तो ये वाला रेट होगा बिट, ठीक है, वन डिवाइडेड बाय ये वाला रेट, नीचे पाउंड नीचे पाउंड ये तो सीधा मल्टीप्लाई, तो ये आ गया बिड रेट, ये आ गया आस्क रेट। ठीक, अब इसको मैं प्रॉपर तरीके से लिख रहा हूँ, इतना मुश्किल क्वेश्चन आएगा नहीं, पर सुनो इसको मैं प्रॉपर, पहले तो इसको मैंने प्रॉपर तरीके से लिख दिया, कहाँ का हो गया न्यूयॉर्क, और इसको भी प्रॉपर तरीके से लिख दिया, ठीक है। और ये न्यूयॉर्क का रेट है, ये मुझे मालूम है, ये न्यूयॉर्क का। अब क्या हो सकता है, क्या पॉसिबिलिटी है कि हम पाउंड खरीदे और पाउंड बेचे, लॉस है, या फिर पाउंड यहाँ से खरीदे यहाँ बेचे, यस प्रॉफिट है। तो अब पता लग गया न्यूयॉर्क से खरीदना है, मतलब पहले हम डॉलर को देखकर न्यूयॉर्क से पाउंड खरीदेंगे, डॉलर को देख के न्यूयॉर्क से, मतलब सर हम रूट ऐसे बनेगा, डॉलर, डॉलर से पाउंड, पाउंड से रुपीस और रुपीस से वापस डॉलर, खत्म। अच्छा, लेकिन याद रखना बेचेंगे तो महँगे में, खरीदेंगे तो सस्ते में, ये आपको समझना पड़ेगा। अब, अब, अब पिक्चर और हमारे पास क्या है, डॉलर स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ से, हाँ सर यहाँ से हमारे पास डॉलर है, बैंक पाउंड बेचेगा 1.7, पाउंड का रेट देखा, बैंक पाउंड बेचेगा, अब बेचेगा तो और महँगे में बेचेगा तो मार्जिन ऐड हो जाएगा, क्योंकि ये मार्जिन अलग दे रखा है। तो ऐड होने के बाद रेट आ गया है, रेट किसका दिया, पाउंड का, करेंसी कौन सी, डॉलर, तो डिवाइड, तो इतना पाउंड आ गया हमारे पास, ठीक। हाँ बोलो, हाँ जी। अब क्या करना है इसके बाद, हमारे पास कौन सी करेंसी आ गई, पाउंड, पाउंड से रुपीस, पाउंड से रुपीस ये बैंक पाउंड खरीदेगा, इसमें से मार्जिन क्या हो जाएगा, माइनस। रेट किसका दिया है, पाउंड का, हमारे पास करेंसी कौन सी है, पाउंड, तो मल्टीप्लाई। हमारे पास अब क्या आ गया, रुपीस, बैंक डॉलर बेचेगा, रुपीस है तो रुपीस हम बैंक को, तो बैंक डॉलर बेचेगा तो ये वाला रेट, इसमें मार्जिन ऐड हो जाएगा। रेट किसका दिया है, डॉलर का, हमारे पास करेंसी कौन सी है, रुपीस, तो डिवाइड, फाइनली इतना आ गया, इतना पाउंड, इतना डॉलर आया, इतना लगाया था, तो ये आ गया 3894। क्वेश्चन बहुत अच्छा था, बहुत ही अच्छा, ठीक है जी। तो ये था triangular arbitrage. आगे दो पॉइंट कर चुके हमने, बेसिक्स किया है और स्पॉट मार्केट आर्बिट्रेज, उसी के अंदर triangular arbitrage कर रखा, दो पॉइंट हुए अभी तक। अब आगे हम चल रहे हैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट पे, आराम से समझते हैं। चलो जी आगे चले, यस हाँ। तो अब बात करते हैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की। पॉइंट नंबर थ्री, इतना किया। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट क्या पहले भी हमारा पढ़ा हुआ है? Yes sir. फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में होता क्या है एक्चुअल में, हेजिंग कर रहे हैं हम लोग। वैसे तो मैं Currency Exposure में डिस्कशन करने वाला हूँ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट पर, पर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के अलावा भी उसमें money market cover वगैरह डिस्कशन होगा। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के Questions जो है वो ज़्यादा आ जाते हैं, तो पहले फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट अच्छे से डिस्कशन कर लेते कि क्या चीज़ है।
हम लोगों को हमने इंपोर्ट किया है, ये इंपोर्ट करने वाले हैं और इंपोर्ट आज नहीं करने वाले, इंपोर्ट करने वाले फ्यूचर में तीन महीने बाद। तो पेमेंट भी हमें तीन महीने बाद ही करना पड़ेगा। ऐसा थोड़ी ना है कि यार तीन महीने बाद जब हम इंपोर्ट करेंगे तो उसके लिए डॉलर्स लगेंगे, यूएस से इंपोर्ट कर रहा है तो वो डॉलर क्या हम आज खरीद के रख सकते हैं बैंक से? आज नहीं, जब ट्रांजेक्शन होगी, जब पेमेंट करना होगा तभी तो बैंक आपको डॉलर देगा। और मान लो तीन महीने बाद डॉलर का रेट ज़्यादा है तो फिर क्या करोगे? तो इस कंडीशन में हम बैंक के साथ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे। हम तीन महीने का क्यों टेंशन ले, रात में नींद नहीं आ रही कि डॉलर का रेट बढ़ गया है तो हमारा क्या होगा, तो ये टेंशन ही नहीं चाहते। तो हम लोग क्या करते हैं, बैंक वाले से बोलते हैं भैया बैंक हमें तीन महीने बाद डॉलर्स लगेंगे, आज ही एक कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं और बता दीजिए कि हमें डॉलर कितने में देंगे, दो एक दो रुपए ज़्यादा भी होगा तो चलेगा, हमको कोई दिक्कत नहीं है, टेंशन तो नहीं रहेगा। तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया जा सकता है। और एक बार बैंक ने साइन कर दिया कि ठीक है भाई एक डॉलर आपको सत्तर रुपए के हिसाब से मिल जाएगा, सेवेंटी, तो बस बात खत्म, आराम से सौ। आपको पता है कि तीन महीने बाद एक डॉलर आपको सत्तर रुपए के हिसाब से मिलने वाला बैंक से। This is forward contract. Contract कब करना है? आज। ठीक है सर, तो चले आगे, इसी पे हम थोड़ी सी हम क्या करेंगे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में हम दो बातें पढ़ेंगे। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट पहले बात किसके लिए करेंगे? इंपोर्टर के लिए, और फिर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बात किसके लिए करेंगे हम? एक्सपोर्टर के लिए। अलग अलग धीरे धीरे करेंगे। फॉरेक्स जो करना है वो ढंग से करना है, भले ही एक घंटा ज़्यादा लग जाए, करे तो अच्छे से करें। तो सबसे पहले बात किसकी करें सर? बात करेंगे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट फॉर इंपोर्ट। एक एग्जाम्पल से बात समझते हैं। राम, ये यूएस की पार्टी जिसका नाम है मिस्टर एक्स। तो राम ने इंपोर्ट किया है यूएस से, तो राम को पेमेंट करना है कितना? एक लाख डॉलर। पर ये एक लाख डॉलर आज नहीं करना है, तीन महीने बाद करना है। अगर आज ही करना होता तो एक डॉलर हम 71.25 के हिसाब से खरीद लेते, लेकिन जो पेमेंट करना है तीन महीने बाद करना, और हमें ऐसा लग रहा है कि तीन महीने बाद डॉलर का रेट 74 हो जाएगा, हमें लग रहा है 74 हो जाएगा, और आज क्या रेट है 70। तो जो चीज़ मुझे 71.25 के हिसाब से मिल सकती है वो चीज़ मुझे 74 के हिसाब से खरीदना पड़ सकता है मजबूरी में। चिंता है कि नहीं है? तो क्यों ना हम बैंक के साथ जाए और एक कॉन्ट्रैक्ट कर ले कि बैंक प्लीज़ आप हमें डॉलर 72.50 के हिसाब से हम दे देना, हम ऐसा नहीं बोलेंगे, हम कहेंगे क्या रेट चल रहा है, तीन महीने बाद हमें डॉलर कितने रुपए में दोगे आप बता सकते हो, बैंक वाला बताएगा। बोले फॉरवर्ड रेट चल रहा है 72.50, बोले चाहे दुनिया इधर से इधर क्यों ना हो जाए, आपको डॉलर 72.50 के हिसाब से मिल जाएगा। और अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते तो चिंता, और किस बात की चिंता यार, 74 का खरीदना पड़ेगा, क्योंकि हमें उम्मीद है कि 74, तो कर लो भाई। जब आपको ऐसा लग रहा है कि यार 74 और ये 72 जब आपको सस्ते में मिल सकता फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में और टेंशन अलग खत्म हो जाएगी, तो बिल्कुल कर लेना चाहिए। पहले नंबर पे बोला एक्सपेक्टेड लॉस बताइए, पूछेगा एक्सपेक्टेड लॉस कभी भी इन दोनों के बीच का निकलता, स्पॉट रेट और एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट, ठीक है, कि भाई हमें कितना लॉस होने की उम्मीद है। वैसे तो इन दोनों का डिफरेंस इंटू एक लाख कर सकते, पर प्लीज मत करना। मुझे ना आपका, आप बड़े एक्सपर्ट लोग हैं, आप दिस माइनस दिस इंटू एक लाख करोगे आंसर ले आओगे। भाई हाथ जोड़ के प्रार्थना कर रहा हूँ मत करना, कहीं रेट उल्टा दे दिया ना तो उलझ जाओगे। मैं जैसा करवा रहा हूँ वैसे करो। तो चलो जी एक्सपेक्टेड लॉस, आज अगर हम होते तो हम एक लाख डॉलर 71.25 के मतलब seventy one lakh two twenty five thousand जाता हमारे पास से, पर हमें तो डॉलर तीन महीने बाद खरीदना पड़ सकता है, 74 के हिसाब से खरीदना पड़ सकता, तो 74 लाख उस हिसाब से हमें दो लाख पचहत्तर हजार का लॉस हो सकता है। This expected loss याद कर लीजिए। एक्सपेक्टेड लॉस बोलेगा तो किस किस के बीच का डिफरेंस, स्पॉट रेट और एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट। क्या राम को फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर लेना चाहिए? आंसर यस, करना ही चाहिए। उसकी एक वजह तो ये दिख रहा है कि भाई आपको तो बैंक तीन महीने बाद सस्ते में दे रहा है ना 72.50, जबकि आपको तो ऐसा लग रहा है कि 74 हो जाएगा तो पक्का कर लेना चाहिए। क्यों कर लेना चाहिए? Because forward rate is less than expected spot rate. और दूसरी वजह मालूम है, हेज, रिस्क खत्म। मेन चीज तो रिस्क है ना यार। तो since forward rate is less than expected spot rate, hence Mister Ram should enter into forward contract. अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं तो बताइए हम कितना लॉस बचा पाएँगे। आपको लॉस तो हो रहा है तो कितना लॉस बचा पाएँगे? दो तीन तरीके हैं पर एक ही पैटर्न फॉलो करते हैं। अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो, तो भी लॉस है। कितने का लॉस है? स्पॉट रेट पे seventy one lakh twenty five thousand देना पड़ता, पर फॉरवर्ड रेट कॉन्ट्रैक्ट करते तो seventy two lakh fifty thousand ही देना पड़ रहा है। तो यहाँ भी लॉस है एक लाख पच्चीस हजार। वो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की वजह से एक लाख पच्चीस हजार लॉस है, अगर नहीं करते तो दो लाख पचहत्तर हजार का लॉस हो सकता था।
तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करने में फ़ायदा है, और कितने का फ़ायदा है, ये डिफरेंस एक लाख पचास हज़ार दिख रहा है, एक लाख पचास हज़ार का फ़ायदा। ऐसा क्वेश्चन आएगा। क्या पूछा जा सकता है? तीन चीज, expected spot rate, forward contract में एंटर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, और क्या पूछ सकता है, और पूछ सकता है कि बताइए फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करके आपने कौन सा बड़ा नाम किया, ये बताना हमको। ये बात किसकी थी? Forward contract for import. Sir बात किसकी करें? फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट फॉर एक्सपोर्ट। क्या हो रहा है आपने, ये कौन है फिर से? सर राम ही तो है। आपने क्या किया है? एक्सपोर्ट आपको आने वाला इस बार भाई पाउंड आने वाला है, यूके से किया आपने एक्सपोर्ट एक लाख पाउंड, और आने वाला है तीन महीने बाद, मान लो तीन महीने बाद। अभी रेट क्या, अब भी पाउंड आता तो हम नब्बे रुपए के हिसाब से बेच देते, बैंक हमसे पाउंड खरीदता नाइन्टी रुपीज देता, पर रेट कम हो गया। आपको ऐसा लग रहा है यार पाउंड का रेट तो गिरने वाला है, रेट कम हो जाएगा, 87.5 हो जाएगा लॉस। और बैंक वाला बोलता भाई कॉन्ट्रैक्ट कर लो, हम 89 देंगे ना आपको, 89 रुपीज देंगे एक पाउंड के पीछे, आप क्यों टेंशन ले रहे हो? करे कि नहीं करे, कर लो भाई। क्यों? क्योंकि ज़्यादा मिल रहा फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। एक्सपेक्टेड लॉस पूछेगा तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस वही पूछ रहा है एक्सपेक्टेड लॉस। तो एक lakh pound into ninety, ninety lakh rupees मिलता अगर आज पाउंड आ जाता तो, पर वो तो तीन महीने बाद आएगा, तो eighty seven lakh fifty thousand, तो उस हिसाब से हमें दो लाख पचास हज़ार का लॉस है, एक्सपेक्टेड लॉस। दूसरा, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? तो यस, क्योंकि आपको ज़्यादा नहीं, since forward rate is more than expected spot rate, hence Ram should enter into forward contract. ठीक है। तीसरा क्या, अगर आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो साहब क्या फायदा, बता रहे फायदा। अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते तो लॉस तो होगा ही, नाइन्टी लाख एटी नाइन लैक्स, तो एक लाख रुपए का लॉस होगा, पर नहीं करते तो हमें ऐसा लग रहा था कि ढाई लाख रुपए का लॉस होगा। तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करने की वजह से हमें फ़ायदा है, और कितने का फ़ायदा है, एक लाख पचास हज़ार का। ठीक है, तो यही सारी चीज़ें पूछेगा आपसे। आगे चले और क्या पूछ सकता है, ये तीन चीज़ें तो मैंने आपको बताया, पूछना पूछना। अभी थोड़े से कॉन्सेप्ट ही डिस्कस कर रहे हैं, क्वेश्चन पे आएगी हंड्रेड परसेंट। ये देखो ये वाला क्वेश्चन, फॉरवर्ड प्रीमियम और डिस्काउंट। आज डॉलर सत्तर रुपए का है, एक साल बाद डॉलर 75 का हो जाएगा। तो क्या डॉलर का रेट बढ़ रहा है? हाँ सर। तो हम कहते हैं डॉलर जो है वो प्रीमियम पर है। बात समझ में आ रही? अगर डॉलर का रेट गिरता तो हम कहते हैं डॉलर डिस्काउंट पे है। हम आज का रेट क्या हमें बैंक से पता हो सकता है? यस। तीन महीने बाद हमें डॉलर कितने का मिलेगा क्या भी ये भी बैंक से पता हो सकता है? यस। तो बस फॉरवर्ड रेट और स्पॉट रेट, तो हम ये देखेंगे फॉरवर्ड रेट बढ़ा कि कम हो गया। अगर फॉरवर्ड रेट ज़्यादा है इसका मतलब यार वो करेंसी जिसका रेट दिया है वो प्रीमियम पर है। सर इसकी ज़रूरत पड़ेगी क्या? हाँ जी पड़ेगी। जब हम आ, एक तो ज़रूरत कहाँ कहाँ पड़ेगी, क्योंकि डायरेक्टली कोई अगर हमें बोल दे कि यार डॉलर प्रीमियम पे है तो हम समझ जाएँगे कि भैया डॉलर महँगा होने वाला है, ठीक है। और दूसरा कहाँ ज़रूरत पड़ेगी, जब मैं करवाऊंगा आपको एक्सचेंज रेट डिटर्मिनेशन, वहाँ बात करूंगा, जब मैं इंटरेस्ट रेट पैरिटी आपके साथ डिस्कशन करूंगा। अभी देखते क्या लिखा हुआ है, फॉरवर्ड प्रीमियम और डिस्काउंट। इन फॉरेक्स वन करेंसी में एप्रिशिएट, एक करेंसी एप्रिशिएट होती है तो दूसरी करेंसी क्या होती है, डेप्रिशिएट होती है, ठीक। अगर करेंसी एप्रिशिएट हो रही है तो हम कहेंगे कि ऐसी करेंसी किस चीज़ पर है, प्रीमियम पर है। अगर करेंसी डेप्रिशिएट हो रही है तो हम कहेंगे ऐसी करेंसी किस पर है, डिस्काउंट पर है। और सर फॉर्मूला क्या है, सिंपल सी बात है, क्योंकि हमें परसेंटेज में निकालना होता है इसलिए forward rate minus spot rate divided by spot rate. Percentage में निकालना इसलिए हंड्रेड। अब ये तीन महीने का होगा, हमें कभी भी पर एनम बेसिस पे निकालना पड़ता है, इसलिए यहाँ अगर तीन महीने का है तो उसको हम बारह महीने में कन्वर्ट करा के सीधा परसेंटेज पर एनम में निकालेंगे, ठीक है जी। एग्जाम्पल से समझते हैं। पहला एग्जाम्पल, रुपीस पर डॉलर दिया, दिख रहा है जी आपको? हाँ सर, 70.25, 70.85, एक बिड रेट और एक ask rate. Two month forward rate दिया है और सिक्स मंथ में गिरने वाला है, ठीक है। आपको प्रीमियम और डिस्काउंट निकालना और किस में निकालना है, डॉलर। आपको ये बताना है कि डॉलर बढ़ रहा है प्रीमियम पे कि डिस्काउंट पे। तो सर बिड बिट का अलग निकालेंगे, हाँ जी बिड का अलग निकालेंगे, आस्क अलग। पहले टू मंथ वाली बात करें, ये कौन सा रेट है, फॉरवर्ड रेट। तो forward rate minus spot rate divided by base, तो कभी भी स्पॉट रेट ही होना। और ये कितने इंटू हंड्रेड के तो परसेंटेज में तो निकला, पर ये टू मंथ प्रीमियम निकला, और टू बाई ट्वेल्व कर देंगे बारह महीने का, तो ten point two five percent per annum, ठीक है। ऐसे किसका करेंगे जी, आस्क रेट, और आस्क रेट का ये वाला आ गया तो seventy one point seven five, seventy point eight five, seven, तो ये आ गया seven point six two percent per annum.
अब किसका निकालना, अब सिक्स मंथ की बात करते हैं हम, सिक्स मंथ, और याद रखना कि ये कम हो रहा है मतलब डिस्काउंट पे है, और यहाँ माइनस में आंसर आएगा मतलब डिस्काउंट पे। तो sixty nine point two five minus seventy point two five divided by seventy, और यहाँ सिक्स और यहाँ ट्वेल्व, तो ये आ गया। और इसका मतलब है डिस्काउंट इन डॉलर। आसान था, कुछ था ही नहीं इसमें। चलते आगे बात समझेंगे। ये, ये एग्जाम्पल अच्छा है, समझने वाली बात है। रुपीस पर डॉलर दे रखा है, मतलब सर डॉलर का रेट, और थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट ये भी डॉलर का दे रखा है, ठीक है। आपको प्रीमियम और डिस्काउंट निकालना है डॉलर में और रुपीस में। रेट किसका दिया है? डॉलर का। अगर रेट डॉलर का दिया है, प्रीमियम या डिस्काउंट डॉलर में ही पूछ रहा है, तो फॉर्मूला बड़ा सिंपल है, forward rate minus spot rate. फटाफट से काम कर दिया तीन महीने को, तो ये आ गया four point five four percent. अब मेरा क्वेश्चन क्या है, क्या डॉलर प्रीमियम पर है? हाँ सर। कितने परसेंटेज प्रीमियम पे है? Four point five four. Dollar premium पे है तो कौन सी करेंसी डिस्काउंट पे? रुपीस डिस्काउंट पे है। तो क्या रुपीस भी 4.54 डिस्काउंट में होगा? नहीं। डॉलर प्रीमियम पे है, रुपीस डिस्काउंट पे, ये दोनों चीज सही है, पर डॉलर प्रीमियम पे 4.54% प्रीमियम पे है तो रुपीस डिस्काउंट पे होगा, लेकिन वो 4.54 नहीं होगा, कुछ और होगा। अच्छा सर, मतलब जिसका रेट दिया है साहब उसका निकालना है तो सीधे सीधा फॉर्मूला बैठ जाएगा, लेकिन अगर रुपीस का निकालना तो सबसे पहले इस रेट को मुझे रुपीस वाले रेट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये किसका रेट है? डॉलर का, और पर मुझे किसमें निकालना है? रुपीस में। तो पहले मुझे रुपीस का रेट बनाना पड़ेगा और मुझे वन से डिवाइड करना पड़ेगा, और वन से डिवाइड वगैरह करके फाइनली फॉर्मूला मेरा ये आ गया। अब फॉर्मूला ना करके सीधा वन से सबको डिवाइड करके आंसर निकालोगे तो भी आएगा, पर इसका जब डेरिवेशन किया तो ये फॉर्मूला निकल के आ गया, spot rate minus forward rate divided by forward rate. मतलब सर फॉर्मूला बिल्कुल उल्टा हो गया। यस, एफ आर की जगह क्या आ गया? एस आर, एस आर की जगह क्या आ गया? एफ आर, एस आर की जगह क्या आ गया? एफ आर। ये फॉर्मूला मैंने डिराइव किया, आपको डेरिवेशन की जरूरत नहीं है। आप एक काम करो सर, अगर हम इसको वन से डिवाइड कर दे और जैसा फॉर्मूला है वैसे ही फॉर्मूला लगाए तो भी बात बन जाएगी, पर मैंने शॉर्टकट मारा कि यार अगर रुपीज़ में निकालना प्रीमियम डिस्काउंट तो फॉर्मूला हम उल्टा कर देंगे और ये आ गया four point four nine percent. Sir तो बात क्या है? बात बड़ी सिंपल सी है साहब, जिस करेंसी का रेट दिया है उसमें प्रीमियम या डिस्काउंट निकालना है तो formula F R minus F R S R divided by S R. पर जिस करेंसी का रेट दिया उसके अपोजिट करेंसी में अगर हमें निकालना है तो फॉर्मूला पूरा की पूरा चेंज हो जाएगा, एफ आर की जगह जाएगा S R, F R, F R. ठीक है, यस।
आगे और चल रहा है। और अब क्या बात हो रही है, अब बात हो रही है calculation of forward rate with the help of swap points. Sir ये क्या चक्कर है? कभी-कभी बैंक में आप फॉरवर्ड रेट मांगने, पूछने जाते हैं कि यार तीन महीने बाद फॉरवर्ड रेट क्या चल रहा है, तो बैंक वाले साहब जवाब भी उल्टा सीधा देते हैं, बोलते हैं अच्छा स्पॉट रेट क्या है, बोले सत्तर, सेवेंटी पॉइंट टू फाइव। तो बोले forward rate three month forward rate पच्चीस बेसिस पॉइंट है, ट्वेंटी फाइव बेसिस पॉइंट तो आप समझते हो, ठीक है। Swap points twenty five to thirty five चल रहा है इस तरह से। तो वो SWAP पॉइंट्स को यूज करके, SWAP पॉइंट्स को एडजस्ट करके हमें फॉरवर्ड रेट निकालना पड़ता है। मैं समझा रहा हूँ, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। Swap points are basically premium और discount in currency. If swap points are in ascending order, दस पंद्रह दे रखा तो swap points are added to spot rate. अगर SWAP पॉइंट डिसेंडिंग ऑर्डर में दे रखा है तो ये सब्सट्रैक्ट हो जाएगा स्पॉट रेट से। सर बात समझ में नहीं आई, बात एग्जाम्पल से समझ में आ जाएगी, क्यों चिंता कर रहा हूँ। स्पॉट रेट दे रखा है किसका, डॉलर का रेट दे रखा है, क्या रेट दे रखा है सिक्सटी पॉइंट टू फाइव, और ये क्या हो गया सिक्सटी पॉइंट फोर फाइव। अब मैं बैंक के पास गया, मैंने कहा वन मंथ फॉरवर्ड क्या चल रहा है, उन्होंने कहा वन मंथ SWAP बता देते दस और पंद्रह, टेन एंड फिफ्टीन, आप खुद निकाल लीजिए वन मंथ फॉरवर्ड रेट। तो अब हमें क्या है, ये बेसिकली पैसा की तरह यूज किया जाता है, दस और पंद्रह। क्या ये असेंडिंग ऑर्डर में है, पहले दस है फिर पंद्रह, यस, तो इसको ऐड किया जाता है इस तरह से sixty point two five, sixty point four five पैसों की तरह से है, तो याद रखना पीछे से मिलाना होता है, ये मैंने समझा, जैसे दस है ना तो जीरो पहले लिखा, वन पहले लिखा, फिर पॉइंट लगा दिया पंद्रह और इसको ऐड कर दिया, तो ये क्या निकल आया, ये निकल आया वन मंथ फॉरवर्ड रेट। और सर ऐसा होता ट्वेंटी फाइव एंड फिफ्टीन, पच्चीस पंद्रह, तो देखो क्या डिसेंडिंग ऑर्डर में है, यस, और डिसेंडिंग ऑर्डर में है तो क्या होगा सर, माइनस होगा, यस। और ये क्या निकल के आ गया, ये निकल के आ गया टू मंथ फॉरवर्ड रेट। ये सब किससे एडजस्ट करना है, स्पॉट रेट से, ठीक है सर। सर अगर ऐसा होता तो तीस और साठ और यहाँ फोर फाइव टू फाइव होता, फोर फाइव तीस और साठ, तो हमको तो ये समझ में आ गया कि प्लस करना है, पर प्लस कैसे करें, जीरो पॉइंट थ्री या फिर मैंने कहा ना लास्ट से मिलाते हुए चलना, it means seventy point four five two five है तो मैं जीरो यहाँ लिखूंगा, थ्री यहाँ लिखूंगा और इसके सामने डबल जीरो कर दूंगा, ठीक, और ये ऐड करके ये आ गया।
तो सर सत्तर, चालीस और सत्तर दे रखा तो ये भी वैसे ही होना चाहिए, पर यहाँ तो आप यहीं से बेटे इसके सामने ना पैसा लिखा और पैसे का मतलब होता है फोर्टी डिवाइडेड बाय हंड्रेड, तो ये पॉइंट फोर आएगा। अगर ये पैसा शब्द नहीं लिखा होता तो सीधा सीधा उठा के मैं पीछे से मिलाना स्टार्ट कर देता। ये मैंने आपको डिस्कस किया हूँ मेन क्लासेस में। सर एक एग्जांपल और, यस सर सपोज 74.35 है और 55 है और 60 और 70 दे रखा है, तो ये तो आसान हो गया। और सर मार्जिन अलग दे रखा है, मार्जिन अलग दे रखा है और ये इंटर बैंक रेट है। तो सर अब हमें क्या निकालना, हमें निकालना है कस्टमर रेट। तो पहले स्वैप पॉइंट्स को एडजस्ट करेंगे कि पहले मार्जिन को एडजस्ट करेंगे? बिड में क्या होगा मार्जिन माइनस, और आस्क में क्या होगा प्लस। और स्वैप पॉइंट्स के साथ क्या असेंडिंग ऑर्डर में है तो प्लस, डिसेंडिंग में है तो माइनस। पहले स्वैप पॉइंट्स एडजस्ट होते हैं, ये प्लस होगा दोनों के दोनों, और स्वैप पॉइंट्स के बाद फिर मार्जिन, बिड में से माइनस, आस्क में प्लस, तो ये आ गया फॉरवर्ड रेट, कस्टमर रेट आ गया। ठीक है, ठीक है सर, चले आगे। चलो जी क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो ये क्वेश्चन आपके पास हो गई होगा, ऐसा तो हो नहीं सकता कि ना हो। देखते क्या लिखा। In September 98, in September 98 the multinational industries incorporation assess the March 99 spot rate. अभी क्या है, बोले अभी है सितंबर में और हम सोच रहे हैं कि मार्च का रेट क्या हो सकता है, ठीक है। और हमें ऐसा लग रहा है कि मार्च में पाउंड का रेट 1.30 डॉलर भी हो सकता है, उसकी प्रोबेबिलिटी है 15%, या फिर, अ, 1.35 भी हो सकता, उसकी प्रोबेबिलिटी है 0.20। इस तरह से उन्होंने रेट बता रखा और प्रोबेबिलिटी दे रखा है। मांग क्या रहा है, मांग रहा है बताओ एक्सपेक्टेड रेट क्या होगा मार्च में, तो expected rate, expected spot rate मांग रहा है। तो भाई जो भी रेट है इसको हम प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट आ जाएगा। This into probability, this into probability, और सबका समेशन किया तो एक्सपेक्टेड रेट आएगा कि भाई एक पाउंड, एक पाउंड इज इक्वल टू इतना डॉलर हो सकता है, एक पाउंड इज इक्वल टू इतना डॉलर, 1.405। If the six month forward rate 1.40, मतलब 1 pound is equal to dollar 1.40, ठीक है। Should the firm sell forward its pound, बोले पाउंड आने वाला है, पाउंड आने वाला है, आने वाला तो हम डॉलर देंगे। अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगा तो बैंक हमको डॉलर देगा 1.405, अगर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते तो।
अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते तो बैंक हमको देगा डॉलर वन पॉइंट फोर जीरो। क्या लेना चाहोगे, ज़्यादा कि कम? सर ज़्यादा तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट मत कीजिए सर, ठीक। तो since forward rate is less than expected spot rate, hence firm should not sell its pound receivable at forward spot forward rate. अच्छा Question है, करके चले जाना, बच्चा Question है हालांकि। हाँ सर ये Question तो बेहतरीन है। जी हाँ बेहतरीन Question. देखिए क्या लिखा है, लिखा है J K L limited an Indian company, Indian company export किया है, एक्सपोर्ट किया है कहाँ? जापान में। और क्या मिलेगा? जापानीज येन दस मिलियन पेबल लिखा। बच्चे तो यार हद कर दिए, बोलते सर ये कैसा Question हुआ, मतलब यार हमने एक्सपोर्ट किया और हम ही पे कर रहे हैं, कहाँ लिखा है कि हम पे कर रहे हैं? कहीं भी तो नहीं लिखा। उस ये बोल रहा है कि दस लाख येन पेबल है। यार बेकार की बात है, येन कौन पे करेगा? हम, और हम ही ने एक्सपोर्ट किया है, ऐसे कैसे हो सकता है? पेबल है, वो ये नहीं बोल रहा कि payable by J K L limited, payable है और किस डेट में पेबल है, मतलब उनके तरफ से पेबल है भाई। अच्छा सर, और कब पेबल है? इकतीस अगस्त दो हज़ार चौदह को, ठीक है। और आपको बता रहा है कि येन और इंडियन रुपीस के बीच में डायरेक्टली रेट नहीं दिया हुआ है। It means हमने क्या किया है सर, हमने किया है एक्सपोर्ट और हमको मिलने वाला है येन, और कब मिलने वाला? इकतीस आठ, और रेट नहीं दिया है डायरेक्टली किस किस के बीच में, येन और रुपीस के बीच में। तो रेट कौन से दे रखा है? एक रेट ये दे रखा है, एक रेट ये दे रखा है। ये क्या लिखा हुआ है सर? एक रुपए इज इक्वल टू इतना डॉलर। बेकार की बात है, तो धोखा वाला Question है। वैसे तो आईएसओ कोड जैसा दिख रहा है, पर आईएसओ कोड, आईएसओ कोड होता तो यहाँ लिखा रहता यूएसडी। तो sir dollar one is equal to ये, यस रुपीज पर डॉलर। इसको मैं अच्छे से लिख लूँ, यहाँ रुपीज पर डॉलर दिया सिक्सटी टू, और सर यहाँ क्या होगा, येन पर डॉलर इतना। और क्योंकि मुझे रेट नहीं दिया है तो मुझे रेट तो निकालना पड़ेगा। और रेट क्या निकालूं मैं, क्योंकि मैं डायरेक्ट रेट निकालता हूँ रुपीस पर येन। सर हम येन पर रुपीस भी तो निकाल सकते, निकाल सकते हो, पर मैं डायरेक्ट कोट की बात कर रहा हूँ ना, या डायरेक्ट कोट समझ रहे हो प्लीज। हाँ, one unit of foreign currency, foreign currency का वन यूनिट क्या है, येन। डायरेक्ट कोट ज़्यादा ईजी होता है, इसलिए हमने डायरेक्ट कोट निकाल लिया कि भैया एक येन कितने रुपए में आएगा, ये निकालेंगे। क्या रुपीस ऊपर दिया है? यस। क्या ये नीचे दिया है? नो। तो कैसे निकलेगा सर? Sixty two divided by one zero two, divide होगा ना, मल्टीप्लाई तो हो नहीं सकता। ठीक है सर, ये निकल गया। अब आगे क्या लिखा, It is estimated that Japanese yen will depreciate, Japanese depreciate होगा और कितना हो जाएगा बोले one twenty, one twenty four. अच्छा, और आगे क्या लिखा है, इंडियन रुपीस डेप्रिशिएट होके कितना हो जाएगा 60। अगेंस्ट क्या होगा, डॉलर। डॉलर के अगेंस्ट में येन भी डेप्रिशिएट हो रहा है और इंडियन रुपीस भी डेप्रिशिएट हो रहा है। एक डॉलर मतलब रुपीस येन पर नहीं, येन पर डॉलर होगा 124, येन पर डॉलर 124 और रुपीस पर डॉलर कितना हो जाएगा 65। और इन दोनों को यूज करके फिर मुझे क्या निकालना पड़ेगा, मुझे निकालना पड़ेगा रुपीस पर येन। और ये क्या एस्टिमेटेड दिया है तो ये क्या निकलेगा, एस्टिमेटेड स्पॉट रेट। अल्टीमेटली वही चीजें पूछेगा, एक्सपेक्टेड लॉस वगैरह वही चीजें मैं यहाँ करवा रहा हूँ, ठीक है यहाँ तक। अब आगे और क्या दिया, बोले साहब हम अगस्त का फॉरवर्ड रेट भी आपको दे देते हैं। अच्छा है दे दो। फिर हमने बोले ऐसे ही दिया, दे दो जो देना है, रुपीस पर डॉलर दे दिया, येन पर डॉलर दे दिया, कोई दिक्कत नहीं, हम रुपीस पर येन निकाल लेंगे। ऊपर रुपीस आएगा और ये नीचे आएगा तो रुपीस पर येन आ जाएगा, ठीक है। तो पहले तो ये तीन चीजें हम निकाल लेते हैं, स्पॉट रेट निकाला, एस्टिमेटेड स्पॉट रेट निकाल लिया और फॉरवर्ड रेट निकाल लिया, कोई शक नहीं। अब मांग क्या रहा है ये देख लेते हैं। कैलकुलेट दी एक्सपेक्टेड लॉस, पहले तो निकालना साहब expected loss. If hedging is not done, अगर हम हेजिंग नहीं करते हैं तो एक्सपेक्टेड लॉस किसका होगा, एक्सपेक्टेड लॉस किस किस के बीच में निकाला जाएगा, spot rate and estimated spot rate. क्या ये पोजीशन चेंज हो जाएगी अगर आप फॉरवर्ड कवर करते हैं? तो yes, saving in loss due to forward cover, वो देख लेंगे। पॉइंट नंबर टू डिस्कशन करूँगा, तो चलो अगर हम सेल करते हैं येन को स्पॉट रेट पे, 10 लाख येन है और स्पॉट रेट आपने ये निकाला point six zero eight zero, तो हमें मिलेगा साठ लाख अस्सी हजार। पर हम सेल तो स्पॉट रेट पे कर ही नहीं सकते, हम तो एक्सपेक्टेड, हमें ऐसा लग रहा है कि येन का रेट ये हो सकता है, तो उस कंडीशन में ये कहाँ से आया, this is estimated spot rate, तो fifty two lakh forty two thousand, तो टोटल मेरा लॉस हो सकता है eight lakh thirty eight thousand का अगर हम हेजिंग नहीं करते, if hedging is not done. पर अगर हम फॉरवर्ड कवर करते हैं तो जो सेल कर रहा है वो हम इतने में करेंगे, ये दूसरे तरीके से प्रेजेंटेशन किया, आप जो मैंने एग्जांपल में प्रेजेंटेशन करवाया वैसे भी कर सकते हो। तो साहब एक बात बताओ, अगर हम फॉरवर्ड कवर नहीं करते तो fifty two lakh forty two thousand मिलेगा, फॉरवर्ड कवर कर लेते हैं तो sixty lakh twenty six thousand मिलेगा। तो टोटल हम मिलाकर फॉरवर्ड कवर की वजह से हमें सेवन लाख एटी फोर थाउजेंड बचेगा। यही आना दूसरे प्रेजेंटेशन से भी, ठीक। अब इंपॉर्टेंट है, अब सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ। पॉइंट नंबर टू, वो बोल रहा मान लो हमने फॉरवर्ड कवर कर लिया, बहुत अच्छी बात है, कर लिया, कैसे किया बताओ? बोले ये किया, क्योंकि यार आज देख के तो ऐसा लग रहा ना कि फॉरवर्ड कवर कर लेना चाहिए, हमने कर लिया, बहुत अच्छे। हमने कहा चलो एक येन जो भी आएगा हम बेचेंगे तो बैंक हमको six zero point six zero two six दे देगा, कर लिया फॉरवर्ड कवर। और बोले अब आ गया दिन, कौन सा दिन? इकतीस अगस्त का। अब उस दिन क्या रेट हो गया? अगर उस दिन एक येन बेचने पे हमें मिलेगा पॉइंट फाइव जीरो टू फाइव, तो यार फॉरवर्ड कवर करके आपने अच्छा किया, फॉरवर्ड कवर इज जस्टिफाइड। पर अगर ये मिलता सेवन जीरो टू फाइव तो भैया फॉरवर्ड कर, कवर करके आप बर्बाद हो गए, आपको तो खरीदना ही पड़ेगा ना, एक येन बेचोगे और इतना रुपया मिलेगा। जबकि एक येन अगर आप फॉरवर्ड कवर नहीं करते तो येन बेचने पे आपको इतना भी तो मिल सकता था। तो वो यही पूछ रहा है लास्ट वाले पॉइंट में कि बताओ फॉरवर्ड कवर इज जस्टिफाइड और नॉट। बोल रहा अगर इफ स्पॉट रेट इकतीस अगस्त को ये हो जाता है तो बताइए आपने जो डिसीजन लिया है वो जस्टिफाइड है कि नहीं। तो पहले ये जो रेट दिया है इससे फिर हमको किसका येन का रेट निकालना पड़ेगा, और निकाल लिए और कितना आ गया दिख रहा पॉइंट फाइव नाइन सेवन सिक्स, जबकि फॉरवर्ड कवर करके हमने पॉइंट सिक्स जीरो, तो भैया अच्छा किया सर, सिर्फ forward cover is more than spot rate. Spot rate कब का? इकतीस अगस्त का। Higher cash flow in forward cover, hence forward cover is justified. ये वाला भी क्वेश्चन अच्छा है, करना पड़ेगा, ठीक है सर। चले आगे, ये लीजिए और एक क्वेश्चन। हाँ जी देखिए क्या लिखा हुआ है, देखो a company is operating in a country having the dollar as its unit of currency. तो भैया कंपनी, सर जी कंपनी कहाँ ऑपरेट होती है? ऐसी जगह जहाँ करेंसी कौन सी है? डॉलर। करेंसी कौन सी चलती है? डॉलर। मतलब सर ये यूएस की बात कर रहे हैं? हाँ जी, यूएस की कंपनी है और उन्होंने सेल किया है। सेल किसको किया है? इंडियन कंपनी को सेल किया। यहाँ से ऐसा पता लग रहा है यूएस की कंपनी में है डॉलर, उनने सेल किया है, यूएस वाले को मिलने वाला है, इंडिया वाला पेमेंट करने वाला। अभी तक ये पता नहीं लग रहा कि वो आपको किसके एंगल से एडवाइस देने के लिए बोलेगा, यूएस कंपनी या इंडियन कंपनी। अभी और आगे देखते हैं। द पेमेंट, पेमेंट जो है, पेमेंट कौन करेगा, इसमें कोई शक की बात नहीं है। इतना पढ़ने के बाद भी अगर आपको ये नहीं पता लग रहा कि पेमेंट कौन करेगा तो बेकार की बात है। पेमेंट कौन करेगा? Indian company. पेमेंट जो होने वाला वो तीन महीने में होने वाला है और इनवॉइस किसमें? डॉलर में। यहाँ से आपकी घंटी बज जानी चाहिए, इनवॉइस है डॉलर में। अगर मैं यूएस कंपनी है और मुझको मैंने एक्सपोर्ट किया, मुझे डॉलर ही मिलने वाला है, तो हेजिंग की जरूरत नहीं है, मुझे मेरी तो करेंसी मिल रही है। हेजिंग की जरूरत कब पड़ती है? जब हमें दूसरी करेंसी रिसीव हो रही है तब टेंशन है। अब यूएस की कंपनी को तो टेंशन ही नहीं है। पेमेंट कौन करने वाला है? इंडियन कंपनी। किसमें? डॉलर्स में। इनको डर है भाई, क्योंकि डॉलर में पेमेंट हो रहा है और तीन महीने बाद पेमेंट हो रहा है, छह महीने बाद, तो इनको डर है कि डॉलर का रेट ना बढ़ जाए। ठीक है, आज तेरह हजार सात सौ पचास जो डॉलर है आज पांच लाख रुपए के बराबर है। मतलब तेरह हजार सात सौ पचास किसके बराबर है? पांच लाख। अभी एक्सपोर्ट हमें पेमेंट करना है, किसके एंगल से आपको एडवाइस देने के लिए बोलेगा? Indian company. क्यों बोलेगा? डर इसी को है। ठीक है, और अभी बोल रहा पांच लाख रुपए के बराबर है तेरह हजार सात सौ पचास। तो इससे क्या निकल जाएगा सर? इससे निकलेगा स्पॉट रेट, बिल्कुल इससे स्पॉट रेट निकलेगा। और ऐसा लग रहा है कि जो एक्सचेंज रेट है वो डिक्लाइन हो जाएगा पाँच परसेंट से। कब? तीन महीने में। ठीक है, जो स्पॉट रेट निकलेगा उसको पाँच परसेंट से हम डिक्लाइन कर देंगे, उसमें भी समस्या नहीं। And in order to protect, अब देखो यहां से पढ़ो, in order to protect the dollar payment, जो डॉलर में पेमेंट हो रहा है ना साहब, उसको प्रोटेक्ट करना है, बचाना है। किसके एंगल से बात हो रही है? इंडियन कंपनी। द इंपोर्टर जो है, इंपोर्टर है, उन्होंने प्रपोज कुछ अप्रोप्रिएट एक्शन लेना चाहता है और फॉरवर्ड रेट जो है वो ये दे रखा है। फॉरवर्ड रेट किसका दे रखा है सर? फॉरवर्ड रेट दिया है डॉलर जीरो पॉइंट, मतलब फॉरवर्ड रेट दे रखा है रुपीस का, डॉलर पर रुपीस, ऐसा वाला फॉरवर्ड रेट दिया। You are required to calculate the expected loss, expected loss निकालना है और बताना है कि फॉरवर्ड कवर से आप क्या किस तरह से हेजिंग कर सकते हैं। ठीक है, सुनो साहब, सबसे बड़ी समस्या ये आई कि हम स्पॉट रेट कैसे निकालें, रुपीस पर डॉलर निकाले कि डॉलर पर रुपीस निकाले। सर आप तो बोलते थे ना कि डायरेक्ट कोट होना चाहिए, फॉरेन करेंसी का एक यूनिट निकाल लो, तो ये निकालना चाहिए, बिल्कुल निकालना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम क्या है पता है? प्रॉब्लम ये है फॉरवर्ड रेट किस तरह से दे रखा है, फॉरवर्ड रेट में किसका रेट दिया है? सर रुपीस का रेट दिया है, रुपीस का। अगर फॉरवर्ड रेट रुपीस का दिया है तो आगे सारे रेट हमें इसी तरह से निकालना पड़ेगा। अगर ये डॉलर पर रुपीस है तो ये वाला रे-, रेट भी हमें डॉलर पर रुपीस ही निकालना पड़ेगा। ठीक, सिर्फ इसकी वजह से मैं यहाँ ऐसा कर रहा हूँ। तो सर रुपीस, सर हम ऐसा कर ले तो गलत हो जाएगा कि हंड्रेड परसेंट गलत होगा ना, जहाँ डिक्लाइन वाली बात आएगी वहाँ आप गड़बड़ कर दोगे। अच्छा सर, तो यहाँ क्या जाएगा हमारा रुपीस डॉलर ऊपर, तो डॉलर तेरह हजार सात सौ पचास डिवाइडेड बाय पाँच लाख, तो ये कौन सा रेट आ जाएगा? ये स्पॉट रेट आ जाएगा। पहले निकाले तीनों रेट, स्पॉट रेट निकला, एस्टिमेटेड स्पॉट रेट डिक्लाइन हो जाएगा पाँच परसेंट से, तो सीधा नाइन्टी फाइव परसेंट लिख दिया। और यह है फॉरवर्ड रेट। क्या मांगा है आपसे? मांगा है सबसे पहले एक्सपेक्टेड लॉस, और पता है एक्सपेक्टेड लॉस किस किस के बीच में होता है? स्पॉट रेट और एस्टिमेटेड स्पॉट रेट, इन दोनों के बीच में। चलो तो पहले वही करते हैं। अगर हम डॉलर खरीदना पड़ सकता है और स्पॉट रेट पे तो तेरह, ये तो पाँच लाख ही आएगा, पर हम आज थोड़ी नहीं खरीदेंगे डॉलर, बाद में खरीदेंगे इस रेट पर। तो इतना तो हमें कितना लॉस हो सकता है? हमें लॉस हो सकता है छब्बीस हजार तीन सौ सोलह रुपये, टू सिक्स थ्री वन सिक्स। अगर हम हेजिंग कर लेते फॉरवर्ड कवर के थ्रू तो ये तो पाँच लाख ही है, लेकिन फिर हमें इस रेट के हिसाब से खरीदना पड़ता तो थ्री सिक्स सिक्स थ्री। तो फॉरवर्ड कवर की वजह से यार हमने पैसा बचा लिया, और कितना बचा लिया? Two two six five three. क्या आसान काम था? Yes sir. चलो जी आगे चले, आगे चले। यस, और एक क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन अच्छा है और एग्जाम में आया हुआ है। पढ़े। A company is considering hedging its foreign exchange risk. ठीक है भाई, हेज करना चाहते हो, बहुत अच्छी बात है। आगे लिखा it has made a purchase on first January 2008 for which it has to make a payment. कितने का पेमेंट करना? डॉलर पचास हजार का। और कब करना? सितंबर में। और आज कौन सा है? जनवरी। पेमेंट करना सितंबर, मतलब टोटल मिलाकर कितना? नाइन मंथ्स में पेमेंट करना है।
कितना पेमेंट करना है? डॉलर पचास हजार। आज एक डॉलर का रेट क्या है? चालीस। अगर एक्सपेक्टेड लॉस पूछेगा तब की बात है। इट कैन परचेस, बोले आप अगर फॉरवर्ड कवर करो तो थर्टी नाइन में खरीद सकते हो, तो ठीक है भाई फॉरवर्ड कवर कर लेंगे। आगे देखते हैं। The company will have to take up front premium two percent of the forward amount purchase. ये बेकार की बात दे रखा है। फॉरवर्ड कवर में कभी भी प्रीमियम जैसी चीज आनी ही नहीं चाहिए, और हमने तो यही पढ़ा पूरे डेरिवेटिव में, तो ये पढ़ा है कि प्रीमियम नहीं आता, forward cover contract over the counter होता, तो कोई किसी को कुछ नहीं देता, ना मार्जिन ना प्रीमियम। पर यहाँ प्रीमियम दिया, क्वेश्चन गलत है, पर चलो ठीक। प्रीमियम वो भी कब देना? अप फ्रंट, वैसे प्रीमियम एडवांस ही दिया जाता है, ठीक। प्रीमियम कब देना? आज। और बोले प्रीमियम दोगे तो भैया वो जो पैसा बैंक से निकाल के दे रहे हो, जो फंड जो आपका बैंक में जमा था वो, तो उस पर जो इंटरेस्ट मिल रहा है वो भी तो लॉस हो रहा है। तो कॉस्ट ऑफ फंड कितना है? टेन परसेंट पर एनम प्रीमियम और उस पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। और रेट ऑफ टैक्स कितना दिया है? Fifty percent. इग्नोर टैक्सेशन, ये तो बेवकूफ़ी नहीं लग रही आपको? मतलब यार शुरू पहले बोल रहा रेट ऑफ टैक्स, तो आदमी सोचने लगेगा यार टैक्स का रेट दिया है तो क्या करना है भाई, आगे भी पढ़ लो, ignore taxation. Sir ignore taxation नहीं लिखा होता तो, तो मैंने रेगुलर क्लास में डिस्कशन किया है, यहाँ नहीं कर सकता। तो सर ये वाला जो है रेट ऑफ कॉर्पोरेशन टैक्स, ये अब मेरे किसी काम का है क्या? नहीं, कोई काम का नहीं। Consider the following situation and compute the profit और लॉस ऑफ द कंपनी. बताइए कंपनी को प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा अगर वो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेता तो। चलो कर लेते हैं, कितने के हिसाब से? थर्टी नाइन के हिसाब से। If it is has its forward, बोल रहा है कि अगर हैच कर लेते, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेते तो अगर तीस सितंबर को रेट हो गया forty two, this is actual, जब तीस सितंबर आया तो रेट फोर्टी टू हो गया, और आपने कितने के हिसाब से थर्टी, सर प्रॉफिट हो गया आपको, अच्छा हुआ फॉरवर्ड कवर कर ली, पर प्रॉफिट तो हुआ लेकिन कुछ लॉस भी तो है, तो प्रीमियम और उस पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। देखते हैं किस तरह से किया है। तो सबसे पहला काम क्या किया है इन्होंने, प्रीमियम अमाउंट निकाला है। बोले पचास हज़ार डॉलर थर्टी नाइन के हिसाब से खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है, उस पर दो परसेंट प्रीमियम, तो थर्टी नाइन थाउजेंड प्रीमियम का लगेगा। और वो थर्टी नाइन थाउजेंड आपने बैंक से निकाला होगा तो उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट और नौ महीने का उसका इंटरेस्ट। तो टोटल आपको जो प्रीमियम है, premium including opportunity cost forty one nine two five का अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है। अब बोले रेट फोर्टी टू हुआ तो नो डाउट आपको प्रॉफिट हो रहा है, पर अपॉर्चुनिटी प्रीमियम माइनस करने के बाद आपको नेट गेन ये हो रहा है।
ठीक है, अगर रेट 38 हो जाता तो, तो बताओ यहाँ तो डबल नुकसान झेल गए। एक तो 39 के हिसाब से खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया और रेट हो गया 38, फंसे। एक रुपया का तो लॉस ये सहन करोगे और प्रीमियम अलग, तो पचास हजार का लॉस ये और प्रीमियम अलग, तो इतने का लॉस हो जाएगा टोटल मिलाकर। ठीक है जी, ये क्वेश्चन भी आया हुआ है एग्जाम में, अभी अभी आया। इस क्वेश्चन पे भी, ये भी कोई अच्छा क्वेश्चन है देखा जाए तो मेरी नज़रों से। क्या लिखा है, देखा ना, import customer, importer customer of your bank wishes to book a forward contract. ठीक है, कोई इंपोर्टर, कोई कस्टमर है जिसने इंपोर्ट किया, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बुक करना चाहता है। इट मीन्स ये है बंदा इंपोर्ट किया है, इसको पेमेंट करना है। अब पेमेंट कब करना है, पेमेंट होने वाला है with your bank on third Sep-, third September को आ गया, बैंक सेल करेगा। ठीक, क्या सेल करेगा, पाँच लाख सिंगापुर डॉलर। मतलब सामने मैं हूँ, मैंने इंपोर्ट किया होगा तो मैं बैंक के पास गया, मैंने कहा बैंक प्लीज़ मुझे बेच देना पाँच लाख डॉलर। ठीक है, मुझे पाँच लाख डॉलर आगे पहुंचाना। स्पॉट रेट, और ये जो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है वो कब हो रहा है, थर्ड सितंबर को कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, किस डेट के लिए हो रहा है, वो डेट है थर्टी अक्टूबर, मतलब सितंबर पूरा अक्टूबर पूरा, दो महीने बाद। और रेट स्पॉट रेट दे रखा है भाई, और स्पॉट रेट क्या दे रखा है, अ, किसका दे रखा है सर, ये रेट रुपीस पर डॉलर होगा, एक डॉलर, हाँ एक डॉलर रुपीस पर डॉलर, forty nine point three seven double zero, forty nine point three eight double zero. और स्वैप पॉइंट्स दे रखा है सितंबर, स्पॉट सितंबर, स्पॉट सितंबर का मतलब जो जिस डेट को तीस है ना तो तीस मान के चलना, अक्टूबर का मतलब नियरेस्ट जो भी होगा, नवंबर का मतलब ये जो तीस अक्टूबर के आसपास का रेट है ना वो है। हमारे लिए तो सर ये वाला काम का है, दो महीने बाद का रेट निकालना है तो। और डॉलर, इट मीन्स बात समझ रहे हो ना, हमें क्या चाहिए, हमें सिंगापुर डॉलर का पेमेंट करना और हमारे पास क्या रुपीस, तो एक्चुअल में हमें चाहिए रुपीस पर सिंगापुर डॉलर, रुपीस पर सिंगापुर डॉलर, पर डायरेक्ट रेट नहीं दिया है तो कोई बात नहीं, जो रेट दिया उसको पकड़ लेंगे। ठीक है जी, पहले स्पॉट रेट की बात करो, आज की बात करें पहले, और कुछ आगे और दे रखा है, calculate the rate to be quoted to the importer by assuming the exchange margin of five पैसा। ठीक है, वो बाद में समझेंगे। सबसे पहला काम हमें चाहिए सिंगापुर डॉलर, हमारे पास है रुपीस, रेट कौन सा लेना, तो सबसे पहले रुपीस देकर डॉलर खरीद लो, और डॉलर देकर सिंगापुर डॉलर, तो रुपीस देंगे डॉलर खरीदेंगे, तो बैंक डॉलर बेचेगा, एक ये वाला रेट, और बैंक डॉलर वापस खरीद लेगा और हमें सिंगापुर डॉलर देगा। तो एक रेट ये आएगा, एक रेट ये आएगा। हालाँकि हमें क्या पूछा है, हमें रेट पूछा है, और कौन सा रेट पूछा है, हमें नहीं रेट पूछा है, फॉरवर्ड रेट निकाल कर बताइए। स्वैप पॉइंट्स को एडजस्ट करना और हमें निकालना फॉरवर्ड रेट। तो सबसे पहले 49.38 ये आस्क रेट, तो तेरह सौ, थर्टीन हंड्रेड, ये प्लस होगा कि माइनस? प्लस होगा। तो वही मैं कर रहा हूँ कोशिश, 49.38 ये प्लस हो गया तो ये आ गया। अब यहाँ क्या ये इंटरबैंक रेट है, यहाँ देखो यहाँ क्या दे रखा है, यहाँ मार्जिन दे रखा है, एक्सचेंज मार्जिन, और पैसे में दे रखा पांच पैसा। तो बेचेंगे तो बेचेंगे तो स्वैप पॉइंट्स तो प्लस होगा ही होगा। क्यों हुआ? क्योंकि असेंडिंग ऑर्डर में, और मार्जिन भी तो प्लस होगा, ये मान के कि ये इंटरबैंक रेट है, ठीक है। तो पांच पैसा भी प्लस कर दिया तो ये आ गया, कब का रेट आ गया ये, दो महीने बाद का। हालाँकि रेट रुपीस पर डॉलर का है, कोई दिक्कत की बात नहीं। ऐसे ही क्या किया है इन्होंने, 1.7058 ये दिख रहा है, 96 प्लस हो गया कि minus, plus point double zero nine six plus ही होगा ना, टू मंथ वाला रेट लेना, पॉइंट डबल जीरो से, तो ये भी आ गया। अब सवाल बस इतना, बच्चों के सबसे ज्यादा डाउट्स इस क्वेश्चन में है, और डाउट्स क्या है समझना। कुछ बच्चों का कहना है सर पांच पैसा यहां क्यों प्लस किया, यहां प्लस क्यों नहीं किया, एक। दूसरा कि सर पहले रेट निकाल लेते और फिर पांच पैसा प्लस कर देते, ये ज्यादा अच्छा है। बिल्कुल सही, मैं हर बात से आपकी सहमत हूं कि पहला क्वेश्चन है कि सर इस क्वेश्चन में आपने पांच पैसा लिखा हुआ है तो यहां तो प्लस किया पर यहां प्लस क्यों नहीं किया, पहला क्वेश्चन। अब मैं उनको बताया, अब देखो मैंने ये बताया, मुझे अब किसी भी तरह से क्वेश्चन, मैंने कहा हो सकता है, हो सकता है कि आईसीएआई का ये सोचना हो क्योंकि ये पैसा शब्द दिया है, तो पैसा शब्द दिया है तो ये प्लस वहीं होगा जहां रुपीज इन्वॉल्व है, और रुपीज तो सिर्फ यहां इन्वॉल्व है, सिर्फ रुपया यहां है, इसलिए इस कोट में पांच पैसा प्लस किया। और हो सकता है ये इंटरबैंक रेट ना हो, ये कस्टमर रेट हो, मतलब सर कुछ भी, कुछ भी नहीं, मैं ऐसा बोल रहा हूं कि हो सकता है आईसीएआई ये समझा, इसलिए उन्होंने यहां पांच पैसा तो प्लस किया पर यहां मार्जिन प्लस नहीं किया। ठीक है सर। और दूसरा क्या सोचना है आपका तो फिर ये सर यहीं यहाँ एडजस्ट कर देते तो ज़्यादा अच्छा था, पाँच पैसे ये भी तो यहाँ भी तो रुपीज़ इन्वॉल्व है हंड्रेड परसेंट, पर यहाँ मैं मजबूर हूँ, मैं यहाँ यही एज्यूम करके चल रहा हूँ और आप भी ऐसे ही करना सर, अपना दिमाग मत चलाना। इस क्वेश्चन को सर रट्टा मारना है कि हाँ आप ऐसा बोल रहे हो, पाँच पैसा इसलिए यहाँ क्या क्योंकि यहाँ रुपीज़ इन्वॉल्व, मजबूरी है। और इसके बाद तो रेट रुपीज़ पर सिंगापुर डॉलर आराम से निकल सकता है, रिस रुपीज़ ऊपर दिया, सिंगापुर डॉलर ऊपर दिया तो डिवाइड हो जाएगा, तो ये आ गया, ठीक। बस ये थोड़ी सी दिक्कत है ये पाँच पैसे वाली, बाकी क्वेश्चन बहुत अच्छा। और एक क्वेश्चन कर ले फॉरवर्ड कवर पे, यस सर, और एक क्वेश्चन कर लेते हैं फॉरवर्ड कवर का, ये लास्ट क्वेश्चन होगा, फिर उसके बाद हम कहाँ पे जाएंगे, उसके बाद हम नई चीज़ें पढ़ेंगे, कवर डील वगैरह स्टार्ट करेंगे। देखिए आगे क्या लिखा है। Following information relates to AKC Limited, which manufactures some parts of an electronic device. भाई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बना रहे हैं इंडिया वाले, और वो कहाँ जाएगा, यूएस में जाने वाला है, जापान में जाने वाला है, यूरोप में जाने वाला, इधर जाने वाला है, एक्सपोर्ट हो रहा है, एक्सपोर्ट। तो सर आएगा, यस, जापान से क्या आएगा, ये ना आएगा भाई, यूएस से डॉलर आएगा, यूरोप से यूरो आएगा। वेरिएबल कॉस्ट दे रखा है, एक्सपोर्ट एक यूनिट का प्राइस दे रखा है येन में, डॉलर में, यूरो में, और बोले नब्बे दिन बाद इतना येन आएगा, इतना डॉलर आएगा, इतना यूरो आएगा, सब तो दिया हुआ है। और एक्सचेंज रेट दे रखा है, स्पॉट रेट दे रखा है, थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट दे रखा है, और थ्री मंथ स्पॉट, अगर हम हेजिंग नहीं करते तो तीन महीने बाद स्पॉट क्या होगा, मांग क्या रहा है। और खास बात याद रखना, रुपीस का रेट दिया है, रुपीस का रेट दिया तो सोच समझ के काम करेंगे, है ना। Advice A K C limited by calculating average contribution to sales ratio, contribution to sales ratio. अगर आप हैज करते हो, अगर आप हैज नहीं करते हो, कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेशियो, तो ऊपर क्या जाएगा कंट्रीब्यूशन, नीचे क्या जाएगा सेल्स। और कंट्रीब्यूशन कैसे निकाला जाता है कुछ पता है क्या sir? Sales minus variable cost. और वेरिएबल कॉस्ट कितना है एक यूनिट का मालूम है सर दो सौ पच्चीस, तो भैया नंबर ऑफ यूनिट्स कितना है, तो sir this divided by this करेंगे ना, सेवेंटी एट लाख आने वाला एक यूनिट का छह सौ पचास येन, तो दिस डिवाइडेड बाय दिस करेंगे तो नंबर ऑफ यूनिट्स आ जाएगा। करके देखें, सेलिंग प्राइस हमको दिया है येन में, रिसिप्ट आने वाला है येन में, तो दिस डिवाइडेड बाय दिस करेंगे तो नंबर ऑफ यूनिट्स आ जाएगा। इसको वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ गया हमारा वेरिएबल कॉस्ट रुपीस में। कोई शक?
अब बात करते हैं कि सेल्स रुपीस में निकाल लेते हैं, अगर हम हेजिंग करते हैं तो सर, अगर हम हेजिंग करते हैं तो अब सोचना पड़ेगा सर 78 लैक्स येन आएगा, रेट रुपीस का दिया है सर, बैंक रुपीस बेचेगा, येन आएगा तो बैंक येन खरीदेगा, रुपीस बेचेगा, बेचेगा तो sir four point two four, two point four two seven, check करें two point four two seven, मतलब सर उधर उधर वाला रेट लेना पड़ेगा, यस, ऐसे point zero two one six और ये आ गया। और रेट किसका दिया है, रुपीस का, और करेंसी कौन सी है, येन, तो डिवाइड ही होगा, तो डिवाइड हो जाएगा। डिवाइड करने के बाद इतना रुपीस, इतना रुपीस, इतना रुपीस, तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट है इतना, टोटल सेल्स है इतना। अगर हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो, अगर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते हैं साहब तो फिर आपको इस रेट से काम करना पड़ेगा, इस रेट से डिवाइड कर देंगे तो इतना आ जाएगा और टोटल इतना। इट मीन्स यहाँ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है और यहाँ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं। और आपको क्या निकालना है सर, दिस माइनस दिस, ये क्या आएगा, कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन और सेल्स तो यही है। तो पहले कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेशियो निकाला तो 19.59% आया। और यहाँ कॉन्ट्री अगर hedging, if hedging, if not hedging, अगर हेजिंग नहीं करते हैं तो 132, हाँ हेजिंग नहीं करते तो 19.17 पर। अगर कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेशियो की बात करो तो ये ज़्यादा अच्छा है, ये ज़्यादा अच्छा है, hedging is better due to higher contribution to sales ratio. ठीक है जी, यस सर। अब आगे हम कुछ नए कॉन्सेप्ट करें, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट तक तो हमारा खत्म हो गया, ठीक है, आगे चल रहा है, चलो जी तो चले आगे, यस। और फॉरवर्ड कवर के बाद जो बात होगी वो होगी cover deal. Sir cover deal है क्या चीज, तो सुनो बेटे, बिल्कुल सिंपल है। यहाँ आपको बैंक के एंगल से सोचना है। मान लो आप एक बैंक हो, ठीक है, ध्यान से सुना, कुछ नहीं है, कवर डील आपको याद आ जाएगा। आप बैंक हो और आपके पास कोई कस्टमर आया और कस्टमर ने कहा कि हाँ जी हमको हांगकांग डॉलर चाहिए। अब हांगकांग डॉलर आपने बेच भी दिया, हालाँकि आपके पास आपकी दुकान में हांगकांग डॉलर सही नहीं है। ऐसी करेंसी जो बहुत कम चलती है भाई, हर बैंक हर करेंसी थोड़ी नहीं रखता होगा। तो हांगकांग डॉलर आपने कस्टमर को कहा कि ठीक है जी, वैसे होता क्या जब आप आ, मांगते हो ना डॉलर, जिस दिन ट्रांजैक्शन होती है टी प्लस टू डिलीवरी इसकी दो दिन बाद करना होता है। तो आपने बेच तो दिया हांगकांग डॉलर, किसको बेच दिया, कस्टमर को।
ठीक है, ठीक है सर। अब बेच दिया, आपके पास है नहीं है तो फिर क्या करोगे सर? कहीं और से खरीदेंगे। यस, कहीं और से सर, जो आपने डील कर लिया है उसको कवर भी तो करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं से, कहीं ना कहीं से खरीदना पड़ेगा। यस, और आपने बात कर लिया, कितने में बेच दिया? 7.25 में। ठीक है, अब इसको कवर करे तो कैसे करें? आप लोकल बैंक में पता किए क्या हांगकांग डॉलर रखे हुए हैं? इन्होंने कहा नहीं भाई हमारे पास हांगकांग डॉलर नहीं है, हमारे पास डॉलर। हमने कहा छोड़ो, हम यहाँ पहुँचे इंटरनेशनल बैंक। हमने कहा आपके यहाँ हांगकांग डॉलर है? बोले है तो सही, पर इसके लिए आपको डॉलर लेकर आना पड़ेगा। बात समझ में आ रही? क्रॉस रेट है अल्टीमेटली। तो सर इसका मतलब ये हुआ कि लोकल बैंक से सबसे पहले हमें डॉलर खरीदना पड़ेगा 71 के हिसाब से। यस, डॉलर आ गया। और फिर यहाँ बैंक हमसे डॉलर खरीद लेगा क्योंकि वो हांगकांग डॉलर बेचेगा, डॉलर का रेट दिया है। बैंक हमसे, इंटरनेशनल बैंक हमसे डॉलर खरीद के हमको हांगकांग डॉलर दे देगा। तो फिर इसके सहारे आपको क्रॉस रेट निकालना पड़ेगा। क्रॉस रेट को ही कवर रेट बोलते हैं। कवर कुछ है नहीं है, जितनी भी ट्रांजेक्शन होती है हर बैंक उसको कवर करके रखता है। मसाला लगा के मैं कुछ भी बता दूँ, पर फिर भी जितना भी आप बैंक ट्रांजेक्शन करता है उसको पीछे से कवर करता है, इतनी बात समझ लें। Question आते कैसे हैं? Question है पहला आता है, Question इस तरह से फ्रेम होता है। You sold, you का मतलब यहाँ क्या हो जाएगा? यू का मतलब होगा बैंक। आपने अपने कस्टमर को बेचा है 10 लाख हांगकांग डॉलर, कितने में बात किया है? 7.25, ठीक है। और कवर्ड कर दिया अपने आप को आपने इन रेट से, लोकल बैंक का रेट और इंटरनेशनल बैंक का रेट। और सबसे पहले आपको क्या निकालना है? कवर रेट निकालना है, और उसके बाद क्या निकालना है? प्रॉफिट और लॉस निकालना है। ठीक, कवर रेट निकालने का लॉजिक के साथ निकालो या फिर क्रॉस रेट। It means देखो मैं दोनों मेथड समझा रहा हूँ। Method one, method one proper लिखो, लॉजिक कौन से बताओ कि क्या है। बताइए कि हम सबसे पहले डॉलर खरीदेंगे लोकल बैंक से, कितने के हिसाब से? 71 के हिसाब से डॉलर खरीदेंगे। बैंक डॉलर बेचेगा कितने के हिसाब से? 71। ये मेथड टू बाद में करेंगे, पर मैं ये रेट मेरे पास लिखा नहीं है ना, पीछे है, तो मैं यहीं से लिख 71 के हिसाब से डॉलर खरीदेंगे और फिर हम डॉलर बेच देंगे और हांगकांग डॉलर खरीदेंगे। बैंक डॉलर हमसे खरीद लेगा 12.5 के हिसाब से। तो अब हमें ये रेट मिल गया, हमें ये रेट मिल गया, मतलब हमें दो कोट मिल गए और इसकी हेल्प से हम रुपीस पर हांगकांग डॉलर निकाल सकते हैं।
एक हांगकांग डॉलर कितने रुपए का? तो 71 ऊपर रुपीज होना चाहिए, रुपीज है, नीचे डॉलर होना चाहिए, हांगकांग डॉलर होना चाहिए, डॉलर है तो ये वन से डिवाइड हो जाएगा, 5.68 कवर रेट निकाला। दूसरा सर ये हमको एक कहानी नहीं लिखनी है, तो कहानी नहीं लिखनी तो क्रॉस रेट, और क्रॉस रेट कौन सा? बिड आस्क वाला, रुपीज ऊपर होना चाहिए, रुपीज ऊपर है, हांगकांग डॉलर नीचे होना चाहिए, पर ऊपर है तो वन से डिवाइड होगा, और फिर ये वाला रेट नहीं होगा, ये वाला होगा। एक ये वाला रेट निकला, एक ये वाला, क्रॉस रेट आ रहा। और इसमें क्योंकि आप खरीद रहे हो तो सीधा उठाकर 5.68 लेना। पर मेरे नज़रिए से ये प्रेजेंटेशन सही नहीं है, ये जो लिखने वाली प्रेजेंटेशन है ना यही सही है, इससे करोगे ठीक। कवर रेट निकालने में कोई समस्या क्या नहीं। आगे चले, अब आपने बेचा था 7.28 के हिसाब से, आपने खरीदा है 5.68, तो आपको प्रॉफिट हो गया कॉन्ट्रैक्ट से, और ये हो गया टोटल प्रॉफिट। ठीक है सर, Question आ, आते हैं क्या? आ सकते हैं, करना जरूरी है। जैसे ये वाला Question है डेंजर, अब ये Question आएगा तो ये आठ नंबर का आएगा, उससे कम का बनता ही नहीं है Question. ठीक है, ठीक है सर, देखते हैं इसमें क्या लिखा है। You foreign exchange dealer, ठीक है, हम बैंक है, ठीक है, हम बैंक है। You are inform that your bank has sold TT Copenhagen for DK दस लाख एट द रेट. बताओ भाई, आपने किसी को डीके बेच दिया, डीके के, अच्छा सर डीके के, डीके लिख दूं क्या? कितना बेच दिया सर? दस लाख। और सर कितने के हिसाब से बेचा तो दिख रहा है, रुपीस पर डी के के six point five one five zero के हिसाब से बेच दिया। अब भाई हमको डी के के खरीदना है, कहाँ से खरीदे? तो अब देखो बेटे, अब यहाँ बोले आप या तो लंदन मार्केट से खरीद लीजिए या तो न्यूयॉर्क मार्केट से। Question बढ़ा रहा और कुछ नहीं कर रहा, बोले लंदन से खरीदो या न्यूयॉर्क से खरीदो। हमने कहा रेट बताओ। अब रेट बताए Mumbai London. Sir Mumbai London ये कैसा रेट हुआ? लंदन में क्या चलता है? पाउंड, और ये क्या है? रुपीस। तो पाउंड का रेट दिया है, तो मैंने कहा चलो पहले लंदन मार्केट पे चलते हैं, और वहाँ मैंने रुपीस पर पाउंड लिख दिया seven point seventy four point three double zero, seventy four point three two, इसमें कोई दिक्कत नहीं। और या तो कहाँ से कर सकते हैं? न्यूयॉर्क, तो यहाँ मैंने न्यूयॉर्क का भी रेट लिख दिया, और यहाँ क्या लिखा है न्यूयॉर्क में, न्यूयॉर्क में क्या चलता है? डॉलर, तो पक्का ये डॉलर का रेट है, dollar one is rupees per dollar forty nine point. फिर लंदन कोपेनहेगन, ये दिक्कत है, लंदन में पाउंड चलता है, कोपेनहेगन में डीके चलता, मतलब सर डीके का, का रेट दिया लंदन में, मतलब पाउंड, मतलब सर ये दोनों रेट कहाँ के हैं? लंदन के। लंदन लंदन के रेट अलग लिख दीजिए और न्यूयॉर्क न्यूयॉर्क के रेट अलग लीजिए लिख दीजिए, सिंपल है। ये वाले रेट आप अलग लिख दीजिए, ये न्यूयॉर्क के रेट है। पहले मैं रेट को प्रॉपरली लिख लूँ, यस, एक मैंने लंदन मार्केट का रेट लिख दिया और एक मैंने न्यूयॉर्क मार्केट का रेट लिख दिया। और मुझे क्या निकालना, मुझे निकालना रुपीस पर डीके के। तो क्या सोच सकते हैं? यस, हमारे पास करेंसी कौन सी है? रुपीस है ना, हाँ रुपीस। सर रुपीस है कैसे पता लग रहा? क्योंकि हमने रुपीस में तो बेचा है ना भाई। ओके सर, तो रुपीस से पहले हम पाउंड खरीदेंगे, मतलब बैंक पाउंड बेचेगा और फिर बैंक हमसे पाउंड खरीद के हमको, मतलब ये दोनों रेट लेना पड़ेगा और वही लिया होगा। चेक करो, बाई पाउंड फ्रॉम मुंबई और सेल पाउंड इन लंदन, और ये और ये दो रेट ले लिए seventy four point three two seven और इलेवन पॉइंट फोर टू। अब मुझे चाहिए रुपीस पर, रुपीस ऊपर होना चाहिए, ऊपर है, डीके के नीचे होना चाहिए पर पाउंड नीचे है, समझ रहे हो, तो डिवाइड करना पड़ेगा, तो ये आ गया रेट। बेचा था six point five one five zero, खरीदा six point five zero seven nine into दस लाख, तो सेवेंटी वन हंड्रेड का फायदा। सेम चीज मैंने यहाँ भी करा और यहाँ फोर्टी एट हंड्रेड का फायदा। तो बोलो भाई कवर कहाँ से करे, लंदन से करे कि न्यूयॉर्क से? सर लंदन से करो, ज़्यादा फायदा है ना सेवेंटी वन हंड्रेड का। अच्छा, तो ये कवर डील था और कवर डील के छोटे छोटे क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं, पर मैंने एक ही बड़ा क्वेश्चन ले लिया, चलेगा। अब इंपॉर्टेंट है एक्सचेंज रेट डिटर्मिनेशन। इसका मतलब सर, इसका मतलब ये है कि हम बोलते हैं कि फ्यूचर में डॉलर स्ट्रांग होगा, हम बोलते हैं फ्यूचर में रुपया स्ट्रांग होगा, कुछ भी हो सकता है। आखिर ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं जो ये डिसाइड करते हैं कि फ्यूचर में रेट क्या होने वाला है? और ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स, ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि दो या तीन ही, बहुत सारे फैक्टर्स हैं। सर सपोज, सपोज इन्फ्लेशन, जहां इन्फ्लेशन कम होती है वहां की करेंसी ज़्यादा स्ट्रांग होती है। अगर यूएस में इन्फ्लेशन कम होगा तो वहां की करेंसी ज़्यादा स्ट्रांग होगी। इंटरेस्ट रेट, जहां रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है वहां की करेंसी ज़्यादा स्ट्रांग होती है। एक दो फैक्टर मैं यहाँ डिस्कस करूंगा, बाकी इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्टर, डिमांड एंड सप्लाई, पर डिमांड एंड सप्लाई सब इस पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो यहाँ जो है एक्सचेंज रेट फॉलोइंग फैक्टर्स, हमें पढ़ना ही तीन फैक्टर है, ठीक है। तो मैं फैक्टर्स बहुत सारे हो सकते हैं। अच्छा, इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट मैं नहीं पढ़ाऊंगा आपको सर, क्यों नहीं पढ़ाऊंगे बस इतना बता दो। मेन बात है कि इससे बहुत सारा बहुत सारा क्या एक भी क्वेश्चन नहीं स्टडी मटेरियल में।
एक क्वेश्चन जरूर आया था, हालांकि वो मेरे डिस्क्रिप्टिव में जाओगे ना न्यू Questions तो उसमें कवर्ड है, और वो उस क्वेश्चन में था रियल नॉमिनल, तो रियल नॉमिनल है पर एक्चुअल में एक आ, एक ही क्वेश्चन आ गया था, तो भाई एक क्वेश्चन के पीछे मैं पूरा समय क्यों खराब करूं। और मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि देखना नहीं है, डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो लेक्चर मिल जाएगा, पर अभी जो काम की चीज़ है वो करेंगे। रिवीजन का मतलब छोड़ो, आपको पता है। तो INTEREST RATE और इन्फ्लेशन रेट, हाँ अब समझना ध्यान से, फ्यूचर में क्या एक्सचेंज रेट होने वाला है वो दो चीज़ों पर डिपेंड करता है। INTEREST RATE भी एक फैक्टर है और इन्फ्लेशन रेट भी एक फैक्टर है। अगर INTEREST RATE एक फैक्टर है तो उसके जरिए हमको बात समझना है, और वो पढ़ेंगे हम INTEREST RATE PARITY theorem में। INTEREST RATE PARITY theorem में हम यही सीखने वाले हैं कि देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट की वजह से करेंसी, करेंसी का फ्यूचर में क्या रेट, क्या, अ, स्ट्रांग होने वाली है, वीक होने वाली, वो डिपेंड करता है INTEREST RATE में, और पक्का ये हम सीखेंगे। दूसरा क्या सीखना है, दूसरा हम ये सीखेंगे कि नहीं नहीं परचेसिंग पावर PARITY में क्या सीखेंगे, हम कहेंगे कि नहीं फ्यूचर में करेंसी स्ट्रांग होने वाली या वीक होने वाली वो डिपेंड करता है वहाँ के इन्फ्लेशन रेट पे। हमने कहा कैसे, वो पढ़ना है हमें परचेसिंग पावर PARITY में। ठीक है जी, दो चीजें। तो पहले बात किसकी करेंगे, INTEREST RATE। क्या लिखा है जरा देखते हैं। As per INTEREST RATE PARITY, exchange rate between two countries currency depends on interest rates. ठीक है भाई, INTEREST RATE पे डिपेंड करता है। Currency of a country having lower rate of interest will be stronger, ये इंपॉर्टेंट है। मतलब सर क्या कहना चाहते हैं, कहना यह है कि उस देश में जिस देश में रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा उस देश की करेंसी ज्यादा स्ट्रांग होगी, ये कहता है इंटरेस्ट। इस बात को कि जहां का रेट ऑफ इंटरेस्ट वहां की करेंसी, इस बात को सिद्ध कर सकते हो सर? बिल्कुल, देखते हैं। अब सुनो ना, और उन इसके पीछे क्या स्टोरी है, स्टोरी तो मैंने रेगुलर क्लास में डिस्कस किया है। मैं आ जाता हूँ कॉन्सेप्ट्स पे। एक्चुअल में वो है IRP equation, F S one plus R A one. ये सर क्या चीज़ है, अब सुनना ध्यान से, सुनना ध्यान से। स्पॉट रेट रुपीस पर डॉलर कितना दिखाई दे रहा है, पचास रुपए। ठीक, यूएस में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, आठ परसेंट। इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, बारह परसेंट। एक डॉलर किसके बराबर है, पचास रुपए। क्वेश्चन ये है कि जब हम यूएस में डॉलर जमा करेंगे तो एक डॉलर एक साल बाद कितना हो जाएगा सर, 1.08 डॉलर। भाई अभी एक डॉलर किसके बराबर है, पचास रुपए।
एक साल बाद यूएस में डॉलर जमा होगा तो डॉलर कितना हो जाएगा सर? ये डॉलर बन जाएगा डॉलर वन पॉइंट जीरो एट, और पचास रुपये कितना बन जाएगा सर? ये बन जाएगा पचास इंटू वन पॉइंट वन टू। तो सवाल है कि एक साल बाद एक डॉलर इज इक्वल टू कितना? तो सर पचास into one point one two divided by one point zero eight, वही तो मैं यहाँ करवाने वाला हूँ भाई। और जब आप कैलकुलेशन करोगे तो पता लगेगा कि एक डॉलर का रेट 51 हो गया, जबकि पहले कितना था 50, 50 से 51 हो गया। बताओ क्या डॉलर महँगा हो गया? यस। कौन सी करेंसी स्ट्रांग हो गई? डॉलर। क्यों डॉलर स्ट्रांग हो गया? क्योंकि वहां का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है। यही बातें हालांकि यहां मैं बहुत शॉर्ट में समझा रहा हूं, बहुत डिटेल में समझाया हूं रेगुलर क्लास में। जहां का रेट ऑफ इंटरेस्ट, और इसका ना फिर इक्वेशन बनाया गया। इक्वेशन डिराइव कैसे हुआ? इक्वेशन यहीं से डिराइव हुआ, F S one plus R A one plus R B. मतलब सर, मतलब सुनो, यहां आप एक चीज मिसिंग, फॉरवर्ड रेट निकालना कि फ्यूचर में रेट, मतलब मुझे 51.85 निकालना है। ऐसे लिखा रुपीस, स्पॉट रेट है, इसका मतलब स्पॉट रेट दिया हुआ है। अगर ये रुपीस है ना तो ऊपर ये रुपीस, दोनों जगह रुपीस है, तो यहाँ जो रेट आएगा ना वो रुपीस का ही आएगा, कसम खा लो। मतलब सर यहाँ डॉलर हुआ, अगर यहाँ डॉलर हुआ तो यहाँ भी डॉलर होगा भाई, यहाँ तो डॉलर होगा, तो यहाँ भी रेट किसका आएगा? डॉलर का आएगा ऊपर। ठीक है, थोड़ा सा मुश्किल है पर आपको अब यहाँ प्रॉब्लम है, फिर से बोल रहा हूँ, अगर डॉलर डॉलर है तो ऊपर डॉलर का रेट आएगा, अगर यहाँ रुपीज़ रुपीज़ है तो ऊपर रुपीज़ का रेट आएगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट। मैं क्या सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ? मैं ये सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये देखो ये एफ कैसे निकलता है, ठीक है, डेरिवेशन नहीं कर रहा हूँ। और यहाँ क्या सिद्ध हो गया कि जहाँ का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है, कहाँ का रेट? यूएस का, तो पक्का डॉलर महंगा होगा, ठीक है। और इसके पीछे बहुत सारी स्टोरी है, स्टोरी में मत जाना, अभी टाइम ही नहीं है आपके पास, ठीक है। सर एग्जाम में क्या पूछ सकता है? एग्जाम में एक तो ये आ सकता है, आर्बिट्रेज आ सकता है, वो तो आएगा ही, एक ये आ सकता है, एक चीज मिसिंग रहेगी, ये दे देगा, ये दे देगा, ये कहेगा ये निकालो, ये दे देगा, ये दे देगा, ये, ये निकालो, कुछ भी पूछ सकता है। ठीक है, यस। चलो क्वेश्चन भी अच्छा वाला मैंने उठाया, पढ़ते हैं। The following table show interest rate for United State dollars and FF और 7.05 FF पर डॉलर, मतलब FF पर डॉलर दिया है 7.05। Complete the missing entries. पहले 3 मंथ वाला देखते हैं। डॉलर का इंटरेस्ट रेट दिया 11.1, मतलब 11.5%, सीधा लिखो।
एक दिक्कत है कंपाउंडेड एनुअली शब्द लिखा, कंपाउंडेड एनुअली, तो तीन महीने का फैक्टर कैसे निकालते हैं, पावर वन बाई फोर, ये तो आपको पता होगा, ठीक है। आगे बढ़े, यस। उसके बाद एफ एफ का रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा है 19.5% कंपाउंडेड एनुअली, ठीक है। और फॉरवर्ड एफ एफ पर डॉलर ये निकालना है आपको, फॉरवर्ड मतलब फॉरवर्ड रेट निकालना और फॉरवर्ड डिस्काउंट पर एफ एफ निकालना है, ठीक है। सुनो मेरी बात ध्यान से, इक्वेशन क्या बोलती है sir? Equation F S is equal to one plus R A और one plus R B. F पता है क्या सर? एफ नहीं पता। स्पॉट रेट मालूम है? यस, सेवन पॉइंट जीरो फाइव। किसका रेट है ये? एफ एफ का। एफ एफ का रेट है ना, एफ एफ, एफ एफ का डॉलर का रेट है, पर यहाँ लिखा क्या है? यहाँ सर यहाँ एफ एफ लिखा है, तो ऊपर एफ एफ का रेट आएगा। और एफ एफ का रेट कितना है? 19.5 सर, मतलब 1.195 पावर वन बाई फोर, और यहाँ जाएगा 1.115 पावर वन बाई फोर। डिवाइड करके पावर वन बाई फोर कर देना, कोई दिक्कत नहीं कि एफ निकल सकता है बिल्कुल आराम से। ये वाला है, ठीक, 7.05 दिख रहा है आपको, थ्री बाई ट्वेल्व या वन बाई फोर एक ही बात है। थ्री बाई ट्वेल्व किया, डिवाइड करके थ्री बाई ट्वेल्व किया, और फिर आंसर तो निकालना आता है आपको, तो सेवन पॉइंट वन सेवन, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तो सर ये निकल गया है कि हमारा यस सेवन पॉइंट वन सेवन। अब मुझे बताओ और क्या मांग रहा, forward discount per franc per cent per year. F F में डिस्काउंट, सुनो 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 सुनो, पिक्चर में ट्विस्ट है। डिस्काउंट, डिस्काउंट प्रीमियम में डिस्काउंट निकालना आता था ना, या sir F minus S divided by S करते थे, forward rate minus spot rate divided by spot rate. पर रेट किसका दिया है? डॉलर का। अगर डॉलर में ही प्रीमियम या डिस्काउंट माँगता तो ये फॉर्मूला लगता। रेट दिया है डॉलर का, पर डिस्काउंट या प्रीमियम एफ एफ में मांग रहा है। अगर एफ एफ में मांग रहा है तो भाई फॉर्मूला उल्टा हो जाएगा, और उल्टा क्या, एफ की जगह क्या, S minus F divided by spot rate minus forward rate. Check कर लो, spot rate minus forward rate divided by forward rate into hundred, twelve by three क्यों किया होगा ये आपको six point six nine percent per M discount on F F. ठीक है, क्या Question अच्छा था? यस, अच्छा था नहीं सर, अच्छा है, चल रहा है अभी। अभी कहाँ तक का काम हुआ है? थ्री मंथ का। अब किसका है? सिक्स मंथ का। सिक्स मंथ में आपको ये रेट दिया है, ठीक है, ये दोनों मिसिंग है, पर ये दे दिया है। अगर डिस्काउंट दिया है तो डिस्काउंट का फॉर्मूला लगाएँगे, और हमें, हमें क्या है, हमें ये पता है क्या, हमें स्पॉट रेट पता है, ये क्या निकाला जा सकता है? यस, तो वही क्या है, क्योंकि डिस्काउंट दिया। चेक करो फॉरवर्ड रेट, डिस्काउंट दिया हुआ है सर, डिस्काउंट तो कितना दिया, 6.15% दिया ना सर डिस्काउंट, 6.3% दिया, पर छः महीने का कितना हुआ 3.15। और डिस्काउंट को लिखते कैसे है, डिस्काउंट को ऐसे लिखते हैं minus zero point zero three one five, और फॉर्मूला उल्टा लगेगा तो क्या ये निकल सकता है? यस, इक्वेशन आप मैथ सॉल्व कर लोगे तो आंसर कितना आ गया 7.28। यहाँ जाओ दूसरे में, अब क्या निकाल सकते हैं, अब हमें क्या पता लग गया सर, हमें ये पता लग गया, फॉरवर्ड रेट पता लग गया, तो अब क्या फॉरवर्ड रेट ये पता लग गया तो रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाल सकते हैं क्या? आराम से रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाल लेंगे, बहुत ज़्यादा मुश्किल है नहीं। ध्यान से देखना, एफ दिया है, एस दिया है, ये वाला रेट दिया, क्या ये वाला निकाला जा सकता है? यस, सॉल्व कर लोगे इसको तो आ जाएगा 19.69%। और मुझे नहीं लगता कि वन ईयर वाले में कोई दिक्कत होगी, वन ईयर वाला तो आप आसानी से निकाल लोगे। तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है जिसमें मिसिंग वैल्यू दिया होगा और कहेगा कि चलो कैलकुलेट करके बताओ। मे बी सबसे मुश्किल क्वेश्चन उठाया था हालांकि मैंने, ठीक है सर, थोड़ा आसान वाला ये वाला क्वेश्चन, ठीक, ये भी क्वेश्चन अच्छा है, एक बार रीड करें क्या? यस, लिखा your company has to make dollar one million payment, dollar one million payment करना है और कब करना है, हमें तीन महीने के अंदर अंदर करना है, ठीक है। पर समस्या यह है कि भैया जो पेमेंट हमें तीन महीने करना है वो डॉलर्स आज ही है हमारे पास, अभी अवेलेबल है, चाहो तो अभी पेमेंट कर दे, पर पेमेंट तो तीन महीने बाद करना है, ठीक है। तो क्या करें इसको सर, इन्वेस्ट कीजिए ना, यस, और कितने मंथ के लिए, थ्री मंथ्स के लिए आप इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। अब डॉलर है और आप कहाँ के रहने वाले हो, ऐसा तो कुछ दिया नहीं है, कोई बात। अगर आप यूएस में जमा करोगे तो आठ परसेंट मिलेगा, और अगर आप पाउंड में जमा करोगे तो दस परसेंट मिलेगा। यूएस में जमा करोगे तो आठ परसेंट, पर पाउंड में यार फिर उसको पाउंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा ना, हाँ ना, यही तो दिक्कत है। पहले पाउंड में कन्वर्ट करेंगे, फिर उसको इन्वेस्ट करेंगे, फिर विथ इंटरेस्ट पाउंड का हमारे पास आएगा और फिर उसको हमें डॉलर में कन्वर्ट, फिर देखना पड़ेगा कि फ़ायदा है कि नहीं है। सवाल बस इतना है कि जो दस लाख डॉलर हम जमा कर रहे हैं, जो वन मिलियन डॉलर्स हम हमारे पास है, उसको हम इन्वेस्ट करें तो तीन महीने बाद भाई ज़्यादा आना चाहिए, चाहे आप यूके में इन्वेस्ट करो चाहे आप यूएस में इन्वेस्ट करो। रेट ऑफ इंटरेस्ट को देखो ध्यान से तो मुझे ऐसा लग रहा है पाउंड में यूके में इन्वेस्ट कर देना चाहिए, दस परसेंट मिल रहा भाई, जबकि हमारे यहाँ इन्वेस्ट यूएस में इन्वेस्ट करोगे तो आठ ही परसेंट मिल रहा है, अगर सिर्फ रेट ऑफ इंटरेस्ट को देखूं तो। लेकिन और भी चीज़ है ना, यहाँ रिस्क नहीं है, यहाँ रिस्क है ना, यहाँ पता नहीं रेट क्या होगा, ये भी तो एक चीज़ है। रेट है अभी 1.80, तीन महीने बाद हो जाएगा 1.78।
बताइए कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए। चलो देखें, सबसे पहले हम यूएस में इन्वेस्ट करते हैं। अगर यूएस में इन्वेस्ट करोगे तीन महीने के लिए आठ परसेंट के हिसाब से, तो तीन महीने का फैक्टर निकाला तो दस लाख बीस हज़ार डॉलर मिलेगा। लगाया था दस लाख तो बीस हज़ार डॉलर का फ़ायदा हो जाएगा अगर आप यूएस में इन्वेस्ट करते हो तो। और अगर आप यूके में इन्वेस्ट करते हो तो सबसे पहले इसको पाउंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा स्पॉट रेट पे, इतना पाउंड्स आ जाएगा। इस पाउंड्स को इन्वेस्ट करेंगे दस परसेंट पे तो इतना पाउंड्स मिलेगा with interest after three months. फिर उसको कन्वर्ट करेंगे डॉलर में, तो इतना डॉलर मिलेगा। और दस लाख हमने लगाया था तो डॉलर तेरह हज़ार छः सौ बारह की कमाई है और यहाँ डॉलर बीस हज़ार की कमाई है। बोलो कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए? सर यहाँ invest in US is better. पहला पॉइंट खत्म हुआ। Second, assuming that interest rate, interest rate, spot rate remains as above, what forward rate would yield an equilibrium situation? Sir क्या बोल रहा था ये? वो बोल रहा था भैया यूएस और यूके में रेट ऑफ इंटरेस्ट चलो अलग अलग, एक जगह दस परसेंट एक जगह आठ परसेंट, ठीक है, जैसा ओरिजिनल क्वेश्चन में था वैसा, ठीक है। बोले फॉरवर्ड रेट जो है ना कहाँ गया वन पॉइंट सेवन एट, बोले ये इसको छोड़ दो बस। बोले एक जगह आप यूएस में इन्वेस्ट करने से फायदा हो रहा था, यूके में इन्वेस्ट में करने से उतना, बोले आप यूके में इन्वेस्ट करो चाहे यूएस में इन्वेस्ट करो तो दोनों में इक्वल आना चाहिए। क्या फॉरवर्ड रेट से मल्टीप्लाई करे? देखो ना यहाँ फॉरवर्ड रेट से तो मल्टीप्लाई किया है, बोले ये क्या फॉरवर्ड रेट से मल्टीप्लाई करे कि यहाँ जो आंसर है वो दस लाख बीस हजार ही आ जाए। तो फिर आप कहीं भी यहाँ इन्वेस्ट करो चाहे यहाँ इन्वेस्ट करो, आंसर इक्वल आना चाहिए। वो ये पूछ रहा फॉरवर्ड रेट, मतलब बाकी सारी चीजें एज इट इज। क्या काम कर सकते हैं? यस, दो तरीके से काम है, अल्टरनेटिव है, मैं इसकी बात कर रहा हूँ। यूएस में इन्वेस्ट करते हो तो इतना दस लाख बीस हज़ार, और यूके में इन्वेस्ट करते हो तो पहले उसको पाउंड में कन्वर्ट करेंगे, फिर उसको इन्वेस्टमेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट है और जो भी आएगा उसको मल्टीप्लाई किससे करेंगे? फॉरवर्ड रेट से। तो आंसर क्या आ गया? वन पॉइंट सेवन नाइन, ठीक। लेकिन इसकी जगह हम आईआरपी यूज करें तो भी आंसर उतना ही आएगा। F divided by S one plus R A one plus R B, इसको सॉल्व करोगे तो आंसर कितना जाएगा? वन पॉइंट सेवन नाइन। वो पूछ क्या रहा था? वो फॉरवर्ड रेट पूछ रहा था। फॉरवर्ड रेट तो सिंपल है, फॉरवर्ड रेट हम आईआरपी से कर सकते हैं, ये वो ये आईआरपी है और कुछ नहीं है, ठीक है, ठीक है सर। आगे क्या मांग रहा है? पॉइंट नंबर टू हो गया क्या? यस।
एज्यूमिंग that US का interest rate, spot rate, forward rate remains as in the original question. बोले सब कुछ सेम रहेगा, बस क्या है जो यूके का रेट है ना, यूके का वो कितना परसेंट था, टेन परसेंट, मतलब ये टेन परसेंट की जगह फोर्टीन परसेंट हो जाए तो बताओ कहाँ इन्वेस्ट करेंगे। टाइम पास है ये तो। चलो देखें, यूएस में तो यार बीस हज़ार की कमाई है, आपने पहले कन्वर्ट किया, फिर फोर्टीन परसेंट के हिसाब से इन्वेस्ट किया और फिर उसको कन्वर्ट किया, तो सर हम यूके में इन्वेस्ट करेंगे। अगला क्या पूछ रहा है, लास्ट, और लास्ट वाला बोले ओरिजिनल क्वेश्चन में जो था वो था, बताइए रेट, और रेट किसका बताइए, डॉलर का बताइए कि डिपॉजिट रेट क्या होना चाहिए with the original stated spot forward rate and the dollar. Dollar का डिपॉजिट रेट सेम रहेगा, बोले यूके का यहाँ फोर्टीन परसेंट भी मत रखो, बोलो क्या रखे रेट ऑफ इंटरेस्ट की दोनों का इक्वल आ जाए। ठीक है सर, चलते लास्ट दो अल्टरनेटिव ये पूछ रहा है ये, बाकी सब इक्वल, आंसर आया ट्वेल्व पॉइंट फाइव। भाई इतना करने की अपेक्षा आईआरपी लगाओ, खत्म करो ना यार, ये पता है, ये पता है और ये भी पता है, ये निकालना तो ये निकाला तो उतना ही आएगा, तो इस अल्टरनेटिव की अपेक्षा ये करोगे तो ज़्यादा अच्छा। ठीक है, तो ये अच्छा क्वेश्चन था ये भी। अब काम की बात, हमने जो पढ़ा था ना, क्या पढ़ रहे हैं हम लोग, INTEREST RATE PARITY, उसी से रिलेटेड है कवर्ड INTEREST ARBITRAGE। इससे क्वेश्चन आते हैं तो बहुत सावधानी से करना और ठीक से करना, गड़बड़ हो सकता है। Covered INTEREST ARBITRAGE, covered INTEREST ARBITRAGE का क्या कहना है? कवर्ड INTEREST ARBITRAGE का ये कहना है साहब कि जो बैंक वाला हम निकाले आईआरपी के हिसाब से आर्बिट्रेज, फॉरवर्ड रेट, आईआरपी के हिसाब से फॉरवर्ड रेट, और वो आया एक डॉलर इज इक्वल टू सत्तर, किसके हिसाब से? आईआरपी के हिसाब से। पर ये तो हमने निकाला ना, हमें बैंक में तो देखना चलेगा पड़ेगा कि बैंक में क्या चल रहा है फॉरवर्ड रेट। और जब हम बैंक गए और वहाँ पता लगा फॉरवर्ड रेट 1.72 है, सॉरी एक dollar is equal to seven two है। हमने अपने आईआरपी को यूज करके कितना निकाला, सत्तर रुपए, जबकि एक्चुअल में फॉरवर्ड रेट कितना है, 72। तो आईआरपी ये बोलता है कि भाई इस कंडीशन में आर्बिट्रेज कर लोगे आप, इस तरह से आर्बिट्रेज होगा कि ये सत्तर का सत्तर ही रहेगा, ना इससे कम होगा ना इससे ज्यादा। आईआरपी क्या कहना चाहता है? आईआरपी ये कहना चाहता है साहब कि ये जो रेट निकाला जाता है आईआरपी के हिसाब से, फ्यूचर में जब बैंक वाले के पास जाओगे पूछोगे कि क्या चल रहा है फॉरवर्ड रेट, तो बैंक वाला यही बताएगा। अगर इसके अतिरिक्त कोई और रेट बैंक वाला बताएगा, अगर एक्चुअल फॉरवर्ड रेट कुछ और ही होगा, तो फिर ARBITRAGE होने की पॉसिबिलिटी है। और उस ARBITRAGE का नाम है covered interest arbitrage. Sir covered का मतलब कि हम कहीं और से कवर करते, वो हम, अ, उसके थ्रू ARBITRAGE प्रोसेस के थ्रू समझ लेंगे। ठीक है सर, एक बार देखिए कि क्या लिखा हुआ है। Yes, as per IRP forward rate should be on the basis of interest rate, but actual forward rate may be differ from theoretical forward rate. That is forward, forward rate calculated as per IRP. In this situation, there is a possibility of covered interest arbitrage. IRP equation, अब वो एग्जाम्पल से यहाँ समझाया गया, सुनना ध्यान से कैसे निकलेगा, इस एग्जाम्पल को अच्छे से करना। स्पॉट रेट दिया है रुपीस पर डॉलर, ठीक है, एक डॉलर साठ का। ये फॉरवर्ड रेट दिया और ये कौन सा, ये एक्चुअल वाला, एक्चुअल जो बैंक वाला बता रहा है, बैंक वाले ने बताया। INTEREST RATE इंडिया का और यूएस का दिया है। Calculate arbitrage gain if you can borrow rupees sixty lakhs. आप साठ लाख रुपए बोरो कर सकते हो या एक लाख डॉलर बोरो कर सकते हो। तो सर हम फॉरवर्ड रेट निकाल के देखिए क्या, बेटे फॉरवर्ड रेट निकाल के नहीं देखेंगे, आईआरपी इक्वेशन हमको पता है, इसके थ्रू हम ये F divided by S is equal to होना चाहिए one plus R A one plus R B. ये तो मैंने समझाया हूँ आपको, आप अच्छे से देखोगे रेगुलर क्लास तो समझ में आएगी। ये इक्वेशन में अगर मैं ये, ये, ये सब चीज लिख दूँ तो ये इक्वल होना चाहिए, ठीक। अगर ये इक्वल नहीं है तो ARBITRAGE है। पहले लिख कर देखते हैं। एफ दिया है क्या एक्चुअल वाला, यस 61.5। एस दिया है क्या, यस कितना 60। यहाँ ऊपर क्योंकि ये रुपीस लिखा है तो ऊपर रुपीस का रेट नीचे। जब इसको इससे डिवाइड किया तो 1.025 आया। सर इसका मतलब क्या है, ये जो लिखे इसका मतलब क्या है, एक डॉलर साठ का है, एक डॉलर सिक्सटी वन पॉइंट फाइव का, मतलब सर डॉलर बढ़ रहा है। इट मीन्स इसको बोलते हैं कि यार डॉलर प्रीमियम पर है। हाँ सर डॉलर प्रीमियम पे है, तो साहब डॉलर में इन्वेस्ट करना चाहिए। ये वाला फैक्टर बोलता है डॉलर ज्यादा है, डॉलर महँगा है, डॉलर में इन्वेस्ट करो, डॉलर प्रीमियम पर, ठीक। और ये वाला फैक्टर क्या बोलता है, ये बोलता है INTEREST RATE डिफरेंस। ये यहाँ रेट किसका है, इंडिया में, और यहाँ रेट किसका है, यूएस का। तो ये बोलता है यार इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा है ना, तो इंडिया में इन्वेस्ट करो। अलग अलग। ये क्या बोलता है, डॉलर में इन्वेस्ट करो। ये क्या बोलता है, इंडिया में इन्वेस्ट करो, क्योंकि इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा है। सवाल बस यही खड़ा होता है कि हमें इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है।
एक फैक्टर प्रीमियम इन डॉलर्स और एक factor interest rate difference. India में रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा, इंडिया में इन्वेस्ट करो। तो इसमें किसका ज़्यादा जोर है, किसमें ज़्यादा ताकत है, ये ज़्यादा आ रहा कि ये ज़्यादा आ रहा? अगर ये ज़्यादा आ रहा तो invest in dollar is better, अगर ये ज़्यादा आ रहा तो invest in India is better. बस हमें कुछ भी नहीं करना है, हमें इन दोनों को देखना है और कंपेयर। अगर ये इक्वल आ जाता है, इक्वल आ जाता तो खेल खत्म, no arbitrage. This is covered interest arbitrage. हमें ये डिसाइड करना होता है कि इन्वेस्ट कहाँ करना है और बोरो कहाँ से करना है। बोरो आप रुपीस भी कर सकते हो, बोरो आप डॉलर भी कर सकते हो। हमें बस डिसाइड करना रुपीस बोरो करना कि डॉलर बोरो करना। Interest rate difference is more, क्या ये ज़्यादा है? यस। तो क्या हमें रुपीस में इन्वेस्ट करना चाहिए? यस। तो भाई रुपीस में इन्वेस्ट करना चाहिए मतलब डॉलर में बोरो करना चाहिए, ये डिसाइड हो गया। अब क्या होगा इसके आगे, अब प्रोसेस होगा। आज फाइनल क्या हुआ था, डॉलर बोरो करना चाहिए, तो हम बोरो करेंगे एक लाख डॉलर, कितने परसेंट रेट पे? Eight percent. एट परसेंट मालूम है कहाँ से आया? ये आठ परसेंट कर लिया। कितना चुकाना है? एक लाख आठ हजार एक साल बाद। अब जो डॉलर बोरो किया था उसको बेचो, किस रेट पे? स्पॉट रेट पे। तो बोलो कितना रुपया मिल जाएगा आपको? साठ लाख। और साठ लाख रुपए को इंडिया में इन्वेस्ट करो बारह परसेंट पे एक साल के लिए, कर दिया। क्या ये पक्का है आपको कि एक लाख आठ हजार डॉलर देना है? हाँ। क्या ये भी पक्का है एक साल बाद कि साठ लाख का बारह परसेंट आपको मिलने वाला है? यस। तो एक साल बाद क्या होगा? एक साल बाद साठ लाख इंटू वन पॉइंट हमें sixty seven lakh twenty thousand मिलेगा ही मिलेगा। और आज ही के दिन हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट भी बुक कर लेंगे, तो जो रुपया हमको मिलेगा उसको हम बेच देंगे और बदले में डॉलर ले आएंगे। ये डॉलर भी मिलना पक्का, ये आज ही पता है हमको कितना डॉलर मिलेगा हमें एक साल बाद। क्या ये रेट पक्का है? हाँ, फॉरवर्ड रेट है। क्या ये रेट ये मिलेगा पक्का है? हाँ, क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो ये पक्का पक्का हमको मिलेगा और ये पक्का पक्का हमारे पास से जाएगा और हम कितना कमा लेंगे? हम कमा लेंगे dollar one two six eight. This is covered interest arbitrage. हमें दिक्कत कहाँ होनी है? दिक्कत यहाँ होनी है। ये आएगा क्वेश्चन और कहेगा आर्बिट्रेज गेन निकालिए, आपके पास रुपया है या आपके पास, सबसे दिक्कत यही होनी है कि हमें इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है। अगर ये पता लगा लिया कि इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है तो ये भी पता लग जाएगा कि बोरो कौन सी करेंसी करना है। जब दोनों बात पता लग गई तो प्रोसेस तो हम कर ही लेंगे। ठीक है। कुछ टीचर्स ट्रायल एंड एरर बोलते हैं, भैया मत करना ट्रायल एंड एरर मेथड से, ठीक, नंबर नहीं मिलेगा। एक आध क्वेश्चन देखते बात समझ में आएगी।
क्या लिखा हुआ, गिवन द फॉलोइंग डेटा, एक dollar forty two point double zero one zero और six month forward rate dollar one is equal to forty two point eight zero two zero. ठीक है, इंटरेस्ट का रेट दिया है बारह परसेंट और आठ परसेंट, क्या आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी है? तो पहले I R P equation से काम करें। F by S one plus R A one forty two point, ये फॉरवर्ड रेट है, ये स्पॉट रेट, ये क्या बोल रहा है बस sir premium in dollar, premium in dollar, dollar का रेट दिया है ना, और ये क्या बोल रहा है, बोले इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है तो वहाँ इन्वेस्ट करो। अब देखते हैं कौन सा ज़्यादा दिख रहा sir, one point zero one nine zero one nine two, sir ये, ये ज़्यादा दिख रहा, तो इंडिया में इन्वेस्ट करो और डॉलर बोरो करो, खत्म। तो चलो देखते हैं क्या लिखा हुआ है। Since interest rate difference is more than premium in dollar, hence there is an arbitrage possibility in this situation. We should borrow from US and invest in India. It is assumed that borrowing amount is dollar one lakh. यहाँ बोला नहीं, यहाँ पता नहीं है कि कितना डॉलर बोरो करना है, तो वन लाख ले लिया। और क्या वन लाख से काम हो जाएगा? यस, एक लाख आठ परसेंट के हिसाब से ठीक है, एक लाख जो डॉलर आएगा उसको हम कन्वर्ट करेंगे तो फोर्टी टू लैक्स मिलेगा, उसको हम बारह परसेंट के हिसाब से इन्वेस्ट कर देंगे छः महीने के लिए। छः महीने बाद इतना पैसा मिलेगा, उसको हम फॉरवर्ड रेट से कन्वर्ट कर देंगे और एक लाख चार हज़ार देना है तो एक सौ सोलह sorry sixteen point three one dollar का प्रॉफिट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है ये, ये क्वेश्चन तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपके प्रैक्टिस आई सी ए आई के स्टडी मटेरियल में भी है, कोशिश करो एक बार। चलो देखते हैं, ध्यान से करना। Given the following information, exchange rate Canadian dollar per DM और कैनेडियन डॉलर पर डीएम, तो सर इसका मतलब है कैनेडियन डॉलर ऊपर आएगा zero point six seven zero, forward rate zero point six six five, मतलब सर प्रीमियम इन डीएम है ना, हाँ डीएम का रेट है ना। ऊपर कैनेडियन डॉलर का रेट कितना परसेंट है, सात परसेंट नहीं नौ परसेंट, तो तीन महीने का देख लेते हैं, one point zero two two five, One point zero one seven five. Interest rate difference तो point six seven divided point six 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 five, तो सर ये आ गया one point double zero seven five one one nine ले लेता हूँ, और यहाँ one point zero two two five divided one point zero one seven five, one point double zero four nine one. क्या करें सर, इस बार इधर इन्वेस्ट करते हैं। सर किस में? सर डीएम में इन्वेस्ट करते हैं और डॉलर बोरो करते हैं, खत्म, सिंपल है यार। तो चलो वही किया इन्होंने। Since premium in DM is more than interest rate difference, hence borrow in dollar मतलब कैनेडियन डॉलर और इन्वेस्ट इन डीएम। और बोरोइंग अमाउंट क्या ले लिया, कैनेडियन डॉलर वन लाख। इसी से काम करेंगे। सॉरी यहाँ दिया, हाँ दिया। आज क्या करोगे, बोरो करोगे डॉलर वन लाख नाइन परसेंट के हिसाब से तीन महीने के, और जब डिवाइड किया तो ये डीएम आ गया, और इस डीएम को इन्वेस्ट करना सात परसेंट के हिसाब से कर दिया, तो इतना डीएम आया, डीएम को कन्वर्ट किया तो इतना कैनेडियन डॉलर आ गया, जबकि हमें देना है इतना, तो 265 कैनेडियन डॉलर हमारे पास बचा। मैं बहुत स्पीड से ये करवा दिया, क्यों करवा रहा हूँ, करवा दिया ये, क्योंकि मुझे कैलकुलेशन आप समझ लो, मेन कॉन्सेप्ट की बात तो मैं आपको समझा चुका हूँ, ठीक है जी। चलो जी, कवर्ड INTEREST ARBITRAGE हमारा खत्म हुआ। अब बात करते हैं purchasing power parity. Purchasing power parity है क्या साहब? ये बोलता है जहाँ इन्फ्लेशन रेट कम होगा वहाँ की करेंसी ज़्यादा स्ट्रांग होगी, ठीक है, जैसे INTEREST RATE। दूसरा इनका ये कहना है कि जहाँ गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड ज़्यादा रहेगी, गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड ज़्यादा रहेगी जिस देश में, वहाँ की करेंसी की डिमांड ज़्यादा रहेगी, और जहाँ की करेंसी की डिमांड ज़्यादा रहेगी वहाँ की करेंसी स्ट्रांग होगी। वाह। और इस, वहाँ करे गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड क्यों ज़्यादा रहेगी? क्योंकि वहाँ सस्ता होगा, इन्फ्लेशन कम है। घुमा फिरा कर एक ही बात बोला, जरा देखते क्या बोला। As per purchasing power there are two theorem, absolute form और expectation form of our relative form of purchase. देखते थियोरेटिकल है। As per purchasing power parity, exchange rate of two country currency depends on demand of goods and services of their country. It means demand of goods, demand of goods create demand of currency and currency will become strong in future. ठीक है, एग्जाम्पल के थ्रू समझाया कि मान लो एक पेन का प्राइस दस डॉलर है कहाँ, यूएस में, और उसी पेन का प्राइस पाँच सौ रुपये है इंडिया में। तो परचेसिंग पावर PARITY के हिसाब से दस डॉलर पाँच सौ रुपये का हो गया, या एक डॉलर कितने का होना चाहिए, पचास रुपये का होना चाहिए परचेसिंग पावर PARITY के हिसाब से।
If actual exchange rate एक डॉलर पचास के अलावा कुछ और होता है तो there is a possibility of arbitrage. Suppose actual exchange rate एक डॉलर इज इक्वल टू चालीस का हो जाता है, तो इस सिचुएशन में हम दस डॉलर खरीदेंगे चार सौ का और दस डॉलर का पेन लेके आ जाएगा और उसे बेचेंगे पाँच सौ रुपए का, तो क्या हमें चार सौ रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा? यस। और पेन की डिमांड बढ़ जाएगी, उसकी वजह से क्योंकि वो सस्ते में बिक रहा तो डॉलर की डिमांड बढ़ जाएगी, और डॉलर की डिमांड बढ़ जाएगी तो कि डॉलर महँगा हो जाएगा, और जो अभी चालीस रुपए का बिक रहा है डॉलर वो कुछ समय बाद डॉलर पचास का हो जाएगा। अगर थ्योरी आएगा परचेसिंग पावर parity पर तो प्लीज़ लिख देना, एग्जाम्पल के साथ लिख देना, ठीक है। So exchange rate depend demands of goods and services. Expectation form of purchasing power parity क्या बोलता है? ये भी वही बोलता है कि जहाँ का इन्फ्लेशन जो है कम होगा, लोअर, वो करेंसी ज़्यादा स्ट्रांग होगी। सपोज एक पेन इंडिया में कितने का है? पाँच सौ का। प्राइस ऑफ सच पेन दस डॉलर का, तो एक डॉलर कितने का हो गया? पचास रुपए का, कोई दिक्कत नहीं। अगर इन्फ्लेशन रेट इंडिया में कितना है दस परसेंट और यूएस में कितना है आठ परसेंट, तो पेन पाँच सौ पचास का हो जाएगा एक साल बाद, और यूएस में ten point eight zero dollar का हो जाएगा, तो ten point eight zero dollar किसके बराबर हो जाएगा? पाँच सौ पचास। तो एक डॉलर किसके बराबर हो गया? Fifty point nine two. और पहले एक डॉलर कितने का था? पहले एक डॉलर था पचास का, तो क्या डॉलर का रेट बढ़ गया? यस। क्यों? क्योंकि वहाँ इन्फ्लेशन क्या है? कम है। ठीक है सर, और उसी को इक्वेशन के थ्रू वो बनाया गया। इक्वेशन ये बन गई, एफ की जगह बस एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट लिखना, बाकी और कुछ नहीं इक्वेशन में, ठीक है। ये है पचास, कौन सा रेट है ये? स्पॉट रेट, दस परसेंट इन्फ्लेशन का रेट, ये यूएस, एक साल और दो साल का एक्सचेंज रेट निकालना, तो एक साल का निकल जाएगा। ये पता है, याद रखना, यहाँ रुपीस है तो ऊपर रुपीस का इन्फ्लेशन जैसा आईआरपी में कर रहे थे, काम किया फिफ्टी पॉइंट नाइन। दो साल बाद का पूछ रहा है तो फर्स्ट वाले को इसको हमने यहाँ स्पॉट ले लिया, ठीक, और आंसर आ जाएगा फिफ्टी वन पॉइंट एट। बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, और परचेसिंग पावर parity उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना interest rate parity. एक क्वेश्चन है वो कर लेते हैं, खत्म करते हैं। The rate of inflation in US तीन परसेंट और इंडिया में कितना है? साढ़े छः परसेंट। स्पॉट रेट पता है क्या? यस। तो आपको निकालना है वन ईयर फॉरवर्ड रेट और क्या निकालना है? थ्री ईयर फॉरवर्ड रेट। चलो, तो हमें स्पॉट रेट पता है, हमें ये पता है इंडिया का रेट, हमें मालूम है यूएस का रेट, तो क्या एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट निकल सकता है एक साल बाद का? यस, forty four point eight seven.
ऐसे ही इस बार मैंने ये जो स्पॉट रेट है ना उसी को यहाँ लिखा है, और तीन साल बाद का रेट पूछ रहा था, तो पावर थ्री पावर थ्री हो गया, तो आंसर आ जाएगा। डिवाइड करके पावर थ्री कर देना तो एस थ्री का आंसर निकल सकता है forty seven point nine eight. Three month forward rate, अच्छा इसमें एफ आर बी पूछ लिया था, थ्री, थ्री मंथ के थ्री ईयर, थ्री मंथ, ये थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट, वो दूसरा वाला पार्ट था, ये गलती से डल गया, I R P आपको आता बस। और कुछ है क्या? और कुछ नहीं। तो ये वाला पॉइंट खत्म हुआ। Exchange rate, international Fisher effect मैं नहीं करवा रहा हूँ, नहीं आता। तो परचेसिंग पावर parity और I R P, I R P ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इक्वेशन आपको याद रखना, और इसमें भी कवर्ड INTEREST ARBITRAGE आ जाता है, तो प्लीज़ करना, ठीक है जी। चलो अब नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। चलो जी, तीन पार्ट हो चुके हैं, पार्ट नंबर फोर। अब जितने भी पार्ट्स हैं सब इंपॉर्टेंट, पहले भी इंपॉर्टेंट था, अब ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अब आठ आठ नंबर के Questions आएंगे। देखते क्या हम बात कर रहे हैं फॉरेन CURRENCY EXPOSURES। Exposures का मतलब क्या होता था? रिस्क, ठीक है। फॉरेन CURRENCY EXPOSURE का मतलब है कि किस किस टाइप का रिस्क हो सकता है और उस रिस्क से बचने के लिए हमें काम क्या करना होगा। तो तीन, तीन टाइप के CURRENCY EXPOSURE बताया गया था, ट्रांजैक्शन एक्सपोजर, ट्रांसलेशन एक्सपोजर, और ट्रांसलेशन एक्सपोजर को ही अकाउंटिंग एक्सपोजर बोलते हैं। इसके अलावा Economic Exposure और उसी को बोलते हैं ऑपरेटिंग एक्सपोजर। इससे प्रैक्टिकल Question नहीं है, सिर्फ थ्योरी है, इससे कोई प्रैक्टिकल Question है नहीं, और क्यों नहीं है वो बाद में समझ में आ जाएगा आपको। इससे एक ही प्रैक्टिकल Question है जो बहुत बड़ा Question लास्ट में करेंगे, लास्ट में। तो सर जितने भी है वो किससे रिलेटेड है? ट्रांजैक्शन एक्सपोजर से। क्या होता था ट्रांजैक्शन एक्सपोजर? एक्सपोजर का मतलब रिस्क। इसका मतलब होता था साहब कि आप, आप फॉरेन करेंसी के, फॉरेन कंट्री के साथ कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हो, ठीक है, और जो करेंसी पेबल है या रिसीवेबल है वो हमारी वाली करेंसी नहीं है, फॉरेन करेंसी या तो हमें देना है या फॉरेन करेंसी हमें मिलने वाली है। तो डर, क्योंकि उस फॉरेन करेंसी को हमें रुपीस में कन्वर्ट करना पड़ेगा। रुपीस मतलब फॉरेन करेंसी पेबल है तो उस करेंसी को खरीदने के लिए कितना रुपया लगेगा हमको नहीं मालूम। फॉरेन करेंसी रिसीवेबल है तो जब वो फॉरेन करेंसी आएगी हमारे पास तो उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा रुपीस में, हमको नहीं मालूम कि किस रेट पे कन्वर्ट हो जाएगा। ये है रिस्क, ये है ट्रांजैक्शन। आपने फॉरेन करेंसी कंट्री के साथ ट्रांजैक्शन किया है और ट्रांजैक्शन कौन सी, क्या कौन सी currency payable, foreign currency payable या रिसीवेबल है, तो ऐसा जो रिस्क है उसको बोलते हैं transaction exposure. Simple. Sir translation exposure या अकाउंटिंग एक्सपोजर क्या होता है ये समझाइए। मैंने समझाया था आपको कि मान लो हमारी कोई फॉरेन सब्सिडरी है या फॉरेन ब्रांच है, ठीक है। अब उस फॉरेन ब्रांच या फॉरेन फॉरेन ब्रांच पढ़ा होगा ना, फॉरेन ब्रांच, हाँ सर, उसका हमें कभी ना कभी अकाउंटिंग करना होता है, कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनानी होती है। और हमारा हेड ऑफिस है यहाँ इंडिया में और ब्रांच कहाँ है, फॉरेन में, यूएस में, तो उस डॉलर को हमें रुपीस में कन्वर्ट करना होता है। यस, पिछले साल रेट कुछ और रहे होंगे, इस साल कुछ रेट कुछ और रहे होंगे, तो क्या हमारी बैलेंस शीट में इफेक्ट आ सकता है? यस। और बैलेंस शीट में इफेक्ट हमारे एसेट्स में की वैल्यू में कुछ इफेक्ट आ सकता है? हाँ जी। और उस एसेट्स की वैल्यू में इफेक्ट आने सिर्फ किस वजह से? करेंसी में फ्लक्चुएशन होने की वजह से आ सकता है, आ सकता है। तो क्या जब इंट्रिंसिक वैल्यू निकाला जाएगा शेयर का, intrinsic value assets minus outside liability, जब इंट्रिंसिक वैल्यू निकाला जाएगा तो क्या उस वैल्यू पे कोई फर्क पड़ेगा? पड़ सकता है। तो उससे क्या शेयर होल्डर के शेयर की वैल्यू या शेयर होल्डर की वेल्थ डिस्ट्रॉय हो सकती है? या हो सकती है। This is accounting exposure. हालांकि इतनी सब सारी कहानी बता दिया, ये नोशनल है, इससे बचा जा सकता है कि कैसे बचोगे भाई? It means इसको हैज नहीं किया जा सकता। This is accounting exposure. तीसरा क्या है? Economic exposure. ये तो मैं उस समय डिस्कस करूंगा जब मैं Economic Exposure की बात करूंगा। सबसे पहले बात करें हम ट्रांजैक्शन एक्सपोजर। इसको आप डायरेक्ट एक्सपोजर भी बोलते हैं। ये रिस्क कौन फेस करता है? ऐसी हैविंग फॉरेन करेंसी पेबल या रिसीवेबल है, ऐसी फर्म जिसको फॉरेन करेंसी पे करना है या रिसीव करना है, ठीक है। वही इंपोर्ट एक्सपोर्ट का एग्जाम्पल दे सकते हैं क्योंकि हमें पता नहीं है कि कितना हमें पे करना है, और ट्रांजैक्शन एक्सपोजर को हैज किया जा सकता है और हैज करने की बहुत सारी टेक्निक्स हैं। दूसरा है ट्रांसलेशन एक्सपोजर। ये किस टाइप का एक्सपोजर है? नोशनल। और फिर मान लो कोई फॉरेन ब्रांच या फॉरेन सब्सिडरी है, ऐसी ही फर्म जिसकी फॉरेन में ब्रांच या फॉरेन में सब्सिडरी है वही इसको फेस करती है, ठीक है। और जब आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हो, ठीक है, तो फॉरेन सब्सिडरी को भी आप ट्रांसलेट करते हो किसमें? होम करेंसी में। और एक्सचेंज रेट से क्या वैल्यू ऑफ फॉरेन सब्सिडरी की एसेट्स की सब्सिडरी की एसेट्स में चेंज हो सकता है? यस। क्यों? इस वजह से इंट्रिंसिक वैल्यू भी इफेक्ट हो सकता है और इसको ज़रूरत भी नहीं है हैच करने की और हैच कर भी नहीं सकते।
इससे Question है ही नहीं है, हो ही नहीं सकता। तो जो Question है वो किससे? Transaction exposure. तो एक था ट्रांजैक्शन एक्सपोजर, एक था ट्रांसलेशन एक्सपोजर और एक पढ़ रहा है this is operating exposure या Economic Exposure. Sir Economic Exposure क्या है? बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। एग्जाम्पल्स की बात करें तो कि यार एक आम आदमी जिसको फॉरेन करेंसी पे भी नहीं करना है, रिसीव भी नहीं करना है, फॉरेन करेंसी ना तो पेबल है ना तो रिसीवेबल है, ठीक है, क्या वो भी चिंतित है? ना तो उसकी फॉरेन में कोई ब्रांच है, तो ट्रांजैक्शन एक्सपोजर हो नहीं सकता, ट्रांसलेशन एक्सपोजर हो नहीं सकता, फॉरेन में कोई ब्रांच नहीं है, फॉरेन में कोई करेंसी पेएबल भी नहीं है, रिसीवेबल भी नहीं है, तो भी एक आम आदमी से पूछिए कि डॉलर का रेट बढ़ गया भैया, सौ रुपए होने वाला, क्या आपको कोई दिक्कत है? वो कहेगा हाँ दिक्कत है, हम बर्बाद हो जाएगी, पता नहीं कैसे। क्या फर्क पड़ेगा? पड़ेगा, क्योंकि अगर पेट्रोल आप इंपोर्ट करते हो, डॉलर के रेट बढ़ने से पेट्रोल का रेट बढ़ सकता है। जो भी चीजें इंपोर्ट करते हैं, आप नहीं कर रहे हो, मैं नहीं कर रहा हूं, पर जो भी इंपोर्ट कर रहा है वो मुझे महंगे में बेचेगा ना भाई, मुझे भी तो इफेक्ट। This is Economic Exposure, ठीक है। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल है, देख लेते हैं। This is indirect exposure. कौन फेस करता है? सारी फर्म, चाहे फॉरेन करेंसी पेबल या रिसीवेबल हो चाहे ना हो। सपोज एग्जाम्पल लिया हूं, मिस्टर राम एक्सपोर्ट करता है गुड्स, किसको? यूएसए को एक्सपोर्ट करता है, तो वहां से मिलना चाहिए, क्या मिलना चाहिए? डॉलर। पर जब मैंने एक्सपोर्ट किया ना तो मैंने कहा भाई सुनो, तीन महीने बाद दो पेमेंट, कोई दिक्कत की बात नहीं, पर मुझे डॉलर नहीं चाहिए, मुझे रुपया में, रुपया चाहिए, रुपया। मतलब मैंने इनवॉइसिंग किसमें किया? रुपीस में। क्या कोई ट्रांजैक्शन एक्सपोजर है? क्या फॉरेन कंट्री से मेरा ट्रांजैक्शन हो रहा है? हाँ। पर क्या फॉरेन करेंसी रिसीवेबल है? नहीं, इंडियन करेंसी ही रिसीवेबल है, तो क्या ये ट्रांजैक्शन एक्सपोजर हो ही नहीं सकता? ठीक है। इनवॉइस अमाउंट कितना है? साठ लाख, तो वही ट्रांजैक्शन एक्सपोजर तो नहीं है। और दस हजार यूनिट कितने के हिसाब से? छह सौ के पर यूनिट के हिसाब से, ठीक है, ये भी कोई दिक्कत नहीं। साठ लाख रुपए हमें मिलने वाला, कोई टेंशन ही नहीं। आज मिले तो साठ लाख, तीन महीने बाद मिले तो साठ लाख रुपया। In this situation transaction exposure, in this situation transaction exposure hedged, ठीक है, हैज हो गया। ट्रांजैक्शन एक्सपोजर हैज नहीं करना, हैज हो चुका था, ट्रांजैक्शन एक्सपोजर था ही नहीं, और रहा भी होगा कि यार डॉलर मिलने वाला है तो कोई बात नहीं, ये हैज हो चुका है because invoicing in Indian rupees, ठीक। बट अब इंपॉर्टेंट है, but there is a possibility of Economic Exposure.
अब Economic Exposure की कैसे पॉसिबिलिटी, जरा सोच के देखना। एक डॉलर का रेट कितना हो गया, अभी कितना है साठ, इसका मतलब यूएस पार्टी को एक लाख डॉलर देना पड़ेगा। यूएस वाली पार्टी उसको रुपया खरीदना पड़ेगा। रुपया खरीदने के लिए बैंक वाले को एक लाख डॉलर देगा, बदले में रुपया आएगा और वो रुपया इंडियन कंपनी को दे देगा। ठीक है, इंडियन कंपनी को तो रुपया मिल रहा ना सर, इंडियन कंपनी को कोई टेंशन थोड़ी ना है। अब आगे बढ़ते हैं, और भाई साहब अभी इसको कितना एक लाख डॉलर खर्च हो रहा है, किसका खर्च हो रहा है, यूएस के पार्टी का। ठीक है, बट अगर एक्सचेंज रेट एक डॉलर पचास हो गया, साठ की जगह कितना हो गया पचास, तो भाई साठ लाख रुपए खरीदने के लिए अब उसको एक लाख बीस हजार डॉलर खर्च करने पड़ेंगे। बोलो रिस्क है कि नहीं? है ना सर, पर आपको नहीं है, यूएस पार्टी को है। यूएस पार्टी पहले एक लाख डॉलर खर्च कर रही थी, अब एक लाख बीस हजार, तो उसका है ट्रांजैक्शन एक्सपोजर। लेकिन बेटे क्या इंडियन फर्म को भी टेंशन है? हाँ। It means जो मिस्टर ए है, जो यूएस का फर्म है, उसका गुड्स बीस हजार डॉलर से क्या बढ़ गया? हाँ बोलो। हाँ सर। परसेंटेज में कितना? ट्वेंटी परसेंट से वो जो हमसे खरीद रहा था ना, उसका कॉस्ट ट्वेंटी परसेंट से बढ़ गया। अगर बढ़ गया तो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है वन पॉइंट फाइव। इसका मतलब डिमांड ऑफ गुड्स क्या होगा? डिक्रीज होगा। भाई चीज़ें महँगी होगी तो मैं ज़्यादा डिमांड नहीं करूंगा ना यार। ठीक, मैं यूएस का हूँ, मैंने कहा यार नहीं खरीदना अब इतना, भाई इतना पैसा है मेरे पास एक लाख डॉलर, तो मैं अगर प्राइस बढ़ा तो मैं अपना डिमांड क्या करूँगा, कम कर दूंगा। कम कर दूंगा तो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है वन पॉइंट फाइव, मतलब, मतलब प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का मतलब अगर बढ़ा प्राइस दस परसेंट से तो डिमांड गिरेगा पंद्रह परसेंट से। इसका मतलब सर यहाँ बीस परसेंट से प्राइस बढ़ा तो डिमांड कम हो गया थर्टी परसेंट से, तो मिस्टर राम जो है, sales of mister Ram will decrease. It means this is example of economic exposure. इसका मतलब मिस्टर राम ने भले इनवॉइसिंग रुपीस में किया, पर डॉलर के रेट चेंज होने से क्या इसको भी लॉस हो गया? इनडायरेक्टली तो लॉस हो गया ना भाई। This is economic exposure. और इसे क्या हैज कर सकते? इसे हैज नहीं कर सकते। ठीक है, इसे एक ही Question और सबसे लास्ट में है तो उससे को मैं आराम से करवाऊंगा बिल्कुल। ठीक है सर। तो अब हम जब बात करेंगे तो बात करेंगे, इंपॉर्टेंट है कि ट्रांजैक्शन एक्सपोजर से कैसे बचा जा सकता है। Techniques of hedging of transaction exposure, और उससे बचने के दो तरीके हैं, इंटरनल हेजिंग और एक का नाम है एक्सटर्नल हेजिंग। इंटरनल हेजिंग का मतलब सर, मतलब आप बचने के दो तरीके हैं।
यूएस की पार्टी है और आप हैं, तो आप एक काम कीजिए, यूएस वाली फर्म से कुछ बात कीजिए और आपस में कुछ ऐसा कीजिए कि इस रिस्क से बच सकते हो। आपस में बात कर लीजिए, इसको बोलते हैं इंटरनल हेजिंग। पर अगर यूएस पार्टी नहीं मान रही है तो कोई बात नहीं, हम बैंक के साथ जाते हैं और बैंक से बोलते हैं बैंक हमें लगेगा ना ये तीन महीने बाद एक लाख डॉलर, बोले ठीक है तो आप प्लीज़ हमें साठ के हिसाब से दे दोगे क्या? बैंक कहेगा ठीक है जी, फॉरवर्ड रेट है साठ रुपये। तो दूसरा क्या है, बैंक के साथ बात कर लीजिए, ये भी एक टेक्निक है, इसका नाम क्या है, एक्सटर्नल हेजिंग। आपस में बात है तो इंटरनल, अगर बाहर वालों के थ्रू आप हेज कर रहे हो तो एक्सटर्नल। तो इसके अंदर हमें क्या क्या पढ़ना है, leading and laggings, invoicing, netting and matching. और एक्सटर्नल में क्या है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, ये पढ़ चुके हैं वैसे, money market cover, currency future and currency option. तो पहले बात किसकी कर ले हम लोग, इंटरनल हेजिंग की बात करें। ये लो, क्या है लीडिंग एंड लैगिंग? कुछ नहीं है साहब, कुछ नहीं, बड़ा सिंपल है। और सिंपल ऐसे है कि अगर आपको कोई करेंसी पे करना, इंपोर्ट किया तो पेबल है, फॉरेन करेंसी पेबल, ठीक है सर, देना है, हाँ देना, और आपको ऐसा लग रहा है कि रेट बढ़ने वाला है भाई, डॉलर का रेट बढ़ने वाला है, तो यार डॉलर तो महँगा होने वाला है, तो उसको बोलो कि यार अभी ले लो ना भैया डॉलर, ख़त्म करो, अभी ले लीजिए, ठीक है। और चाहो तो आप डिस्काउंट भी मांग लो, थोड़ा सा डिस्काउंट दे दो, देखो मैं वैसे तो तीन महीने बाद देने वाला था, पर अभी पेमेंट एडवांस में पेमेंट कर देता हूँ, इसे लीडिंग, लीडिंग मतलब अभी पेमेंट। फिर या तो आपको ऐसा लग रहा है कि यार फॉरेन करेंसी जो पेबल है, डॉलर तो सस्ता होने वाला, अभी खरीदोगे तो महँगा, फ्यूचर में खरीदोगे तो सस्ता, लैगिंग्स। अगर ऐसा है कि फॉरेन करेंसी डिक्रीज होने वाली है तो आप कोशिश करो, सुनो ना साहब, फॉरेन पार्टी, यूएस पार्टी, मैं थोड़ा लेट से पेमेंट करूं तो चलेगा क्या? वो कहेगा यार आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। मैंने कहा तैयार हूँ इंटरेस्ट देने में, मुझे मालूम है फॉरेन करेंसी डिक्रीज है। लीड का मतलब अभी पेमेंट, लैग का मतलब बाद में पेमेंट। वो डिपेंड करता है कि फॉरेन करेंसी इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, ठीक है सर। तो ये हम पढ़ लेंगे क्या? यस, ये आप पढ़ लोगे। Question इसके आते हैं तो पहले एक आध दो एग्जाम्पल करवा देता हूं, फिर Question करवा देता हूं। बात करें, यस, हाँ जी, राम ने इंपोर्ट किया है तो पेमेंट करना है डॉलर एक लाख, कब करना है? तीन महीने बाद, ठीक है, ठीक है सर। अब आज डॉलर का रेट कितना है? सेवेंटी, सेवेंटी वन, सत्तर रुपए bid rate, seventy one ask rate. और तीन महीने बाद पेमेंट करना तो तीन महीने बाद तो रेट बढ़ जाएगा भाई, दिक्कत है। कब पेमेंट करना चाहोगे सर? पेमेंट आज करे कि तीन महीने बाद? आज कर देते सर, आज करना अच्छा है। और कितने के हिसाब से? सेवेंटी वन के हिसाब से। भाई साहब अगर आज पेमेंट करोगे आप मिस्टर एक को तो कुछ बोलोगे ना इसे प्लीज़ थोड़ा डिस्काउंट दोगे? उन्होंने कहा ठीक है जी, एक परसेंट डिस्काउंट ले लेना। चलो हमने कहा ठीक है, कुछ तो डिस्काउंट दे रहा है। पर आज पेमेंट करोगे तो आज आपका बैंक बैंक में पैसा जमा होगा या बैंक से उधार लोगे ना, आपको तीन तीन माह का कंपैरिजन करना है। तो अगर मैं बैंक, तो यहाँ का रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना? Fourteen percent. अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी समझ सकते हैं। मैं ये सोच रहा हूँ कि आज पेमेंट होगा तो मेरे जेब से कितना जा रहा है, एक लाख डॉलर पेमेंट करना, एक परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, उसको बोलते हैं लीड पेमेंट। तो पेबल है एक लाख डॉलर, एक लाख डॉलर खरीदना है, सॉरी फॉरवर्ड कवर नहीं, लीडिंग की बात कर रहा हूँ, एक लाख डॉलर एक परसेंट का डिस्काउंट, तो नाइन्टी नाइन थाउजेंड डॉलर ही पेमेंट करना पड़ेगा, जो कितने के हिसाब से मिलेगा, सेवेंटी वन के हिसाब से मिलेगा। तो हमें इतना रुपया लगेगा और इतना रुपया हम बैंक से उधार ले लेंगे फोर्टीन परसेंट के हिसाब से तीन महीने के लिए। तो टोटल मिलाकर इतना कैश आउटफ्लो है अगर हम इस पार्टी को आज ही पेमेंट कर दे तो। पर यह नहीं मान रहा कि आज पेमेंट नहीं है, तो मैंने कहा ठीक है, हम बैंक के साथ बात करते कि बैंक तीन महीने बाद कितने का दोगे, उन्होंने कहा सेवेंटी थ्री, तो सेवेंटी थ्री लैक्स हमको पेमेंट करना पड़ेगा। ये भी फिक्स है। आज पेमेंट करें तो तीन माह बाद टोटल कैश आउटफ्लो होगा seventy two lakh seventy five thousand, और तीन महीने बाद पेमेंट करे तो, तो सेवेंटी थ्री लैक्स। क्या ज़्यादा अच्छा है? Leading is better. Sir आज पेमेंट करो तो हम बैंक से क्यों उधार लेंगे, हमारे पास तो पैसा रखा हुआ है ना सर, आप कैसी बात करते हो बेटा। मेरा बस ये मानना है कि ये कैश आउटफ्लो कब का है, तीन महीने बाद का, तो यहाँ भी मुझे तीन महीने बाद का ही कैश आउटफ्लो दिखाना पड़ेगा। कंपैरिजन करना है ना आपको, तो कंपैरिजन कैसे करोगे, इसलिए मुझे ये रेट ऑफ इंटरेस्ट कंसीडर करना पड़ेगा, ठीक है। तो सर इसका मतलब लीडिंग कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, आराम से बोलो क्या अच्छा है, ये अच्छा। सर एक एग्जाम्पल और लेते हैं, yes example number three. Sir two किधर गया, टू की ज़रूरत नहीं थी इसलिए मैंने उसको हटा दिया। तो एग्जाम्पल नंबर थ्री, इस बार आपने क्या किया, एक्सपोर्ट, तो आपको मिलने वाला है पाउंड वन लाख और मिलने वाला है तीन महीने बाद। आज का रेट कितना है, एटी फाइव एटी सिक्स, मतलब अगर आज पाउंड मिल जाए तो हम एटी फाइव के हिसाब से कन्वर्ट कर लेंगे, लेकिन आज थोड़ी नहीं मिलेगा। तीन महीने बाद हम बैंक से पूछे तीन महीने बाद का रेट क्या चल रहा, बोले भाई एटी टू। ओहो, मैंने कहा इस पार्टी को बोलते हैं आज ही पेमेंट करो, और इसको लालच भी देते हैं कि अगर आप आज पेमेंट करोगे तो हम आपको डिस्काउंट देंगे टू परसेंट।
ये तैयार हो सकता है, नहीं होगा तो फिर तो छोड़ो, एक्सटर्नल हेजिंग तो करना ही करना। ये तैयार हो गया और ये जो पैसा आया, अब मुझे कंपैरिजन करना तीन तीन महीने का, तो ये जो पैसा ये तो आज आ जाएगा, वो उसको हम बेच देंगे बैंक वाले को, तो 85 के हिसाब से हमें रुपया मिलेगा और उस रुपया को हम बैंक में जमा कर देंगे। क्यों जमा कर रहे हैं हम? कैश आउटफ्लो दोनों एक जैसा होना चाहिए, ये कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है सर, एक बार देखें। सबसे पहले आज payment, immediate payment, dollar receivable pound one lakh, sorry pound receivable pound one lakh minus two ninety eight thousand pound मिलेगा। उसको हम आज का रेट 85 के हिसाब से बेचने से इतना आएगा और इतना पैसा 12% के हिसाब से तीन महीने के लिए जमा कर देंगे बैंक में, तो टोटल कैश इनफ्लो इतना आ रहा है। अगर ये नहीं मानता भैया तो जब देना तब दो पेमेंट, एक लाख पाउंड और किसके हिसाब से, 82 के हिसाब से, तो 82 लैक्स। फिर हम सोच रहे क्या करें, अगर इधर से बात होती तो 85 लाख, इधर से 82 लाख, तो इधर पे मत जाओ, उसको बोलो कि आज पेमेंट करे, इधर फायदा दिख रहा है, cash and this is leading. ठीक है सर, एक Question है और ये Question अच्छा Question है, पढ़े। चलो देखते हैं, तैयार हो? लिखा इंडियन इंपोर्टर को एक लाख पैंतीस हजार डॉलर का पेमेंट करना है, one lakh thirty five thousand का डॉलर का पेमेंट करना। किसको? इंडियन इंपोर्ट, इंपोर्ट किया डॉलर का पेमेंट। और जो एक्सपोर्टर है ना, जो यूएस वाला है, उन्होंने इंडियन कंपनी को दो ऑप्शन दिया। पहला ऑप्शन दिया कि अभी पेमेंट कर दो, हम आपसे इंटरेस्ट नहीं लेंगे, ठीक है, अभी पेमेंट करेंगे, बोले इंटरेस्ट नहीं लेंगे, डिस्काउंट तो दो, बोले वो तो कुछ बताया नहीं है, तो अभी पेमेंट करना है तो हमें अभी एक लाख पैंतीस हजार डॉलर खरीदना पड़ेगा इतने के हिसाब से। पर इतना रुपया आएगा कहाँ? बैंक से उधार लेंगे। और बैंक से कितना उधार लिया जाएगा? बैंक से, bank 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 importer bank सोलह परसेंट पर है। दूसरा एक्सपोर्टर बोल रहा है कि सुनो सुनो ऐसा करो तीन महीने बाद ही पेमेंट कर देना, लेकिन आपको एक लाख पैंतीस हजार डॉलर नहीं लगेगा, उससे ज्यादा लगेगा, छह परसेंट एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। अब मुझे तो इंटरेस्ट दोनों ही जगह देना है, या तो उस भाई साहब को तीन महीने बाद पेमेंट करूं, छह परसेंट इंटरेस्ट दूं, या तो उस सर को आज पेमेंट कर देता हूं और बैंक से सिक्सटीन परसेंट के हिसाब से उधार ले लेता हूं। तो बच्चा भी बता देगा सर सुनो, उसको बोलो ना छह परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट दे दो ना, सिक्सटीन के परसेंट के हिसाब से क्यों उठा रहे हो पैसा? करेंसी भी तो मायने रखती है ना। चलो देखते हैं कि पहला ऑप्शन है अच्छा कि दूसरा।
अगर आज पेमेंट करते तो एक लाख पैंतीस हज़ार इतना रुपया लगेगा। बैंक से उधार लोगे सिक्सटीन परसेंट के हिसाब से तीन महीने के लिए तो इतना कैश आउटफ्लो है। अगर तीन महीने बाद पेमेंट करोगे तो एक लाख पैंतीस हज़ार विथ इंटरेस्ट इतना डॉलर पे करना पड़ेगा। कब? आज के तीन महीने बाद, तीन महीने बाद। इस रेट से खरीदना पड़ेगा तो टोटल इतना पैसा जा रहा। बोलो क्या अच्छा है, पे करना है आज कि तीन महीने बाद? सर यहाँ सिक्सटी सेवन लाख जा रहा और यहाँ सिक्सटी सिक्स, सर तीन महीने बाद, ठीक है। चले अगर ये क्वेश्चन होमवर्क रहा, ये खुद से कर लोगे, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैं आगे चल रहा हूँ। चलो अब बात करते हैं। तो ये क्या पढ़ रहे थे हम लोग? हम सर पढ़ रहे थे लीडिंग एंड लैगिंग्स। अब आगे चल रहे हैं, एक है इनवॉइसिंग। सर इनवॉइसिंग का मतलब क्या है? इनवॉइसिंग का मतलब बड़ा सिंपल है भैया, जिसको एक्सपोर्ट कर रहे हो ना उससे बोलो कि सुनो ये डॉलर वॉलर मत दो हमको, रुपया दो, बात खत्म। जो कर, जो इनवॉइसिंग है होगा ना, इनवॉइसिंग वो फॉरेन करेंसी में नहीं, वो हमारी करेंसी में होगा। फिर आप साठ लाख, एक लाख डॉलर इंटू साठ, साठ लाख रुपए आज दो, चार दिन बाद दो, दस दिन बाद दो, मुझे डर खत्म हो गया कि रेट चाहे जो भी हो, मुझे तो साठ लाख रुपए ही मिलेगा ना। This is invoicing. तो बोल रहा है अगर हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं फॉरेन कंट्री से तो पेमेंट या रिसीवेबल वो हम किसमें, होम करेंसी में इनवॉइसिंग करें। इनवॉइसिंग करने से सर ट्रांजैक्शन एक्सपोजर खत्म हो जाएगा, इसमें कोई शक की बात नहीं है कि Economic Exposure अभी भी है। ये मैंने समझाया था एग्जाम्पल, आगे भी समझाऊंगा, ठीक है। सपोज उन्होंने कहा हमने एक्सपोर्ट किया है यूएस को और एक लाख डॉलर मिलने वाला है छः महीने बाद। दो अल्टरनेटिव है, इनवॉइस कीजिए होम करेंसी में करंट एक्सचेंज रेट। अगर डॉलर मिलता तो हम सेवेंटी के हिसाब से उसको बेच देते तो हमें सत्तर लाख रुपए मिलता, तो हम सामने वाली पार्टी से बोल देंगे कि भैया सेवेंटी लाख रुपए आप दो के बात खत्म। दूसरा क्या है कि जो डॉलर आएगा उसको 68 के हिसाब से बेचेंगे, 68 लैक्स मिलेगा। फॉरवर्ड कवर में जाएगी तो 68 लैक्स, इनवॉइसिंग में जा रहा है तो 70 लाख। क्या अच्छा सर, इनवॉइसिंग is better, simple. इससे क्वेश्चन नहीं है, एक आध क्वेश्चन है। तीसरा क्या है, नेटिंग। नेटिंग क्या है सर? नेटिंग कुछ भी नहीं है। एक कंट्री है, वहाँ मुझे पाँच लाख डॉलर देना है और वहाँ से दो लाख डॉलर आने वाला है, तो भाई पाँच लाख डॉलर खरीदूं, दो लाख डॉलर जो आएगा उसको बेचूं, यार बिडास का भी तो खेल है ना। आप ऐसा क्यों नहीं कर रहे कि पाँच लाख डॉलर जिससे आने वाला है उसको बोलो दो लाख उसको दे देना, दो लाख आप उस पार्टी को दे देना जिसको मुझे देना है, और मुझे इससे बैलेंस मुझे दे दो, मतलब जो भी हो। नेटिंग समझ में आ गया ना आपको? यस।
तो नेटिंग क्या है? फॉरेन करेंसी जो है पेबल रिसीवेबल है सेम टाइम पर, then we should not settle separately, net amount should be settle. मान लो राम तीन लाख डॉलर जाने वाला है और दो लाख डॉलर आने वाला है, तो नेट आप भाई एक काम करो ना, इसको दो लाख डॉलर दे दो, हम इसको एक लाख डॉलर ही देंगे, ठीक, और एक लाख डॉलर का पेमेंट करेंगे। अगर, और ये बिड रेट और ये आस्क रेट, वो बोल रहे अगर हम नेटिंग नहीं करते तो, तो भैया तीन लाख डॉलर खरीदना पड़ेगा और जो दो लाख डॉलर आएगा इससे आपको, अ, बेचना पड़ेगा। अगर नेटिंग नहीं करते तो तीन लाख डॉलर खरीदना पड़ेगा और दो लाख डॉलर जो आया उसको हमने बेचा, तो इतना हमारा पेबल है, इतना रिसीवेबल, तो नेट कैश आउटफ्लो इतना हो रहा है। पर अगर हम नेटिंग करते हैं और एक लाख डॉलर ही पे करते हैं तो हमें 71.75 के हिसाब से नेट कैश आउटफ्लो इतना आएगा। तो नेटिंग करने की वजह से क्या आपका फायदा हो गया? यस। और कितने का फायदा हो गया? दो लाख पचास। ये भी एक टेक्निक्स है नेटिंग की। एक्चुअली आपने हेज कर लिया, और कितना हेज कर लिया? दो लाख डॉलर तो वैसे ही हेज कर लिया, एक लाख ही तो बचा, दो लाख डॉलर का हेज कर लिया और एक लाख डॉलर के लिए फॉरवर्ड कवर कर लिया। ठीक सर, सर आगे चले क्या? यस। मैचिंग क्या है? मैचिंग का कोई क्वेश्चन आज तक आया नहीं। मैचिंग में होता क्या है, अगर फॉरेन करेंसी रिसीवेबल है तो आप ऐसी कोशिश कीजिए कि वहाँ पेबल खड़ा कर दीजिए, मनी मार्केट टाइप का, मनी मार्केट पढ़ा नहीं आप, रिसीव होने वाला है ना तो आप वहाँ से लोन ले लीजिए, तो इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। तो आपस में ऐसा कुछ कीजिए जुगाड़ कि आपका लेन देन कैंसिल हो जाए उस कंट्री से, और हमें कोई फॉरवर्ड कवर, हमारा टेंशन रिस्क तो खत्म हो गया ना इसका, बस यही मैचिंग बोलता है। ठीक है, नेट बैलेंस को हैज कर लेना, पढ़ लोगे इसको। अब बात किसकी करें? एक्सटर्नल हैजिंग। अगर कहूँ इंटरनल हैजिंग में कुछ इंपॉर्टेंट था क्या? सिर्फ लीडिंग एंड लैगिंग्स, बाकी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं। अब बात हो रही है एक्सटर्नल हैजिंग की, और उसमें सबसे पहला क्या है? फॉरवर्ड कवर। और फॉरवर्ड कवर तो पता नहीं हमने कितने बार कर चुके हैं, तो इसमें बाय सेल करते कॉन्ट्रैक्ट रेट पे, और हमें पक्का मालूम है कि हमें उतना ही देना, कितना देना है domestic currency. Forward cover, forward cover मुझे समझाने की जरूरत नहीं है। This is most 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 important money market cover, इसी का इंतजार था मुझको। Money market cover ये अच्छा है, बिल्कुल ध्यान से समझने वाली बात है। ठीक है जी, तैयार हो जी? यस सर। एग्जाम्पल से समझा रहा हूँ, लिखने का मतलब नहीं समझ में आएगा नहीं। सर ये कौन है? राम।
भाई साहब इसने किया है इंपोर्ट और इसको पेमेंट करना है एक लाख तीन हजार डॉलर तीन महीने बाद। कब पेमेंट करना है? तीन महीने बाद। अब इससे हम बोल रहे हैं कि एक काम करते हैं, अब भी रेट क्या चल रहा है? सत्तर इकहत्तर, तीन महीने बाद हो सकता है सेवन, मतलब क्या डॉलर का रेट बढ़ सकता है? हाँ, कैसे पता लगाया? बैंक जाके कि बैंक वाला फॉरवर्ड कवर करने के लिए ज़्यादा रेट मांग रहा है, मतलब डॉलर का रेट बढ़ने वाला, मेरा टेंशन तो है यार। तो मैं, मुझे कब पेमेंट, मुझे आज ही पेमेंट करना चाहिए। तो मैं मिस्टर ए से बोल रहा हूँ, मिस्टर ए सुनो ना, मैं आज ही पेमेंट कर दूँ तो चलेगा क्या? आज पेमेंट करूँ तो थोड़ा डिस्काउंट भी दे दो कम से कम, आज पेमेंट करना। मिस्टर ए बोलता कोई डिस्काउंट नहीं, आपका प्रॉब्लम है, आप तीन महीने बाद पेमेंट करो चाहे आज, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। मैंने कहा मिस्टर ए आप तो रुक जाओ अभी। फिर मैं घूमते हुए बैंक पहुंचा, यूएस बैंक, और यूएस बैंक से मैंने कहा सुनो बैंक, अगर मुझे कुछ पैसे जमा करता हूँ यहाँ तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना चल रहा है? बोले जमा करने का बारह परसेंट। मैंने कहा ठीक है, अगर जमा करता हूँ कुछ, मुझे तीन महीने के लिए जमा करना, तो बोले तीन महीने का तीन परसेंट। बोले ठीक है। मैं अब बैंक से बोल रहा हूँ, बैंक में कितना डॉलर से जमा करूँ, आपके यहाँ तो डॉलर ही जमा करना है, कितना डॉलर जमा करूँ कि तीन महीने बाद एक लाख तीन हजार डॉलर हो जाए तीन महीने बाद, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना? तीन परसेंट। तो क्या प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हो? यस, एक लाख तीन हजार डिवाइडेड बाय एक लाख डॉलर। बैंक कहेगा कि प्लीज आप राम हमारे यहाँ आकर एक लाख डॉलर जमा कर दीजिए, तीन महीने बाद एक लाख तीन हजार डॉलर हो जाएगा विथ इंटरेस्ट। तो फिर राम कहता है ठीक है, उसके बाद आप ये मिस्टर ए को पेमेंट कर देना, बात खत्म हो गई। यस, तो अल्टीमेटली मुझे डिस्काउंट मिल गया, आपको पता भी नहीं लगा। तो आज मुझे कितना पेमेंट करना, एक लाख डॉ-, एक लाख डॉलर पेमेंट करना, इसको नहीं करना, बैंक में जमा करना, तीन महीने बाद इसको ऑटोमेटिक पेमेंट हो जाएगा। कितना डॉलर? एक लाख डॉलर। अब एक लाख डॉलर आज खरीदना पड़ेगा और उसके 71 के हिसाब से तो 71 लाख रुपीस लगेगा, और 71 लाख रुपीस चाहिए मुझे। 71 लाख रुपीस क्या करूंगा? उधार लूंगा, और यहाँ इंडिया में उधार लेने का रेट कितना है? 16%, तो तीन महीने का कितना हो गया है? 4%। तो मुझे बताओ तीन महीने बाद मेरा कैश आउटफ्लो कितना है? ये दिख रहा है seventy three lakh eighty four thousand तीन महीने बाद। जबकि आ, मैं कुछ ना करूं और फॉरवर्ड कवर कर दूं तो मैं 73 के हिसाब से एक लाख तीन हजार इंटू सेवेंटी थ्री जितना भी कैश आउटफ्लो है वो कंपैरिजन करना है। MONEY MARKET COVER में मैं क्या कर रहा हूं बिल्कुल ध्यान से, ये इंपॉर्टेंट है। क्या क्या किया सर? आपने पैसा जमा किया, आपने सबसे पहले सर पैसा उधार लिया, बिल्कुल, उससे फिर फॉरेन करेंसी खरीदा और उस फॉरेन करेंसी को बैंक में जमा किया और विथ इंटरेस्ट एक लाख तीन हजार डॉलर हो जाएगा जो कि मिस्टर ए को पे हो जाएगा।
सबसे बड़ी बात है, क्या यहाँ मुझे पेबल है? हाँ सर पेबल है, पेबल है, तो मुझे रिसीवेबल खड़ा करना पड़ेगा, मतलब मुझे इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा कि मुझे अगर उस कंट्री में पेबल है तो रिसीवेबल, रिसीवेबल मतलब मुझे इन्वेस्टमेंट वहाँ करना पड़ेगा। पेबल है मीन्स लायबिलिटी, तो मुझे एसेट क्रिएट करना पड़ेगा, मतलब मुझे इन्वेस्टमेंट। ठीक है, MONEY MARKET COVER में मैं बता रहा हूँ दिक्कत क्या आती है। दिक्कत ये आती है कि इंपोर्टर के हिसाब से सोचना कि एक्सपोर्टर, जमा करना कि बोरो करना, इसमें कंफ्यूज हो जाता है, इसलिए मैंने ये लिखवा रखा है। ठीक है, आगे मैं पकड़वाऊंगा तो समझ में आएगा। सबसे पहले इसी की बात करते हैं, MONEY MARKET COVER समझा रहा हूँ इसी बात को। सबसे पहला ये स्टेप है बेटे, 1 2 3, इन स्टेप से मैं काम होगा। सबसे पहले calculation of amount to be invested, invest करना है, कहाँ इन्वेस्ट करना है? यूएस में, कितने परसेंट के हिसाब से? 12%, पर 3 महीने का कितना? 3%। तो सर एक लाख डॉलर हमको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, और वो एक लाख डॉलर 71 के हिसाब से कितना रुपए खर्च आएगा? 71 लाख रुपीस खर्च आएगा। और वो 70 लाख मुझे बोरो करना पड़ेगा 16% के हिसाब से, तो टोटल मिलाकर मेरा कितना पैसा जाएगा 3 महीने बाद? 73 लाख 84,000। लेकिन मैं फॉरवर्ड कवर में जाता हूँ, फॉरवर्ड कवर, तो एक लाख तीन हजार डॉलर मुझे 73 के हिसाब से खरीदना पड़ेगा, तो 75 लाख 19,000। बोलो क्या अच्छा है? सर कम पेबल ही अच्छा है, MONEY MARKET COVER is better. ठीक, ठीक। अब MONEY MARKET COVER for exporter की बात करते हैं, एक्सपोर्टर, ठीक है, इसको समझना ठीक से। फिर से बात करते हैं, मैंने किया है एक्सपोर्ट तो मुझे मिलने वाला है एक लाख छह हजार डॉलर। आज रेट क्या चल रहा है और फ्यूचर में क्या हो सकता है कम, इसका मतलब समझ रहे हो भैया? अभी पैसे बुलवाओ सामने वाले से। मैं मिस्टर ए के पास गया, मैंने कहा अभी पेमेंट कर दो। मिस्टर ए बोलता है ही नहीं है तो कहाँ से पेमेंट, 3 महीने बाद पेमेंट करूंगा। मैंने कहा ठीक है, 3 महीने बाद करो। मैं यूएस बैंक गया और यूएस बैंक से बोला मुझे ना डॉलर उधार चाहिए, मैं आपको पेमेंट कर दूंगा। बोले पेमेंट कहाँ से करोगे? बोले मिस्टर ए आपको दे देगा 3 महीने बाद डॉलर एक लाख छह हजार। मैं उसको बोल दूंगा कि 3 महीने बाद मुझे, 6 महीने बाद मुझे देने की अपेक्षा बैंक वाले को दे देना, तो प्लीज मुझे पैसे उधार दे सकते हो क्या 12% के हिसाब से। तो वो कहेगा मिस्टर यूएस बैंक मैं दे तो दूंगा पर इंटरेस्ट लूंगा। कितने महीने के लिए उधार? मैंने कहा 6 महीने के लिए। तो बोले 6% लूंगा। मैंने कहा ठीक है।
तो बोले एक लाख छह हजार मुझे मिल जाएगा, ये तो पक्का है, तो मैं पैसा आपको उधार एक लाख छह हजार नहीं दूंगा, उसका प्रेजेंट वैल्यू दूंगा। तो एक लाख छह हजार divided by one point zero six, हम आपको एक लाख डॉलर उधार देंगे। तो मुझे यूएस बैंक से कितना डॉलर मिलेगा, एक लाख। जो डॉलर आएगा उसको मैं बेच दूंगा कितने के हिसाब से, सत्तर, तो कितना सेवेंटी लैक्स मेरे पास आ गया। उसको मैं अब क्या करूं, इन्वेस्टमेंट कर देता हूं। इन्वेस्टमेंट कर दिया, कितने परसेंट के हिसाब से इन्वेस्टमेंट, छः महीने के लिए इन्वेस्टमेंट करने का रेट आठ परसेंट, चार परसेंट, तो छः महीने बाद seventy two lakh eighty thousand मुझे मिलेगा मिलेगा। या फिर भाई चुपचाप एक काम करो, एक लाख छः हज़ार जो मिलने वाला उसको सिक्सटी एट के हिसाब से मल्टीप्लाई कर दो, फॉरवर्ड कवर में चले जाओ। बोलो क्या यहाँ से रिसीवेबल था? यस, मतलब एसेट था तो लायबिलिटी क्रिएट करना पड़ेगा, मतलब मुझे बोरो करना पड़ेगा। रिसीवेबल है मतलब एसेट है, तो मुझे लायबिलिटी क्रिएट करना मतलब बोरोइंग करना। MONEY MARKET COVER में दिक्कत यही आती है कि यहाँ हमें इन्वेस्टमेंट करना कि बोरो करना, तो आपको ये चीज़ सोचना पड़ता, बस बात खत्म। ठीक है जी, देखिए yes, option number one MONEY MARKET COVER, borrow dollar from US money market बारह परसेंट के हिसाब से, तो एक लाख डॉलर, एक लाख डॉलर को सत्तर के हिसाब से बेच दिया तो सत्तर लाख रुपए आ गया, और सत्तर लाख को इन्वेस्ट कर दिया तो विथ इंटरेस्ट आ गया seventy two lakh eighty thousand. दूसरा फॉरवर्ड कवर, तो भाई जो एक लाख छः हज़ार डॉलर आने वाला है ना, उसको आप फॉरवर्ड रेट से मल्टीप्लाई कर दो तो सेवेंटी टू ज़्यादा आना अच्छा, मतलब क्या अच्छा, seventy two lakh eighty thousand अच्छा। ठीक है, ठीक है। ये क्वेश्चन मेरा फेवरेट क्वेश्चन है मनी मार्केट का, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बहुत दिमाग चलाना पड़ेगा सर। देखिए यस, लिखा an exporter is UK based company, UK, invoice amount dollar, dollar मतलब यूएस। आपने क्या किया है सर, हमने एक्सपोर्ट किया तो हमको आने वाला है डॉलर तीन लाख पचास हजार। ठीक है, ठीक है। क्रेडिट पीरियड कितना है, थ्री मंथ्स। रेट किसका दिया सुना, रेट पाउंड का दिया, स्पॉट रेट फॉरवर्ड रेट, और डिपॉजिट रेट और ये दे रखा पाउंड का भी डिपॉजिट रेट और लोन रेट दे रखा है। पूछ रहा है कि मनी मार्केट है इसको कैसे काम कर सकते हो और इसको कंपेयर कीजिए फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट से। तो एक बात बताओ, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की बात करो, कितना आने वाला है डॉलर, तीन लाख पचास हज़ार, उसको हम फॉरवर्ड रेट पे डॉलर आने वाला है यूके, यहाँ डॉलर आएगा, बैंक, बैंक को आप क्या दे दोगे डॉलर, और बैंक आपको क्या देगा पाउंड। रेट किसका दिया पाउंड का, तो बैंक क्या करेगा सर, बैंक पाउंड बेचेगा, मतलब ये वाला रेट।
तो इसको कन्वर्ट करते हैं, कितना पाउंड मिलेगा? तीन लाख पचास हज़ार। रेट किसका दिया है? पाउंड का, तो divide one point six one four zero. तो अगर मैं फॉरवर्ड कवर में जाता हूँ, किधर गया फॉरवर्ड कवर, ये तीन लाख पचास हज़ार one point six one four zero forward cover में जाता हूँ तो इतना पाउंड मुझे मिलेगा। ठीक है सर। सब MONEY MARKET COVER में यूएस में क्या आने वाला है? यस आने वाला है, तो उसको क्या बोलते हैं? रिसीवेबल। रिसीवेबल मतलब एसेट। तो वहाँ क्या क्रिएट करना पड़ेगा? लायबिलिटी। लायबिलिटी मतलब बोरो करना पड़ेगा यूएस से, और बोरो का रेट क्या है यूएस का? नौ परसेंट। तो चलो यहाँ से borrow dollar from US nine percent, तो आप छः तीन महीने का देख लो, तीन महीने का फैक्टर आ गया तो ये आ गया प्रेजेंट वैल्यू। और ये जो डॉलर आया उसको स्पॉट रेट से कन्वर्ट कर लेना, डिवाइड होगा कोई शक की बात नहीं, तो इतना पाउंड मिल जाएगा। और जो पाउंड आया उसको आप इन्वेस्ट करोगे तो फाइनली इतना पाउंड आपको मिलेगा कैश इन फ्लो। जबकि फॉरवर्ड कवर में जाते तो इतना pound. Which option is better sir? Money market cover is better. ये क्वेश्चन अच्छा है, प्लीज़ इसको करिएगा। ठीक है सर, आगे चले। आगे अब थोड़े से मुश्किल टॉपिक है, दो टॉपिक, वो है ऑप्शन हेजिंग बोलते हैं कुछ बच्चे, जो कि उनको वो डेरिवेटिव में पढ़ते हैं ऑप्शन हेजिंग। वो डेरिवेटिव में मैं ऑप्शन हेजिंग या फ्यूचर हेजिंग नहीं पढ़ाता, वो मैं फॉरेक्स में पढ़ाता हूँ, और उसको मैं नाम दूँगा CURRENCY OPTION या नाम दूँगा CURRENCY FUTURE। तो अब वो स्टार्ट करते हैं। अच्छा टॉपिक है दोनों, ध्यान से सुनना। चलो जी बात करें, मैंने कहा ना दो बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कशन करना है। इसमें एक है CURRENCY FUTURE पहले करेंगे और CURRENCY OPTION बाद में करेंगे। तो पहले बात करते हैं CURRENCY FUTURE। फ्यूचर का मतलब क्या समझते हो सर? बैटिंग स्टॉक एक्सचेंज में अपसाइड या डाउनसाइड? सिंपल यार, फ्यूचर तो हमको पता है। CURRENCY FUTURE means future contract, और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट किस पे किया जाएगा? करेंसी पे किया जाएगा। ठीक है, समझते एग्जाम्पल के थ्रू। राम है साहब, राम ने इंपोर्ट किया है तो इसको पेमेंट करना है तीन महीने बाद और एक लाख डॉलर। बड़ा सिंपल सा है, पहला किया फॉरवर्ड कवर करो। रेट अभी क्या चल रहा है? सिक्सटी, एक ही रेट दिया हूँ, बिडास का झंझट नहीं। और आपको पता है कि रेट बढ़ जाएगा, पर ठीक है अब बढ़ जाएगा तो बढ़ जाएगा। फॉरवर्ड कवर करो सिक्सटी वन पॉइंट फाइव के हिसाब से बात खत्म करो। दूसरा, स्टॉक एक्सचेंज जाइए और स्टॉक एक्सचेंज में पूछिए क्या आपके यहाँ बैटिंग की जाती है करेंसी पे? उन्होंने कहा हाँ की जाती है। मैंने कहा मुझे ऐसा लग रहा है डॉलर का रेट बढ़ने वाला है तो उस पर बैटिंग करना है। बोले ठीक। तो बोले हमारे यहाँ इस रेट पे बैटिंग करना कि इस रेट पे, किस रेट पे बैटिंग करना? मैंने कहा मतलब? बोले वन मंथ वाले पे बैटिंग करना कि टू मंथ वाले कि थ्री मंथ वाले? बोले अलग अलग रेट होता है, डेरिवेटिव में ऐसे ही होता है। मैंने कहा तीन महीने बाद, क्योंकि यार मुझे तीन महीने बाद पेमेंट करना। मैंने कहा तीन महीने बाद डॉलर का रेट बढ़ जाएगा। बोले फिर ये रेट चल रहा सिक्सटी वन, इस पे बैटिंग कर लो।
बात बस बड़ी सिंपल सी है, स्पॉट रेट जो बैंक के साथ एक्चुअल में हम डॉलर खरीदते हैं और जो स्टॉक एक्सचेंज में, उसमें थोड़ा सा अंतर रह सकता, लगभग उतना ही रहेगा, थोड़ा बहुत अंतर रहता है, ना के बराबर। यहाँ साठ रुपए, यहाँ साठ रुपए पचास पैसे मैंने लिखा है। और पता है परफेक्ट पॉजिटिव, परफेक्ट पॉजिटिव नहीं, पॉजिटिव कोरिलेशन होता है। मतलब सर अगर एक्चुअल में डॉलर का रेट बढ़ गया, एक्चुअल में, एक्चुअल में बढ़ा, एक्चुअल मतलब बैंक से जो खरीदते ना, वाकई मार्केट में डॉलर का रेट बढ़ गया, तो स्टॉक एक्सचेंज में भी डॉलर का रेट बढ़ता है। हालाँकि बिल्कुल परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन नहीं होता, पर थोड़ा बहुत आगे पीछे चलेगा। पर इतना पक्का है कि अगर डॉलर का रेट इधर बढ़ेगा तो फ्यूचर में भी बढ़ेगा ही बढ़ेगा। ठीक। तो राम कहता है यार मुझे डर है और जिस बात का डर है उसी में बैटिंग करना है। मैं कह रहा हूं कि चलो शर्त लगाते हैं कि डॉलर का रेट 61 से भी ऊपर जाएगा, लगी शर्त। अगर 61 से ऊपर जाएगा तो पक्का इधर भी, इधर डॉलर बढ़ेगा तो इधर भी तो बढ़ेगा स्टॉक एक्सचेंज में। अगर इधर बढ़ेगा तो मुझे ज्यादा देना पड़ेगा, पर इधर से प्रॉफिट कमा लूंगा स्टॉक एक्सचेंज। और सर इधर कम होगा तो मेरी खुशी का ठिकाना नहीं, कम होगा तो चलो मुझे कम देना पड़ेगा बेटे, लेकिन मुझे इधर लॉस हो जाएगा, मुझे इधर देना पड़ेगा। It means hedge कर रहा हूं मैं बस, और कुछ नहीं। जिस बात का डर उसी में बैटिंग, डेरिवेटिव में पड़ा हुआ है। ठीक है, तो in this situation we take कौन सा पोजीशन लोगे सर? डर किस बात का है? डॉलर के बढ़ने का, तो आप कौन सा पोजीशन, लॉन्ग पोजीशन लोगे, अपसाइड बैटिंग करोगे। उसको दूसरी भाषा में हम बोल सकते हैं बाय फ्यूचर, फ्यूचर बाय करेंगे कितने पे? 61, क्योंकि डॉलर के बढ़ने का डर और जिस बात का डर उसी में तो बैटिंग करना है हमको। और बोले मान लो सेटलमेंट डेट को, सेटलमेंट डेट को rupees per dollar forward market is 62, rupees per dollar in forward market is 60, in future market 63, forward market लिखा है, ये एक्चुअल में कैश मार्केट है। ठीक है, इसका मतलब, इसका मतलब बोले यहाँ कितना रेट हो गया तीन महीने बाद, एक्चुअल, एक्चुअल स्पॉट रेट 62, और यहाँ क्या रेट हो गया 63। सर इधर से जीत गए हम दो रुपए, यस, तो क्या होगा? बोले सर हम दो रुपए जीत गए, एक लाख दो लाख रुपए जीत गए। या फिर दूसरे लैंग्वेज में हमने बाई किया था फ्यूचर, उसको काटने के लिए सेल करेंगे फ्यूचर, दो रुपए का प्रॉफिट एक लाख, ये भी प्रेजेंटेशन ठीक है, दो लाख रुपए जीत गए। पर हमें सर, हमें एक लाख डॉलर खरीदना तो पड़ेगा, क्योंकि हमने फॉरवर्ड कवर तो कर नहीं रखा था, तो 62 के हिसाब से खरीदना पड़ेगा। पर इधर से प्रॉफिट कमाया स्टॉक एक्सचेंज से दो लाख रुपए, तो अल्टीमेटली सर हमारे जेब से पेमेंट तो साठ लाख रुपए ही गया ना। This is the question. ठीक है, इस तरह से काम होता है। एग्जाम्पल करवा रहा हूँ, एग्जाम्पल करवाना मेरी मजबूरी है, क्योंकि बिना एग्जाम्पल के समझ में आएगा नहीं आपको।
Dollar payable after three month एक लाख डॉलर, एक लाख डॉलर पेमेंट करना है। कब पेमेंट करना है? तीन महीने बाद। अभी रेट चल रहा है सत्तर रुपये पचास पैसे, वन मंथ फॉरवर्ड रेट और थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट। जब तीन महीने बाद पेमेंट करना है तो वन मंथ फॉरवर्ड रेट मेरे किसी काम का नहीं है। और CRENCY FUTURE में कॉन्ट्रैक्ट साइज दे रखा नौ हज़ार dollar, one month future rate मेरे काम का नहीं है, मेरे काम का three month future rate. Rate of interest भी दे रखा है वन मंथ और थ्री मंथ, वन मंथ में काम का नहीं है तो वन मंथ में हटा देता हूँ, वो दिया रहता है Question में। और मार्जिन दे रखा है पंद्रह हज़ार वन मंथ के लिए और थ्री मंथ के लिए बीस हज़ार, तो वन मंथ वाला पर कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। ड्यू डेट को मान लो भले स्पॉट रेट हो गया सेवेंटी थ्री और CRENCY FUTURE rate मतलब स्टॉक एक्सचेंज में रेट हो गया seventy four point two five, which option is better. सबसे पहले तो आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आप लॉन्ग पोजीशन लेने वाले कि शॉर्ट पोजीशन। हमें पे करना है तो किस बात का डर? सर डॉलर के बढ़ने का डर। क्या डॉलर का ही रेट दिया है? यस, तो हम लॉन्ग पोजीशन ले रहे हैं। हम कह रहे हैं कि भाई जो डॉलर है वो seventy one point seven five से ऊपर जाएगा, लगी शर्त। और कितना डॉलर? एक लाख डॉलर। पर कॉन्ट्रैक्ट साइज कितना है? नौ हज़ार डॉलर। तो एक लाख डिवाइडेड बाय नौ हज़ार करो, ये तो लिख दिया सिर्फ डॉलर पेबल है, तो हमें डर है कि कहीं डॉलर बढ़ ना जाए, तो हम कौन सा पोजीशन ले रहे हैं? लॉन्ग पोजीशन ले रहे हैं CRENCY FUTURE में। और इस रेट पे कि इससे बढ़ेगा, एक लाख डॉलर नौ हज़ार डॉलर का एक कॉन्ट्रैक्ट है, तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है eleven point one one contracts. और सर इसको राउंडेड ऑफ कर लीजिए, अगर पॉइंट फाइव से कम है तो इलेवन कर लेते, पॉइंट फाइव से ज़्यादा होता तो ट्वेल्व कर लेते, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो हमने ग्यारह कॉन्ट्रैक्ट का कौन सा पोजीशन लिया? लॉन्ग पोजीशन किया। मार्जिन भी जमा करना पड़ेगा, एक कॉन्ट्रैक्ट पे बीस हज़ार मार्जिन का पैसा वापस मिल जाता है। मार्जिन आज जमा करोगे और तीन महीने बाद वापस मिल जाएगा मार्जिन जैसे कि वैसा। और ग्यारह कॉन्ट्रैक्ट तो दो लाख बीस हज़ार रुपये मुझे किसका जमा करना पड़ गया? मार्जिन का जमा करना पड़ गया। अब सोचते पेमेंट अंडर CRENCY FUTURE कितने पे बैटिंग हुई थी? Seventy one point seven five से बढ़ेगा। और CRENCY FUTURE में रेट कितना हो गया? Seventy four point two five. क्या हम लोग जीत गए? यस। कितने रुपए से जीते? Seventy four point two five minus seventy one point seven five into नौ हज़ार डॉलर इंटू ग्यारह कॉन्ट्रैक्ट, तो हम जीत गए two lakh forty seven thousand five hundred. Alternative आप ऐसा कर सकते हैं, आपने बाई किया था उसको काटने के लिए सेल करोगे, जो भी डिफरेंस आएगा वो आपका प्रॉफिट, खरीदा है सस्ते में बेचा है महंगे में, इनटू कॉन्ट्रैक्ट साइज, तो ये आ गया प्रॉफिट। ये भी अल्टरनेटिव से कर सकते हो। तो कितना रुपए जीत चुके? Two lakh forty seven thousand five hundred. पर आपको अब एक लाख डॉलर खरीदना तो पड़ेगा कितने के हिसाब से? सेवेंटी थ्री के हिसाब से।
और जीतने पे प्रॉफिट आया। अब जो मार्जिन जमा किया था, इसको आप वेरिएशन मार्जिन भी बोलते हैं, जो प्रॉफिट ऑन CURRENCY FUTURE बोल रहे हो ना, उसको वेरिएशन मार्जिन भी बोलते हैं, ठीक। जो आपने मार्जिन का पैसा जमा किया था, नो डाउट आपको वापस मिल जाएगा, लेकिन भाई तीन महीने के लिए वो पैसा तो ब्लॉक हुआ, और उस पर क्या लेना हमको, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट पाँच हजार पाँच सौ। तो टोटल मेरा जेब से कितना गया, सेवेंटी थ्री लाख, पर यह हमें मिल गया और ये गया, तो इतना आउटफ्लो है। इतना करने की अपेक्षा भाई फॉरवर्ड कवर करो। और फॉरवर्ड कवर में क्या फॉरवर्ड रेट दिया है आपको? यस, कितना दिया फॉरवर्ड रेट? 72.75 के हिसाब से खरीद लो और झंझट खत्म करो। तो बल्ला बताइए कौन सा ऑप्शन अच्छा? Sir future currency future is better. क्यों? क्योंकि लोअर पेमेंट, ठीक है। मैंने पहले ही कहा था कि CURRENCY FUTURE और CURRENCY OPTION दो टॉपिक पे हमें मेहनत करनी है, ठीक है सर। आगे चले क्या? सीधा ये क्वेश्चन उठाया और ये एक अच्छा क्वेश्चन है, आपको बहुत सावधानी से काम करने पड़ेंगे। तैयार हो जी? यस। लिखा X Y Z limited, X Y Z limited export oriented business house based in Mumbai, the company invoices in customer currency, ठीक है, और आपको मिलने वाला है एक लाख डॉलर मिलने वाला है, और रेट सबके सब कब के दिए और कब मिलने वाला है? सितंबर में। पर रेट कब के दिए साहब? एक जून के दिए। स्पॉट रेट दिया वन मंथ पर, रेट किसका दिया? रुपीस का दिया, याद रखना। One month future and three month future. भाई साहब आप सितंबर, आपको सितंबर में मिलने वाला है और आप जून में खड़े हो, जून जुलाई, जुलाई अगस्त सितंबर, तीन महीने बाद मिलने वाला है ना। हाँ, तो भाई ये वन मंथ फ्यू फॉरवर्ड हमारे काम का नहीं है, हमारे काम का three month forward. CURRENCY FUTURE में जा रहा है तो कॉन्ट्रैक्ट साइज है चार लाख बहत्तर हजार, जून का हमारे काम का है नहीं है, हमारे काम का है सितंबर का। मार्जिन जमा करना पड़ेगा, जून को हटा दीजिए क्योंकि हमें सितंबर की बात करनी है सारे के सारे, ठीक है जी। एक सितंबर को स्पॉट रेट हो गया ये पर रुपीज है और CURRENCY FUTURE रेट हो गया ये। Comment which of the following method would be most advantage for X Y Z, forward cover, currency future या साहब हेजिंग ही मत करो, रिस्क ले लो। बताओ ये भी कोई तरीका हुआ यार, हम रिस्क मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं और ये बोलता है रिस्क ले लीजिए। चलो देखते हैं। It may be assume that variation in margin would be settled on the maturity of the future contract. ठीक है जी, ये बात समझ में आई।
सबसे पहले बात किसकी करें? सबसे पहले बात करेंगे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की। कितना डॉलर? एक लाख डॉलर। फॉरवर्ड रेट दिया है क्या? यस। कहाँ गया ये वाला? पर रेट किसका दिया? रुपीस का। करेंसी कौन सी है? डॉलर। तो डिवाइड हो जाएगा। डिवाइड करने पे इतना आ गया, कोई दिक्कत नहीं। दूसरी बात किसकी करें? फॉरवर्ड कवर इजी था। दूसरी बात करेंगे CurrencyFuture की, यही थोड़ा सा मुश्किल होता है, सोच के देखना। सर हमें किस बात का डर है? क्या मिलने वाला है? यस, डॉलर आने वाला है। जो आने वाले हैं डॉलर के गिरने का डर, पर रेट किसका दिया है? रुपीस का, तो इसका मतलब रुपीस के बढ़ने का डर। लॉन्ग पोजीशन, हमें ये देखना पड़ेगा कि रेट किसका दिया, रुपीस का शर्त लगाना है तो हम लॉन्ग पोजीशन लेंगे, पर किस पे लेंगे? रुपीस पर लेंगे। रुपीस डॉलर आने वाला है तो डॉलर के सस्ते होने का डर, पर रुपया के बढ़ने का डर। बस ये बात आपको यही बात समझनी है और कुछ नहीं। तो लिखा है currency future contract dollar one lakh receivable, it means afraid from dollar falling, but base rate is rupees, it means rupees rising. So we take long position on rupees, important, long position on rupees और buy rupees at three month future rate, ये रेट पे, ठीक है। अब सवाल है, सवाल ये है कि कॉन्ट्रैक्ट साइज किसमें दिया है? सर कॉन्ट्रैक्ट साइज दिया है रुपीस में, तो जो एक्सपोजर है ना उसको सबसे पहले हम रुपीस में कन्वर्ट कर लेते हैं। और कन्वर्ट कैसे करेंगे? एक लाख डिवाइडेड बाय, इस रेट पे बैटिंग करनी है तो एक लाख डिवाइडेड बाय ये कर लेते, तो क्या एक्सपोजर निकल के आ जाएगा? यस, टोटल इतना है। और एक कॉन्ट्रैक्ट है चार लाख बहत्तर हजार का, तो अप्रॉक्स दस कॉन्ट्रैक्ट क्या करोगे आप, लॉन्ग पोजीशन ले लोगे। मार्जिन पंद्रह हजार रुपये जमा करना है दस कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से, तो एक लाख पचास हजार मार्जिन का जमा हो गया। आपका कौन सा पोजीशन है? लॉन्ग की short? Long position on rupees है ना। ऑन सेटलमेंट डेट सबसे इंपॉर्टेंट है भाई, आपका था लॉन्ग पोजीशन, हुआ क्या? जिस आपने बैटिंग किया था इससे बढ़ेगा, और CurrencyFuture ये रेट हो गया, इससे बढ़ेगा और ये रेट हो गया, वाकई बढ़ गया, वाकई बढ़ गया, तो क्या हो गया? Profit. On settlement rate currency future rate ये हो गया, hence profit on currency future this minus this into, ये क्या है? एक रुपए पर इतने डॉलर का प्रॉफिट, एक रुपए पर इतने डॉलर का प्रॉफिट, तो टोटल मिलाकर कितने डॉलर का प्रॉफिट।
ठीक है। और जो डॉलर बैंक जो दे, जो स्टॉक एक्सचेंज देगा ना, वो डॉलर में थोड़ी पेमेंट करेगा, वो तो रुपीज़ में करेगा। तो उस दिन क्या रेट चल रहा है, स्पॉट रेट जीरो पॉइंट जीरो, तो मार्जिन का उसके इक्विवेलेंट वो रुपीज़ दे देगा। इट मीन्स मुझे डॉलर का फायदा हो रहा है, और उस दिन रेट क्या है zero point zero two one three three, तो इसके इक्विवेलेंट मुझे रुपीज़ मिल जाएंगे। मुझे स्टॉक एक्सचेंज से मिलेगा thirty five thousand four zero five. ये बात समझ में आनी चाहिए कि जो प्रॉफिट आ रहा है वो रुपीज़ में कि डॉलर में। इतना डॉलर का फायदा है एक रुपए पे, तो इतने रुपए पे कितने डॉलर का फायदा। तो चलो रिसिप्ट अंडर फ्यूचर, जो एक्सपोर्ट करोगे, एक्सपोर्ट डॉलर मिलेगा। अब तो कोई मेरा हेजिंग था नहीं, कोई फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं, तो जो डॉलर मिला उसको जो भी रेट रहा होगा, जो भी रेट रहा होगा उससे कन्वर्ट करूंगा तो इतना आएगा। स्टॉक एक्सचेंज से वेरिएशन मार्जिन मिला इतना, और जो मार्जिन मनी जमा किया था उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इतना, तो total receipt under currency future है इतना। ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल ध्यान से सुनना, समझ में ना आया तो और एक बार रिपीट करके देख लेना। नो हेजिंग तो कोई हेजिंग नहीं है, जो भी एक लाख डॉलर है उसको जो भी रेट दिया उसके हिसाब से कन्वर्ट कर लो। हालांकि इसमें कौन सा option is best, currency option, currency future is the best. ठीक है, ये क्वेश्चन अच्छा है, ये सर आपको करना पड़ेगा। और एक अच्छा क्वेश्चन करा रहा हूँ currency future का, ये वाला क्वेश्चन, इसको भी हम देख ही लेते हैं, अब देखना तो पड़ेगा ही साहब। तो चलो देखते हैं क्या लिखा। मैंने कहा था ना फॉरेक्स की क्लास तो लंबी जानी थी यार, फॉरेक्स भी पर ही तो मेहनत है। लिखा nitrogen limited UK company, UK की company is in the process of negotiating an order amounting to euro four million with a large German retailer on six month credit. क्या बोला भाई, कोई यूके की कंपनी है और वो किसी ऑर्डर की बात कर रहा है जर्मन कस्टमर से यूरो फोर मिलियन की, ठीक है। If successful this will be the first time that Nitrogen limited, जो यूके की कंपनी है, जो यूके की कंपनी है वो जर्मन फर्म को एक्सपोर्ट करेगा, एक्सपोर्ट तो मिलने वाला है। अब कौन सी करेंसी मिलने वाली है, euro four million, euro four million मिलने वाला है, ठीक है। कब मिलने वाला, छः महीने में।
ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आ गई। The following three alternatives are being considered for the managing of transaction risk before the order is final. Transaction risk को किस तरह से आप मैनेज करते हो बोल रहा है। First, invoice the German firm. बोले जर्मन फर्म जो है ना उसको जो इनवॉइसिंग कीजिए वो आप यूरो में कीजिए ही मत, वो आप पाउंड में कर लीजिए। और बोले इसके लिए आप करंट एक्सचेंज रेट को यूज कर लीजिएगा। और करंट एक्सचेंज रेट क्या है, मैं ये नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं यहाँ पढ़ रहा हूँ, स्पॉट रेट दिया है। सो ये रेट किसका, ये यूरो पर पाउंड का रेट दे रखा है, 1.1750, 1.1770, 1.1750, this is spot rate euro पर पाउंड। और साथ में 6 मंथ फॉरवर्ड दे रखा, पर फॉरवर्ड रेट नहीं देखा, स्वैप पॉइंट्स दे रखा है। और स्वैप पॉइंट असेंडिंग ऑर्डर में है कि डिसेंडिंग? सर डिसेंडिंग ऑर्डर में, डिसेंडिंग ऑर्डर में तो माइनस कर दिया। और ये सेंट्स है, सेंट्स का मतलब समझते हो ना, डिवाइडेड बाय 100 करना पैसा की तरह होता है, तो 0.6 डिवाइडेड बाय 100 किया तो ये आया, तो माइनस करने के बाद ये आया। हालाँकि यहाँ प्रीमियम शब्द भी लिखा हुआ है, और जब प्रीमियम लिखा है तो पक्का पक्का वो प्लस ही होना, चाहे असेंडिंग में है चाहे डिसेंडिंग में। आईसीएआई का ये भी सोचना है। तो इस क्वेश्चन में आईसीएआई ने दोनों ही अल्टरनेटिव करवा रखे। बोले आप एक काम करो भाई, मत देखिए प्रीमियम, प्रीमियम लिखा हो चाहे ना लिखा हो उससे मतलब नहीं, अगर डिसेंडिंग ऑर्डर में तो माइनस होगा, असेंडिंग ऑर्डर में तो प्लस होगा। फिर उन्होंने कहा नहीं नहीं, कुछ लोग प्रीमियम भी देखते हैं, अगर प्रीमियम भी देख रहे हो आप तो आप अल्टरनेटिव आंसर भी कर सकते हो। आप असेंडिंग डिसेंडिंग मत देखिए, प्रीमियम लिखा है तो वो हमेशा प्लस ही होगा, दोनों ही अल्टरनेटिव है। हम एक ही तरीके से करें भाई, डिसेंडिंग ऑर्डर में तो क्या होगा, माइनस। तो ये कौन सा रेट निकला, स्पॉट, और ये कौन सा निकला, फॉरवर्ड। अब क्या भाई, अब क्या है, अब भाई जर्मन फर्म को ये कहा जा रहा है, यूके वाली कंपनी, यूके फर्म बोलती हम एक्सपोर्ट तो कर रहे हैं लेकिन जो आई है करेंसी वो यूरो नहीं होगी, वो पाउंड होगी। अब पाउंड कितना होगी वो हम बता रहा है। अब जर्मन यूके फर्म सोच रही है 4 लाख यूरो आता, और यूरो आता रेट किसका दिया है, पाउंड का। 4 लाख यूरो आता, हम बैंक को यूरो देते थे और बैंक से बदले में पाउंड ले लेते, मतलब सर बैंक पाउंड बेचता, यस, और बेचता तो सर ये वाला रेट। करेंसी कौन सी है, यूरो, रेट किसका दिया, पाउंड, तो सर डिवाइड हो जाएगा, तो इनवॉइस अमाउंट हो जाएगा 4 लाख 1.1770, दिख रहा 1.1770, उसके हिसाब से इनवॉइसिंग अमाउंट आ गया इतना पाउंड, बस इतना पाउंड। अब आप 3 महीने बाद दो, हमको कोई दिक्कत की बात नहीं, पर हमें दीजिएगा पाउंड्स, बस बात खत्म। यह है इनवॉइसिंग, ठीक है।
तो पहला अल्टरनेटिव तो हो ही गया। दूसरा, आप इनवॉइसिंग मत कीजिए पाउंड में, आप फॉरवर्ड कवर कर लीजिए। फॉरवर्ड कवर वो भी चलेगा। चार लाख यूरो आएगा, चार मिलियन यूरो आएगा, और जो यूरो आएगा बैंक हमको से खरीदेगा और इस हिसाब से हमको पाउंड देगा। फॉरवर्ड कवर कीजिए, देख ले, ये फॉरवर्ड कवर, ये आ गया फॉरवर्ड कवर से। ठीक, ठीक है सर। तीसरा पॉइंट, अब इंपॉर्टेंट, अब काम की बात है। इनवॉइस द जर्मन, बोले आप यूरो में ही इनवॉइसिंग कीजिए, ठीक है। And use sufficient six month sterling future contract, बोले फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए to hedge the transaction risk, ठीक है। और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट के लिए फ्यूचर है कितने में चल रहा है, one point one seven six zero contract size दिया है, और बोले छः महीने बाद स्पॉट रेट और सिक्स मंथ फ्यूचर रेट ये हो गया। सबसे पहले लॉन्ग पोजीशन की शॉर्ट पोजीशन आने वाला है यूरो, यूरो के गिरने का डर, पर रेट किसका दिया है, पाउंड का, तो पाउंड के बढ़ने का डर, तो हम कौन सा पोजीशन लेंगे, लॉन्ग पोजीशन। किस रेट पर लेंगे long position, one point one seven six zero. Pound receivable, it means we afraid of, sorry, euro receivable, it means we afraid for euro falling, but base rate is pound. Then we are afraid from pound rising and we should take long position. और लॉन्ग पोजीशन आपने ले लिया, one point one seven six zero से ऊपर जाएगा। कितना यूरो है, चार लाख। कॉन्ट्रैक्ट साइज यूरो में दिया कि पाउंड में दिया, पाउंड में दिया है, बासठ हजार पाँच सौ पाउंड। तो सबसे पहले यूरो को किसमें, एक्सपोजर को हमने पाउंड में कन्वर्ट कर लिया और उसको फिर हमने कॉन्ट्रैक्ट साइज से डिवाइड किया, तो fifty four point four two contract आ रहा है, तो अप्रॉक्स 54 कॉन्ट्रैक्ट में हमने कौन सा पोजीशन ले लिया है, लॉन्ग पोजीशन। सेटलमेंट डेट को बोले ये रेट हो गया, ठीक है। तो आप जीते की हार है, one point one seven six zero से ऊपर होना चाहिए, ऊपर हो गया तो सर प्रॉफिट हो गया, यस। और प्रॉफिट हो गया तो उसको कॉन्ट्रैक्ट साइज से मल्टीप्लाई किया। आप सुनना ध्यान से, एक पाउंड पे इतने यूरो का फायदा है, एक पाउंड पे पर पाउंड, तो इतने पाउंड पे कितने यूरो, इतना यूरो। तो बैंक जो देगा, क्योंकि मैं यू, यूके का हूँ तो बैंक मुझे तो यार पाउंड चाहिए ना, जो स्टॉक एक्सचेंज है वो यूरो थोड़ी नहीं देगा, इसके इक्विवेलेंट पाउंड देगा, तो उसको कन्वर्ट कर लेंगे, तो इतना पाउंड हमको मिलेगा। कहाँ से मिलेगा, this is variation margin.
अब रिसिप्ट क्या होगा CURRENCY FUTURE से, जो 4 लाख यूरो आया उसको कन्वर्ट कर देंगे उस दिन के रेट से, और प्रॉफिट ऑन CURRENCY FUTURE आ गया। मार्जिन के विषय में कोई इन्फॉर्मेशन दिया नहीं, तो ये क्वेश्चन भी अच्छा था। बस अब एक ही टॉपिक बचा है Currency Exposure का, वो है currency option। वो भी मुश्किल है, सावधानी से बिल्कुल आराम से समझेंगे किस बात, क्या बात करो मैं currency options की, ठीक है। चलो जी अब आगे चल रहे हैं और हम कहाँ पे पहुँच रहे हैं जी, हम पहुँच रहे हैं currency option। और मैंने पहले ही कहा था ये थोड़ा सा मुश्किल है, तो इसको थोड़े से, अ, ध्यान से करना पड़ेगा, ठीक है सर। एक आध दो एग्जाम्पल करवाऊँगा, साथ में Questions भी होंगे, एक बार देख लेते हैं। ऑप्शंस, दो टाइप के ऑप्शन होते हैं, कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन। कॉल ऑप्शन का डिक्शनरी मीनिंग है राइट टू बाय, ठीक है, ठीक है। और पुट ऑप्शन का डिक्शनरी मीनिंग क्या होगा, right to sell, right to buy, right to sell. Call option कब खरीदा जाता है, जब हमको ऐसा लगता है कि रेट बढ़ने वाला फ्यूचर में, चाहे शेयर का हो चाहे करेंसी का हो। इट मीन्स हमें एक्सपेक्टेशन होता है कि प्राइस बढ़ेगा, और पुट ऑप्शन का प्राइस कम होगा, और दोनों ही कंडीशन में हमें क्या देना होता है, प्रीमियम। और ज़्यादा मैं ऑप्शन समझाने के चक्कर में नहीं हूँ, इसलिए क्योंकि ऑलरेडी आपका ऑप्शन किया हुआ है। हम सीधे एग्जाम्पल से बात करेंगे। चलो देखते हैं, एग्जाम्पल ले रहा हूँ और अच्छा एग्जाम्पल ले रहा हूँ, बिल्कुल ध्यान से समझना पड़ेगा। मान लो बेटे दो टाइप है, सुनो, ऑप्शन में दो टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, वो दोनों टाइप में आपको करवा रहा हूँ एग्जाम्पल के through, type A type B दोनों करवाऊँगा। तो सबसे पहले किस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है, टाइप ए क्वेश्चन। इसमें होता क्या सुनना, डॉलर पेबल है मान लो एक लाख डॉलर, और कब पे करना है, आज से तीन महीने बाद, ठीक है। आज रेट क्या चल रहा है, सत्तर रुपये पचास पैसे, पर आज तो पे नहीं करना, पे करना तीन महीने बाद। रेट क्या चल रहा है, सेवेंटी टू। क्या डॉलर महँगा हो सकता है? हाँ। कैसे पता लग रहा है, बैंक वाले से पूछ रहे हैं तो वो यार वो महँगा रेट बता रहा है, मतलब डॉलर महँगा हो सकता है। Currency option है, स्ट्राइक प्राइस है सेवेंटी पॉइंट टू फाइव। आपको किस बात का डर है महँगा होने का, तो आप कौन सा ऑप्शन खरीदोगे, कॉल ऑप्शन। पुट का भी प्रीमियम दिया है, पुट हमारे काम का नहीं, हम कॉल ऑप्शन खरीदेंगे। और अगर ऑप-, अगर स्ट्राइक प्राइस, अगर मार्केट में रेट सत्तर रुपये पच्चीस पैसे से ऊपर जाएगा तो हम सत्तर रुपये पच्चीस पैसे के हिसाब से डॉलर खरीद लेंगे, एक्सरसाइज कर लेंगे। अगर इससे कम गया, इससे कम गया, मेरी बात समझना, तो फिर हम कम वाले में खरीदेंगे। बात सिंपल है, ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज, नीचे जाएगा तो लैप्स, ठीक है। कौन सा ऑप्शन खरीदना, कॉल। कॉल ऑप्शन क्यों खरीदना, क्योंकि हमें ऐसा लग रहा है डॉलर का रेट बढ़ने वाला है।
रेट ऑफ इंटरेस्ट है बारह परसेंट। सर इसका क्या यूज होने वाला वो मैं बता दूंगा। और बोले price of dollar on maturity को क्या क्या हो सकता है। बोल रहा सत्तर रुपये दस पैसे भी हो सकता है, seventy one point five zero भी हो सकता है, सेवेंटी टू पॉइंट टू फाइव भी हो सकता है, उसकी प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है। ठीक है सर, अब आपको ऑप्शन के थ्रू कैसे हैज कर सकते हो, दिस इज टाइप ए। अब समझ रहे हैं, यहाँ मैं सॉल्यूशन बता रहा हूँ। सर पूछ क्या रहा, पूछिएगा बस ये कि ऑप्शन के थ्रू क्या कैसे हैज कर सकते हैं, आपका कैश आउटफ्लो कितना आएगा। ठीक है, तो मैंने लिखा क्या CURRENCY OPTION में, और मैं सिर्फ आईसीएआई के प्रेजेंटेशन की बात करूंगा। हालांकि इसको मैंने लॉजिक के साथ भी बताया है कि देखो भाई एक्चुअल में ऐसा होगा, एक्चुअल से मुझे मतलब नहीं है, मुझे मतलब है आपके नंबर से। एक्चुअल जो पढ़ना था वो आपने रेगुलर क्लास में पढ़ लिया, मुझे आपसे नंबर चाहिए और रिवीजन में सिर्फ मैं नंबर के लिए काम कर रहा हूँ, आपके, आपके मार्क्स। तो आईसीएआई का ही प्रेजेंटेशन से हम करने जा रहा है। क्या हमारा डॉलर पेएबल है? यस। तो हमें डर किसका बा-, किस बात का? डॉलर के बढ़ने का। तो क्या हम कॉल ऑप्शन खरीदेंगे? यस। कितने स्ट्राइक प्राइस? सेवेंटी पॉइंट टू फाइव, सत्तर रुपये पच्चीस पैसे। अगर सत्तर रुपये से पच्चीस पैसे से मार्केट में चला जाता है रेट तो कोई बात नहीं, हमें सत्तर रुपये पच्चीस पैसे के हिसाब से डॉलर मिल जाएगा। अगर ये कम हो जाता, सिक्सटी फाइव हो जाता, तो फिर हम लैप्स कर देंगे, सिक्सटी फाइव के हिसाब से डॉलर खरीद लेंगे। और प्रीमियम कितना देना पड़ेगा? पॉइंट फाइव। और आपसे पूछा जाएगा कि बताइए CURRENCY OPTION के थ्रू ऑप्शन हेजिंग आप करते हो तो कितना कैश आउटफ्लो होगा, कैसे करना होता है क्वेश्चन को। बेटे ऐसे ही करोगे प्रेजेंटेशन, इसका अल्टरनेटिव मैंने आपको समझाया, अल्टरनेटिव आपके काम का नहीं है। मैं सिर्फ आईसीएआई के प्रेजेंटेशन की बात कर रहा हूँ। भाई अगर सत्तर रुपये दस पैसे होता है तो क्या ऑप्शन एक्सरसाइज होगा? नहीं। तो हम डॉलर सत्तर रुपये दस पैसे के हिसाब से खरीदेंगे एक डॉलर, और साथ में प्रीमियम का तो गया गया, तो उस हिसाब से इन दोनों को प्लस करोगे तो हमें एक डॉलर का कॉस्ट कितना पड़ेगा? सेवेंटी पॉइंट फाइव फाइव। और टोटल कितना डॉलर्स है? एक लाख डॉलर्स, तो सत्तर लाख पचपन हजार रुपए का खर्च हो रहा है। अगर सेवेंटी वन पॉइंट फाइव जीरो हो गया तो फिर भाई हम सेवेंटी वन पॉइंट फाइव जीरो को क्यों खरीदेंगे? हम सत्तर रुपये पचास पैसे में ही डॉलर खरीदेंगे, प्रीमियम पैंतालीस पैसे, तो ये कॉस्ट पड़ा। अगर सर ये हो गया तो सत्तर लाख सत्तर हजार रुपये खर्च हो सकता। इट मीन्स मेरा कैश आउटफ्लो इतना भी हो सकता है, इतना भी हो सकता है, इतना भी हो सकता है। इतना होने का प्रोबेबिलिटी कितना है? थर्टी परसेंट। इतने होने का कैश प्रोबेबिलिटी और इतने होने का प्रोबेबिलिटी, तो क्या एक्सपेक्टेड कैश आउटफ्लो निकाल सकते हो? यस। और ये निकाल लिया आपने एक्सपेक्टेड कैश आउटफ्लो।
पर क्या हमें प्रीमियम एडवांस में देना पड़ रहा है? हाँ। कितना प्रीमियम देना पड़ रहा है भाई? हमें प्रीमियम देना पड़ रहा है 45 पैसे एक डॉलर पे, तो एक लाख डॉलर पे 45,000। सब प्रीमियम तो यही कंसीडर कर लिया ना आपने बेटे, प्रीमियम तो कंसीडर कर लिया, लेकिन एक बात सोचो ना, प्रीमियम आज देना पड़ रहा तो उस पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी तो लेना पड़ेगा। तो 45,000 पे 12% तीन महीने का अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, तो टोटल मेरा cash outflow in currency option ये आ रहा है। ठीक है, इस टाइप का क्वेश्चन आता है, तो ये हमको करना था, ये मैंने समझाया। और अब बात करते हैं टाइप बी। दो टाइप है, मुझे दोनों टाइप आपको समझाना। टाइप बी, टाइप बी में क्या होगा सुना, डॉलर पेबल कितना है एक लाख, स्पॉट रेट दे रखा, थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट दे रखा। क्या डॉलर महँगा मिलने वाला तीन महीने बाद? जी हाँ। Currency ऑप्शंस अवेलेबल है, कॉन्ट्रैक्ट साइज दिया है नौ हजार डॉलर, स्ट्राइक प्राइस दिया है सेवेंटी वन। क्या मुझे डॉलर पे करना है? हाँ। किस बात का डर? डॉलर के बढ़ने का डर, मतलब मुझे लग रहा है डॉलर बढ़ ना जाए, तो कौन सा ऑप्शन? कॉल ऑप्शन। ठीक है, तो पुट ऑप्शन हमारे काम का नहीं है, हम बात सिर्फ किसकी करेंगे? कॉल ऑप्शन के। Which option is better, currency option, forward cover? तो सबसे पहले बात हम Currency option का कर ले, फॉरवर्ड कवर की बात बाद में करेंगे। ठीक है, सबसे पहले आपको ये दिखाना पड़ेगा कि आप कॉल ऑप्शन खरीद रहे हो कि पुट ऑप्शन। क्या डॉलर बढ़ने वाला, तो वो थ्योरी आपको लिखना पड़ेगा। डॉलर पेबल है तो डॉलर के बढ़ने का डर, तो हम कॉल ऑप्शन खरीद रहे हैं, एक्सरसाइज प्राइस है 71 और प्रीमियम जा रहा है 60 पैसा। यहाँ तक ठीक है। अब यार कॉन्ट्रैक्ट साइज है 9000 डॉलर, तो एक लाख डिवाइडेड बाय नौ हजार, एक लाख, तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स आ गया 11.11 कॉन्ट्रैक्ट्स। फ्यूचर में जब कॉन्ट्रैक्ट्स निकालते थे ना, तो हम राउंडेड ऑफ कर देते थे 11 कॉन्ट्रैक्ट, या फिर 0.5 से ऊपर आए तो 12 कॉन्ट्रैक्ट। हम करेक्ट पर बैटिंग नहीं करते थे, बिल्कुल एक्यूरेट पे बैटिंग नहीं करते थे। हम कहते थे यार अप्रॉक्स 12 कॉन्ट्रैक्ट पे बैटिंग कर सकते हैं, अप्रॉक्स 11 कॉन्ट्रैक्ट पे बैटिंग। ऑप्शन में ऐसा नहीं है, ऑप्शन में जो फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन उसको आपको इग्नोर करके इस पे हमको फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ता है। हम जो बच्चा होल नंबर है ना उसी पे कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। It means हम कॉल ऑप्शन किस पे खरीदेंगे? 11 कॉन्ट्रैक्ट। तो 9000 डॉलर इंटू 11 कॉन्ट्रैक्ट, तो 99,000 डॉलर हैच कर लिया किसके से? Currency option से। और it means हम 71 के हिसाब से 99,000 डॉलर खरीदेंगे ही खरीदेंगे, ये तो फाइनल हो गया। प्रीमियम का अलग से जोड़ लेंगे, कोई दिक्कत नहीं।
मतलब सर 71.60 के हिसाब से या 71.60 के हिसाब से हम 99,000 डॉलर खरीदेंगे, ये फाइनल हो गया। लेकिन बात है प्रीमियम का चाहो तो हम अलग से भी कर लेंगे, हम 71 के हिसाब से 99,000, लेकिन 1000 डॉलर के लिए क्या करें? तो बेटे बचे हुए के लिए आपको फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा और किस, कितने के हिसाब से 72.7 covered through forward contract 72.75 के हिसाब से। तो 99,000 डॉलर 71 के हिसाब से खरीदेंगे, किसके थ्रू? Currency option. 1000 डॉलर खरीदेंगे फॉरवर्ड रेट पर और प्रीमियम भी पे करना पड़ेगा। और प्रीमियम कब पे करना पड़ेगा? आज। तो 90 आज प्रीमियम सर उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी तो आना चाहिए, आना चाहिए, पर यहाँ रेट नहीं दिया तो इग्नोर कर देते। तो टोटल कैश आउटफ्लो इतना। इसकी अपेक्षा हम सीधा फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करें तो इतना कैश आउटफ्लो है। कैश आउटफ्लो किस में कम है सर? Currency option. तो which option is better? Currency option. ठीक है जी। तो जो CRENCY OPTION अभी पढ़ा है, क्या हमें ऑप्शन हेजिंग बोलते हैं, क्या हमें इस पे Questions बना लेने चाहिए? हाँ सर बनाते हैं, चलो देखते हैं। लिखा एक्स लिमिटेड एक यूएस फर्म है और जरूरत है pound 3 lakh in 180 days. मतलब सर, मतलब कोई यूएस फर्म होगी यूके में, पे करना है पाउंड 3 लाख 180 डेज में, ठीक है। उसके लिए हमें डॉलर चाहिए। अभी रेट है एक पाउंड इज इक्वल टू, और 180 दिन बाद 1.9 से, मतलब डॉलर पर पाउंड दिया है 1.96। रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा 180 days deposit rate, 180 days borrowing rate, UK US, UK US. इसके अलावा कॉल ऑप्शन भी अवेलेबल है। पाउंड का एक्सपायरी हो रहा है 180 डेज और एक्सरसाइज प्राइस है 1.97 और प्रीमियम है 0.04। कॉल ऑप्शन ही चाहिए हमको, किस बात का डर? क्योंकि हमें पे क्या करना है? पाउंड, तो पाउंड के बढ़ने का डर, तो कॉल ऑप्शन। और बोल रहा है कि यार 180 दिन बाद ये रेट हो सकता है, प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है। ये टाइप ए क्वेश्चन हो गया, टाइप ए। बताइए कौन सा स्ट्रेटेजी अच्छा है। सबसे पहले बात किसकी कर रहा है? फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। कितना पाउंड? 3 लाख पाउंड। कितने के हिसाब से? 1.96 पाउंड का ये रेट दिया, सीधा मल्टीप्लाई कर दीजिए, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट आ जाएगा, इजी है। दूसरा क्या है? मनी मार्केट हैज। भूल गए होगे, मैं मनी मार्केट हैज याद दिला रहा हूँ। क्या पाउंड पेबल है? यस। क्या लाइबिलिटी है? यस। तो एसेट क्रिएट करना पड़ेगा, मतलब इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। और इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है? यूएस में। ओहो, नहीं यूएस वाले तो हम हैं यार, ठीक है, हमें यूके में इन्वेस्टमेंट करना, मतलब देना तो है पाउंड, मतलब लाइबिलिटी है तो एसेट क्रिएट करना पड़ेगा। यूके में हमें इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा और यूके का इन्वेस्टमेंट का रेट कितना है, 4.5%। अब इस पे डिस्प्यूट है, इन्वेस्टमेंट कितने महीने, 6 महीने 180 दिन के लिए करना है। तो सर ये जो रेट है ये 180 दिन का है कि 1 ईयर का है? जनरली क्या करते हैं हम इसको पर एनम मानते हैं जनरली, पर इसमें आईसीएआई ने कहा कि ये रेट है ही 6 महीने का, लिखा तो है 180 डेज डिपॉजिट रेट, पर लिखा तो होता है फॉर 180 डेज, हम इसको पर एनम मानते हैं, पर इस क्वेश्चन में इसको आपको ये रेट 6 महीने का ही लेना, आईसीए याद करना, ये क्वेश्चन में आपको 6 महीने का ही लेना पड़ेगा, मेरे हिसाब से बात नहीं चलेगी। ठीक है सर, तो यूएस में हम यूके में क्या करेंगे, डिपॉजिट। आज 3 लाख पाउंड नहीं, उससे कम ही डिपॉजिट करना पड़ेगा, मतलब सर डिवाइडेड बाय 1.045 करेंगे, यस, और जो डिपॉजिट करेंगे जिसके लिए जितना पाउंड लगेगा उतना पाउंड हमें खरीदना पड़ेगा आज के रेट पर, तो उतने डॉलर की जरूरत पड़ेगी और वो डॉलर हम यूएस से बोरो करेंगे। This is money market, देख ले एक बार। Calculation of amount to be invested in UK money market, ये वाला मैं नहीं ले रहा हूं, मैं आईसीएसआई 3 लाख डिवाइडेड बाय, तो ये आ गया। और ये जो आया इसको चेंज कर लेना, इसको आप स्पॉट रेट पे खरीदोगे तो टोटल मिलाकर ये इतना डॉलर लगेगा। इस पे फोकस करना, ये हमारे काम की बात नहीं होगी, मैं आईसीएआई के हिसाब से चलूँ। और इतना डॉलर हमको बोरो करना पड़ेगा, इतना, इसको चेंज कर देना, इतना डॉलर बोरो करना पड़ेगा कहाँ से, यूएस मनी मार्केट के 5.5% के हिसाब से, तो ये है 5.5% पूरे 180 डेज का, तो ये है मेरा cash outflow as per money market has. ठीक है, ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट, ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में कैश आउटफ्लो टेबल बनाना पड़ेगा, टेबल मैंने आपको समझा चुका हूँ। ये रेट है डॉलर 1.97 से ऊपर होगा तो हम एक्सरसाइज कर लेंगे, 1.9 हुआ तो ऑप्शन लैप्स हो जाएगा, हमें 1.91 के हिसाब से खरीदना है, प्लस प्रीमियम तो हमें एक डॉलर इतने का पड़ा, तो डॉलर five lakh eighty five thousand, तो इसको दिस और ये पाउंड 3 लाख, एक पाउंड हमें पड़ रहा है 1.95 डॉलर का, तो 3 लाख पाउंड कितने का और उसकी प्रोबेबिलिटी। ऐसे 1.95 हुआ तो भी हम एक्सरसाइज नहीं करेंगे, इन दोनों को जोड़ देंगे। अगर 2.05 हुआ तो हम एक्सरसाइज कर लेंगे, हमें 1.97 रेट पड़ेगा प्लस ये तो 2.01।
और ये हमारा आ गया कैश आउटफ्लो। लेकिन प्रीमियम जो दिया उस पर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी तो कंसीडर करना पड़ेगा। मैं I C S, I C A I के हिसाब से चलूँ तो ज़्यादा अच्छा है, और आई सी ए आई के हिसाब से कितना पाउंड, थ्री लाख, और एक पाउंड पे पॉइंट जीरो फोर डॉलर, तो तीन लाख पाउंड पे कितना डॉलर, और इसको कितने परसेंट के हिसाब से फाइव पॉइंट फाइव परसेंट, पूरा साल भर का प्रीमियम, वन एटी डेज का प्रीमियम लिया तो 660, तो टोटल मेरा cash outflow in currency option ही आ गया। ठीक है, ठीक है, टाइप ए है और नो हेजिंग में तो कुछ है ही नहीं है। तीन lakh pound into one point nine six, one point nine six नहीं यार, ये तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट हो गया। आपको एक्सपेक्टेड रेट निकालना पड़ेगा और उससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगर हेजिंग नहीं कर रहे हैं तो क्या हो सकता है, हेजिंग नहीं कर रहे हैं तो हमारा अंदाजा है कि रेट ये हो सकता है, एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट, और तीन लाख इंटू ये किया तो फाइनल ये आ गया। और मालूम है आंसर क्या दे रहा है, नो हेजिंग इज बेटर. भाई नो हेजिंग मतलब रिस्क तो है ना, हमें रिस्क से ही तो बचना है, पर ठीक है आई सी ए आई का Question इसमें हम कुछ कर ही नहीं सकते। और एक Question, और Question है आपके सामने, अच्छा Question है, एक बार रीड करें। यस, आ, ये Question अच्छा Question है, बार बार बोल रहा हूँ, बिल्कुल ध्यान से समझना पड़ेगा। इस Question में बच्चे ज़्यादातर फंसे और मैंने जितने भी अच्छे Question है फॉरेक्स के सब की सब डिस्क्रिप्शन में, मतलब सर ढंग से समझना है, ढंग से समझना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिस्ट दे रखा है। सर ये Question हमको अच्छे से समझना है तो इसका भी सॉल्यूशन मैंने करवा रखा अच्छे से, इसमें आधा घंटा लगाया होगा समझाते हुए, तो वो भी डिस्क्रिप्शन में। पर अभी क्या आपके पास एक Question के लिए आधा घंटा का टाइम है? नहीं है। ठीक है सर, चले आगे। यस, लिखा ए लिमिटेड ऑफ यूके ने इंपोर्ट किया है सम केमिकल वर्थ इतने डॉलर में इंपोर्ट किया है। तो सर यूके ये मैं बना लेता हूँ, इससे मुझे आसानी होती है। और यूएस, यूके ने सर इंपोर्ट किया है और पेमेंट किसका करना है, डॉलर, और डॉलर कितना, three six four eight nine seven, इतने डॉलर्स का पेमेंट करना है। ठीक है, अब पेमेंट कब करना है सर, छः महीने में पेमेंट करना है। The relevant spot rate, payment करना है डॉलर का, रेट दिया है पाउंड का, बस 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 यही एक फंसाने वाली चीज़ है, बाकी कुछ नहीं इस Question में। पेमेंट करना है डॉलर का, रेट अगर डॉलर का देता तो बात समझ में आती, पर रेट किसका दिया, पाउंड का, तो सोच समझ के काम करना पड़ेगा।
बोरिंग रेट यूके और यूएस का seven percent, six percent and deposit rate साढ़े पाँच परसेंट, साढ़े, इसको मैंने इस तरह से लिख दिया ताकि मुझे दिक्कत ना हो। यूके में बोरिंग रेट, डिपॉजिट रेट दिया हुआ है और यूएस का भी। अब ये जो बात है ये किसकी है, Currency option की। तो सर जब हम Currency option पढ़ेंगे ना तब इस मैटर पे बात करेंगे। यस, पहला ऑप्शन क्या है, फॉरवर्ड कवर। फॉरवर्ड कवर बड़ा सिंपल है, कितना पेमेंट करना है तो रेट पेमेंट करना मतलब यूके फर्म को डॉलर खरीदना पड़ेगा, पर रेट किसका दिया, पाउंड का। बैंक पाउंड खरीदेगा, अगर बैंक पाउंड खरीदेगा तो कौन सा वाला रेट आपको लेना पड़ेगा, ये वाला। सर बैंक पाउंड खरीदेगा मतलब आप डॉलर खरीदोगे और बैंक को पाउंड दोगे, तो ये जो बैंक है ना वो तो पाउंड खरीद रहा है ना, खरीदने का रेट ये वाला है, ठीक है। यहाँ कौन सी करेंसी है, डॉलर, रेट किसका है, पाउंड का, तो मल्टीप्लाई की डिवाइड, डिवाइड, तो ये डिवाइड हो गया। इतना छः महीने बाद तो इतने पाउंड पेबल है। मैंने कहा ना सिर्फ रेट में प्रॉब्लम है बेटे, बाकी और किसी चीज में नहीं। दूसरा मनी मार्केट है, पेमेंट कहाँ, यूएस में पेबल है मतलब लायबिलिटी है, लायबिलिटी तो एसेट क्रिया मतलब इन्वेस्टमेंट करना है यूएस में, और यूएस में इन्वेस्टमेंट का रेट क्या है सर, यूएस में इन्वेस्टमेंट का रेट है साढ़े चार परसेंट, पर हमें इन्वेस्टमेंट कितने महीने के लिए करना, छः ही महीने के लिए करना, तो साढ़े चार का था, तो जो भी आएगा divided by one point zero two two five. अब जितना भी डॉलर लगेगा उतना डॉलर खरीदेंगे आज के रेट पे, तो जितना पाउंड लगेगा उतना पाउंड हम बोरो करेंगे। तो ये मनी मार्केट भी सिंपल है। इतना डॉलर हम, हमें चाहिए तीन महीने बाद इस रेट से, तो इतना डॉलर हमको जमा करना पड़ेगा। अब इतना डॉलर हम खरीदेंगे किस रेट से, स्पॉट रेट से, डिवाइड ही होगा, और कौन सा रेट आएगा, ये वाला रेट आएगा, ठीक है। तो इतना पाउंड लगेगा, और ये जो पाउंड लगेगा हम मार्केट से सात परसेंट के हिसाब से हम बोरो करेंगे, तो cash outflow as per money market है ये आ रहा है, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट है Currency option, इससे ही ध्यान से समझना है, बाकी और कुछ नहीं। अब सुना, लिखा currency options are available under which one option contract is pound बारह हजार पाँच सौ। एक कॉन्ट्रैक्ट है बारह हजार पाँच सौ का, और प्रीमियम देना है, स्ट्राइक प्राइस एक्सेसिव, आपको एक pound one point dollar one point seven zero मिल जाएगा एक पाउंड में, पर प्रीमियम देना पड़ेगा कॉल ऑप्शन के लिए और पुट ऑप्शन के लिए। तो अभी हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि कॉल ऑप्शन खरीद रहे कि पुट ऑप्शन। ओके, हाँ चलो जी, सबसे पहले हमें ये डिसाइड करना है कि कॉल ऑप्शन की put option. Sir dollar payable है तो कॉल ऑप्शन, हाँ, पर रेट पाउंड का दिया है, डॉलर पेबल है, डॉलर के बढ़ने का डर, पर पाउंड के गिरने का डर, तो फिर भाई पुट ऑप्शन हो जाएगा। बेस क्या है? पाउंड है, तो पुट ऑप्शन। और पुट ऑप्शन में प्रीमियम कितना है सर? ये अब आया समझ में? यस, यही यही मुश्किल है, बाकी और कुछ नहीं। तो सर एक बार दिखाओगे क्या? यस, डॉलर पेबल, डॉलर के बढ़ने का डर, पर बेस रेट क्या है? पाउंड, तो पाउंड के गिरने का डर, तो हमने पुट ऑप्शन खरीदा है, एक्सरसाइज प्राइस है ये और प्रीमियम है ये। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं सर। अब यहाँ से खेल है इंपोर्ट, हमें पेमेंट कितना करना है? इतना डॉलर, कॉन्ट्रैक्ट साइज दिया है पाउंड में, तो सर या तो हम इसको पाउंड में कन्वर्ट कर ले या तो इसको पाउंड में, कुछ भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने क्या किया है, मैंने इसको पहले पाउंड में कन्वर्ट कर लिया 1.70 के हिसाब से। तो यार मेरा इंपोर्ट प्रोसीड्स ये आया, इतना पेबल है एक्चुअल में मेरा, इतना पाउंड, तो इसके हिसाब से मैंने नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकाल लिया। अल्टीमेटली आप ऐसे भी कर सकते थे कि पाउंड बारह हजार पाँच सौ इंटू वन पॉइंट सेवन जीरो, तो कितना डॉलर का एक कॉन्ट्रैक्ट, तो सर डॉलर इक्कीस हजार दो सौ पचास का एक कॉन्ट्रैक्ट, और कितने dollar sir, dollar three six four eight nine seven का पेमेंट करना है। तो उस हिसाब से three six four eight nine seven divided by इक्कीस हज़ार दो सौ पचास, इस हिसाब से अप्रॉक्स सेवनटीन कॉन्ट्रैक्ट इसमें भी आ जाता। वन सेवन के लिए क्या करेंगे हम, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, तो सेवनटीन इंटू इक्कीस हज़ार दो सौ पचास, तो Currency OPTION के थ्रू हमने कवर कर लिया dollar three six one two five zero. इसका मतलब क्या हुआ सर, इसका मतलब ये हुआ सर कि dollar three six one two five zero dollar आपका कवर हो चुका है, वो आपको वन पॉइंट सेवन जीरो के हिसाब से मिल जाएगा। लेकिन बचा कितना, बचा कितना, तो sir three six four eight nine seven minus three six one two five zero, हमें डॉलर थ्री सिक्स फोर सेवन के लिए कौन सा कवर करना पड़ेगा, फॉरवर्ड कवर करना पड़ेगा। पहले दो बातें कर ले, बात समझते हैं। We should cover three six two five zero for this, इसके लिए हमको इतना पे करना, और ये किसके थ्रू हमने कवर कर लिया है, Currency OPTION के थ्रू। रिमेनिंग जो अनहेज पोर्शन है वो किसके थ्रू कवर करेंगे हम, फॉरवर्ड कवर और फॉरवर्ड रेट से डिवाइड करने के बाद उसके लिए हमें इतना पाउंड लगेगा। दो चीज़ें तो कंफर्म हो गई। एक तो भाई हमने कुछ जो होल नंबर है उसके लिए हमें पाउंड दो लाख बारह हज़ार पाँच सौ लगेगा, ये Currency OPTION के थ्रू हमने कवर कर लिया। और ये किसके थ्रू कवर कर रहा है सर, ये हमने फॉरवर्ड कवर के थ्रू कवर कर, फॉरवर्ड कवर हो गया। अब तीसरा इंपॉर्टेंट है प्रीमियम अमाउंट।
तो बताओ आप पाउंड बारह हजार पाँच सौ इंटू सत्रह, मतलब पाउंड दो लाख बारह हजार पाँच सौ, पाउंड दो लाख बारह हजार पाँच सौ आपने कवर कर रखा है इसके थ्रू CRENCY OPTION। तो इसमें प्रीमियम भी तो देना पड़ेगा, और प्रीमियम है dollar zero point zero nine six पर पाउंड। एक पाउंड पे आपको dollar zero point zero nine six premium देना पड़ रहा है, तो इतने पाउंड पे कितने डॉलर का प्रीमियम, दिस इंटू दिस, तो इतने डॉलर। कुछ बच्चे कहते हैं सर यहाँ पाउंड है यहाँ डॉलर है, तो आंसर क्या आएगा? आंसर बेटे कॉमन सेंस लगाओ ना, एक पाउंड पे इतने डॉलर प्रीमियम, तो दो लाख बारह हजार पाउंड पाँच सौ पाउंड पे कितने डॉलर का प्रीमियम, तो ये आ गया डॉलर बीस हजार चार सौ। ये प्रीमियम कब देना है? आज, आज। तो सर आज भी तो डॉलर खरीदना पड़ेगा ना। हाँ ना भाई, प्रीमियम देना, डॉलर में जमा करना तो डॉलर खरीदना पड़ेगा। तो आज के रेट से डिवाइड किया तो प्रीमियम के लिए हमें इतना पाउंड लगेगा। तो दिख ही रहा होगा टोटल हमारा एक तो जा रहा है दो लाख बारह हजार पाँच सौ, एक टू थ्री फाइव नाइन और एक बीस हज़ार चार सौ प्रीमियम का। तो टोटल कैश आउटफ्लो कितना है? इतना। हालाँकि प्रीमियम पे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी आना चाहिए, पर यहाँ नहीं ले रहा तो कोई दिक्कत की बात नहीं। दिस इज CRENCY OPTION का बेहतरीन Question. दो टाइप के Question आते हैं CRENCY OPTION में, वो दोनों टाइप आपको आना चाहिए तब भी होगा। ठीक है जी। तो ये था हमारा ट्रांजैक्शन एक्सपोजर का हैज किस तरह से किया जाता है। ठीक है, अगले पॉइंट पे बढ़ रहा है और अब हम बात कर रहे हैं CANCELLATION ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है जी सर। और CANCELLATION ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में हम अलग-अलग, अब इसमें भी सब पार्ट है बहुत सारे, CANCELLATION on maturity, CANCELLATION before maturity, extension on maturity, आप बिफोर एक्सटेंड कर रहे हो, ओवरड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, और सबसे इंपॉर्टेंट है जो अक्सर पूछा जा रहा है, CANCELLATION and extension after maturity। जो पहले पंद्रह दिन का टाइम हुआ करता था, इट मीन्स मैं इन दोनों की ही बात कर रहा हूँ। इस पे अमेंडमेंट है तो इसको थोड़े ध्यान से सुनना पड़ेगा। अमेंडमेंट कुछ नहीं, दिन में है, आजकल तीन दिन हो गया। और सर वो रूल एट है कि रूल फोर, वो डिस्कस करूँगा ना जब मैं यहाँ पहुंचूँगा। सबसे पहले बात किसकी कर रहे हैं? CANCELLATION ऑन मैच्योरिटी। चलो कुछ लिखवाने से पहले बात ही हो जाए। CANCELLATION, क्या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो सकता है? हो सकता है। तो हो क्या रहा, आज कौन सी तारीख है? एक एक दो हजार इक्कीस। आपने इंपोर्ट किया है राम ने, तो पेमेंट करना है डॉलर एक लाख तीन महीने बाद, मतलब एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को। मन से लिखा हूँ, हालाँकि एक अप्रैल नहीं होगा, तीन महीने बाद थर्टी फर्स्ट मार्च, पर एक अप्रैल ड्यू डेट।
कितने में? राम ने कहा कि ठीक है भाई मिस्टर है, हम आपको तीन महीने बाद पेमेंट करेंगे, लेकिन हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं। और हम बैंक के पास गए और हमने कहा बैंक आप हमें डॉलर बेचोगे क्या? बैंक कहता हाँ जी हम आपको डॉलर बेचेंगे, कितने के हिसाब से? 75। बैंक ने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है राम को डॉलर बेचने का, और कब कब बेचना है? एक अप्रैल को, कितने के हिसाब से? 75 के हिसाब। मैच्योरिटी डेट को एक अप्रैल को कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया और उस दिन इंटर बैंक रेट 72.5, 72.75, मार्जिन है 0.1%, कैलकुलेट CANCELLATION CHARGES। एक बात अच्छे से समझ लीजिए कि बैंक ने कॉन्ट्रैक्ट किया था डॉलर बेचने का, तो अगर आप उस दिन आते बोलते नहीं हमको नहीं चाहिए डॉलर, बैंक का ऐसा नहीं है, आप झूठ मूठ में खरीद लीजिए हमसे डॉलर, बैंक डॉलर बेचेगा, कॉन्ट्रैक्ट किया तो बेचेगा, आपको नहीं चाहिए ना आपसे वापस खरीद लेगा। That's it. मतलब एक बेचने का रेट एक खरीदने, अपोजिट रेट में कैंसिल हो जाता है। मतलब सर कौन सा वाला रेट? ये वाला खरीदने का रेट, और इसलिए इंटर बैंक है, इसमें मार्जिन क्या हो जाएगा? माइनस। जो भी डिफरेंस आएगा या तो बैंक कस्टमर से वसूल करेगा उसको कैंसिल, या तो फिर कस्टमर को पेमेंट करेगा, यही बात और कुछ नहीं। सेलिंग रेट ऑफ बैंक कितने में कॉन्ट्रैक्ट हुआ था? 75। कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना है, एक सेलिंग रेट है तो दूसरा कौन सा रेट आ जाएगा? बाइंग रेट। और buying rate of bank, bank के एंगल से सोचना ये है, इसमें से क्या हो जाएगा? मार्जिन माइनस, जो भी डिफरेंस आएगा वो बैंक को फायदा है, बैंक को फायदा है उसको मल्टीप्लाई कर दी तो बैंक वसूल करेगा किससे? कस्टमर से। कितना, और इसी को आप क्या नाम दोगे? CANCELLATION CHARGES। सिंपल सी बात है भाई, बिल्कुल इसी काटना है, कैंसिल करना तो अपोजिट रेट लेना होता है। दूसरा एग्जांपल देखते हैं, एक्सपोर्ट किया है तो हमें मिलने वाला है डॉलर एक लाख मिलने वाला, तो मैंने बैंक के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया कि बैंक जो मिलेगा ना आप हमसे खरीद लेना, मतलब बैंक ने खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया होगा, बाइंग कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बैंक कितने में? 75.50। ड्यू डेट को कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो रहा है, उस दिन रेट ये था, तो बैंक ने खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया है तो उसको काटने के लिए अपोजिट सेलिंग और मार्जिन इसमें क्या हो जाएगा? प्लस, बस आंसर निकालते हैं। बैंक ने खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया था, बैंक बेचेगा this rate plus margin. Bank खरीद रहा है महँगे में, बेच रहा है सस्ते में, इस चक्कर में बैंक को तो लॉस हो गया। तो बैंक अब क्या करेगा, जो भी डिफरेंस अमाउंट है बैंक बुलाएगा कस्टमर को, कहेगा आपका तो फायदा हो गया, ये ले जाओ पैसे, या तो कस्टमर से वसूल होगा या तो कस्टमर को पे करना पड़ेगा। ठीक है जी। CANCELLATION ऑन मैच्योरिटी कुछ भी नहीं है। CANCELLATION ऑन मैच्योरिटी में आपको देखना पड़ेगा कि बैंक का सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट है कि बैंक का खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट है। अगर बैंक का बेचने का कॉन्ट्रैक्ट है तो बैंक बेचेगा जिस रेट पे बात हुई थी और बैंक वापस खरीद लेगा ड्यू डेट के स्पॉट रेट पे।
अगर बैंक का बेच खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट तो बैंक खरीदेगा फॉरवर्ड रेट पे और बैंक वापस बेच देगा उस दिन के स्पॉट रेट पे, ड्यू डेट के। जो भी डिफरेंस आएगा वो या तो रिकवर होगा किससे, कस्टमर से, या तो पेबल होगा किसको, कस्टमर को। अगर अमाउंट रिकवर है कस्टमर से तो इसको आप क्या नाम दोगे, CANCELLATION चार्जेस। आसान, यस। चले जी आगे एक एग्जांपल के थ्रू बात करते हैं। राम मिस्टर है, राम ने इंपोर्ट किया है तो डॉलर पेबल है डॉलर एक लाख, देना है डॉलर। आ कब है, तीन महीने बाद ड्यू डेट है थर्टी फर्स्ट मार्च। ये अच्छे से समझना, मैं बात कर रहा हूँ CANCELLATION बिफोर मैच्योरिटी को ध्यान से समझना पड़ेगा, ठीक है सर। थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 को ड्यू डेट है। बैंक ने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, राम को बैंक बेचेगा, बोले हम आपको बेच देंगे, और कितने में, बोले तीन महीने बाद, किस रेट पे, बात हो चुकी है seventy two point five zero, यहाँ तक ठीक है। आज की डेट कौन सी है, एक एक, और ड्यू डेट कौन सी है, ये वाली, ठीक। अब जब एक जनवरी को बैंक ने बोला था कि हम आपको बेच देंगे, अब क्या हो रहा, अब करीब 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 एक महीने हो चुके हैं, अभी भी दो महीने बाकी हैं। लेकिन तब राम को ये लगा नहीं यार, जो मुझे चाहिए था डॉलर अब नहीं चाहिए, किसी वजह से यूक्रेन वगैरह में कुछ हो गया उसकी वजह से अब मेरा, मुझको डिलीवरी मिलने वाली नहीं है, तो मैं क्या करूँगा डॉलर खरीद के। तो राम को पहले ही इस डेट का इंतजार ही नहीं करना, इसी डेट में पता लग गया राम को कि मुझे डॉलर की ज़रूरत ही नहीं, और बैंक के पास गया और बैंक से बोल रहा सुनो ना बैंक, मुझे डॉलर की ज़रूरत नहीं है, हालाँकि मैच्योरिटी को अभी दो महीने बाकी है। बैंक कहेगा ऐसा नहीं है, मैंने बेचने के लिए बोला था, मैं तो बेचूँगा और आज ही बेचूँगा और आपसे वापस खरीद लूँगा। तो राम ने कहा ठीक है, आप बेच देना बैंक इतने का और वापस खरीद लेना इतने में। बोले नहीं, ये रेट नहीं चलेगा, दोनों रेट एक ही रेट के चाहिए। मैंने कहा मतलब? बोले मतलब ये है कि ये रेट कौन सी डेट का है? हमने कहा ये रेट है थर्टी फर्स्ट मार्च का, तो उस ये कौन सा रेट है? बोले सेलिंग रेट। अगर सेलिंग रेट थर्टी फर्स्ट मार्च का है तो जो खरीदने का रेट है वो भी थर्टी फर्स्ट मार्च का ही होना चाहिए। मतलब मैंने कहा मैं तो यहाँ खड़ा हूँ, थर्टी फर्स्ट मार्च के लिए मुझे वहाँ तक जाना पड़ेगा ना, मैं कॉन्ट्रैक्ट तो आज ही कैंसिल कर रहा हूँ। बोले यहाँ भी अवेलेबल होगा थर्टी फर्स्ट मार्च का। मैंने कहा कैसे? बोले ये देखो, ये है आज का, ये है यहाँ का और ये है यहाँ का, तो ये तो रेट है ना आपके पास थर्टी फर्स्ट मार्च का। अच्छा मैंने कहा ये बात है। बोले हाँ, और आपका रेट एक सेलिंग है तो एक रेट बाइंग रेट है, तो इसका आपको फॉरवर्ड रेट निकालना पड़ेगा। क्या ये स्वैप पॉइंट है? यस। असेंडिंग ऑर्डर में है? यस। तो ये क्या हो जाएगा? प्लस, तो टू मंथ फॉरवर्ड रेट निकल जाएगा। पर ये कौन सा निकलेगा? इंटरबैंक, और इसमें मार्जिन क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। पूरी पिक्चर ये समझ में आई कि जब भी कॉन्ट्रैक्ट कटेगा दोनों ही रेट एक ही रेट के होने चाहिए, ठीक है।
Selling rate, spot rate, swap two month वाला, तो ये प्लस होके ये आ गया, मार्जिन माइनस हो गया तो ये आ गया, जो भी डिफरेंस आएगा this is cancellation charges. Sir ये तो आसान काम हुआ, यस। तो फाइनली बात क्या समझ में आई, फिर से देखो सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट है कि बाइंग, अगर सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट है तो बैंक पक्का पक्का सेल करेगा और वापस बाई करेगा, लेकिन किस रेट पे, this is important, forward rate of due date available on cancellation rate, बाकी सारी चीजें वही है। अब बात किसकी करेंगे, अब बात करेंगे एक्सटेंशन ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं, इसके ज़्यादा बड़े क्वेश्चन नहीं होते, एक ही क्वेश्चन होगा जो बड़ा होगा, वो बात करेंगे हम ओवरड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। अभी तो आसान आसान का। एक्सटेंशन ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कुछ नहीं है, आपको ओरिजिनल फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना पड़ेगा और न्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट फिर से मैड होगा नए रेट पे। एग्जाम्पल के तौर पे आपने इंपोर्ट किया तो आपको पेमेंट करना है थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 को, ठीक है। बैंक ने कहा कि हम आपको भेज देंगे 75.50 की, लेकिन मैच्योरिटी डेट को कस्टमर आया यहाँ, वो बोलता है सुनो सुनो सुनो, जो हमें जो डॉलर चाहिए था ना वो अभी नहीं चाहिए, वो एक महीने बाद चाहिए इस रेट में। तो बैंक कहेगा कि ठीक है, वो एक महीने बाद का बाद में, सबसे पहले यहाँ कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कीजिए, और कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करे तो जैसे कि वैसा सेलिंग रेट ऑफ बैंक क्या है ये, और बाइंग रेट ऑफ बैंक क्या आ जाएगा ये, इंटर बैंक है तो इसमें मार्जिन क्या हो जाएगा माइनस। जब ये हो जाएगा और पैसे वसूल करके बैंक रख लेगा जेब में, फिर पूछेगा हाँ अब बोलो, हमने कहा हमें यहाँ के लिए कॉन्ट्रैक्ट बुक कर दीजिए, बोले ठीक है फिर भेज देंगे, हमको क्या दिक्कत है। एक महीने बाद का बोले ये है तो इसमें ये प्लस हो जाएगा और फिर मार्जिन अलग प्लस हो जाएगा, प्लस नहीं तो डिसेंडिंग ऑर्डर है ना, तो माइनस हो जाएगा। कुछ है नहीं है, एक्सटेंशन कुछ नहीं है, आपको नया रेट मतलब आपको सीधा सीधा नया कॉन्ट्रैक्ट बुक करना पड़ेगा। देखते हैं सेलिंग रेट, बाइंग रेट, ये आया, इसका नाम आप CANCELLATION चार्जेस ना बोल के इसको हम क्या बोल सकते हैं, extension charges. New forward rate बोले सेलिंग रेट और उसमें स्वैप पॉइंट्स माइनस हो जाएगा और मार्जिन प्लस हो जाएगा, तो फाइनली ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो एक्सटेंशन क्या चीज़ है, एक्सटेंशन कुछ नहीं है, एक्सटेंशन एक प्रकार से CANCELLATION ही है, उसमें ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना होता है और न्यू कॉन्ट्रैक्ट बनाना होता है। आगे चले, यस, एक्सटेंशन बिफोर मैच्योरिटी, ये भी कुछ नहीं है, बस यहाँ कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल जैसे हो रहा था वैसे होगा और इसको हम एक्सटेंड कर लेंगे, पर फिर भी करवा देता हूँ। सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बैंक है 74.453 मंथ में, तो ये एक माह का गुजरा, ये दो माह, अभी तीसरा माह आ नहीं रहा था और इसी के पहले आपका क्या हो गया कैंसिल।
तो सबसे पहले कैंसिल करो, फिर एक्सटेंड। कैंसिल करो और एक्सटेंड कब के लिए करना, बोले एक्सटेंड करना एक दो तीन महीने बाद के लिए एक्सटेंड करना। हमने कहा सबसे पहले कैंसिल तो करते हैं। यह है सेलिंग रेट और बाइंग रेट कौन सा होगा, क्या ये लेंगे? नहीं, एक महीने बाद का ड्यू डेट के दोनों रेट, ये हमारा चालीस और तीस है तो माइनस हो जाएगा। ठीक, तो सबसे पहले देखें दिस सेलिंग रेट, ये माइनस हुआ, मार्जिन भी माइनस हुआ, तो ये आ गया डिफरेंस, ये आ गया। और न्यू रेट निकालना है, सॉरी, और न्यू रेट निकालना तो थ्री मंथ स्वैप देख लीजिए, ये है बेचने का, और इसमें ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा और मार्जिन अलग प्लस हो जाएगा। ये प्लस हुआ, मार्जिन अलग प्लस हुआ, तो ये रेट आ गया। सर CANCELLATION तो सबसे ज़्यादा आसान है। हाँ जी, CANCELLATION आसान है। चलो जी, पढ़े Question. यस, Question भी कर ले आखिर, एग्जाम्पल एग्जाम्पल कितना करेंगे यार। अब bank enter into a forward selling contract, sell है, और ड्यू डेट कौन सी है, पंद्रह सितंबर। रेट कितने में बस सेलिंग रेट thirty four point six zero. पंद्रह सितंबर को कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो रहा है और बाइंग रेट ये है thirty four point five zero. Inter bank rate है, ये है इंटर बैंक, तो मार्जिन इसमें क्या हो जाएगा, प्लस, प्लस की माइनस, ये बाइंग रेट है ना तो माइनस कर देना, और जो भी डिफरेंस आएगा इनटू किससे कर देना, पाँच लाख से। आसान है सर। बैंक जो वसूल करेगा उसका नाम क्या रहेगा, CANCELLATION चार्जेस। चलो सर आगे चले क्या, यस। ऑन 15 जनवरी 2015 you as a banker book a forward contract दो लाख पच्चीस हज़ार फॉर your import, मतलब बैंक बेचेगा। कितने में बात हुई है, बोले डिलीवर देना 15 मार्च को, कितने में सेलिंग रेट कितना, sixty five point three four five zero selling rate, और उसको काटने के लिए कौन सा आ जाएगा, बाइंग रेट। ड्यू डेट कौन सी है, 15 मार्च, ठीक है। On due date, due date पे ही कैंसिल हो रहा। Customer request to cancel the contract, तो यार ये तो ड्यू डेट है और इंटर बैंक रेट दे रखा है, ड्यू डेट ये है sixty five point, sixty five point two nine. ये रेट कब का है भाई, 15 मार्च का। तो 15 मार्च का तो क्या होगा, यही वाला रेट हो गया, इसमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत ही नहीं है हमको। एक्सटेंशन की बात लिखा नहीं है तो फिर क्यों ज़बरदस्ती इतने सारे रेट क्यों दे रखा है। स्पॉट अप्रैल, स्पॉट अप्रैल का मतलब इतना तो समझ में आ गया, अप्रैल, अप्रैल का जो नियरेस्ट रेट है, स्पॉट मई का मतलब मई का जो नियरेस्ट रेट है, पंद्रह पंद्रह मान के चलो, तो इसमें तो दिक्कत होनी नहीं चाहिए। Sixty five point three four five zero, ये इसमें से मार्जिन माइनस कर देंगे, जो भी आया ये, और फ्लैट चार्ज सौ रुपये अलग से मांग रहा है, तो ये तो सिंपल था क्वेश्चन, ये क्यों डाला मैंने। ओवर ड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करने जा रहे हैं, पर इसके लिए हम लोगों को पैसेंस की जरूरत करेंगे। ये बस खत्म होने वाला CANCELLATION भी। ओवर ड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट सबसे ज़्यादा टाइम लगाएगा, थोड़ा समझना पड़ेगा अच्छे से, ठीक है जी। हाँ जी, तो अब बात करेंगे हम लोग ओवर ड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। मैंने कहा इसमें एक रूल है, रूल एट था पहले, अब रूल सिक्स है जो कि नया है, तो डिस्कशन कर ले। यस, तो यारो होता क्या है, थोड़े से स्पीड से डिस्कशन करूँगा क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है, वैसे भी चार घंटे से इसकी क्लास हो चुकी है, तो अब हमें कम एक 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 आध घंटे में निपटाना पड़ेगा क्लास। ये कौन है? राम। राम ने इंपोर्ट किया है तो राम बेचने वाला है। कितना डॉलर? एक लाख। किसको? मिस्टर ए को, तीन महीने बाद, मतलब ड्यू डेट है थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार इक्कीस। राम बेचने वाला नहीं, राम देने वाला। तो राम को खरीदने का, तो बैंक ने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर ली, फॉरवर्ड सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट। बोले हम सत्तर रुपये पच्चीस पैसे के हिसाब से आपको बेच देंगे। बैंक बेच देगी किसको? राम को। आज की एक तारीख है, हमने ड्यू डेट तक का इंतजार किया। मैं बैंक को, मैंने बैंक ने ड्यू डेट तक का इंतजार किया राम का, राम नहीं आया। अब क्या किया जाए? बैंक ने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया था सत्तर रुपये पच्चीस पैसे के हिसाब से, राम आया नहीं और उसने कोई इंटीमेट भी नहीं किया, क्या करें? तो बैंक ऐसा नहीं कि तुरंत यार राम के घर पहुँच जाएगी, राम के घर पहुंचेगी पर तुरंत नहीं, बैंक और तीन दिन का इंतजार करेगी। This is overdue forward contract, सिर्फ तीन दिन। पहले रूल एट चलता था, पंद्रह दिन हुआ करता था, आ, आपके नोट्स में हो सकता है पंद्रह दिन हो, अब उसको आप तीन दिन कर लीजिएगा, जिन्होंने पहले क्लास ले रखा, पहले की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। और कोई बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है तो चिंता मत करो कि कुछ, मैं इसी एग्जांपल जो आपके नोट्स में है ना उसी में बस थोड़ा सा चेंज करा रहा हूँ। रूल सिक्स की जगह, रूल एट की जगह रूल सिक्स कर दिया और तीन अप्रैल तक का वेट करेगी। ठीक तीन अप्रैल में जो कॉन्ट्रैक्ट है वो ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। बैंक ने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया था सत्तर रुपये पच्चीस पैसे में, तो बैंक बेचेगी सत्तर रुपये पच्चीस पैसे में, और यहाँ रेट कितना हो गया सिक्सटी एट, बैंक खरीदेगी सिक्सटी एट पॉइंट फाइव जीरो। जो भी डिफरेंस आएगा वो कस्टमर के घर जाके वसूल कर लिया जाएगा। और कितना सर? एक लाख पचहत्तर हजार रुपये। This is cancellation charges. पर रेट सर सेवेंटी टू हो गया तो बैंक बेचेगी सत्तर रुपये पच्चीस पैसे, बैंक खरीदेगी सेवेंटी टू, तो सर बैंक को तो क्या पेबल होगा? नहीं। ओवर ड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में कस्टमर से बैंक को वसूल करने का अधिकार तो है, लेकिन पे करने का ऑब्लिगेशन नहीं है। पे नहीं करना भैया, अगर कस्टमर को फायदा हुआ तो चलो कोई बात नहीं, क्योंकि ओवर ड्यू है। अगर कस्टमर खुद आके यहाँ बीच में आके बता देता, यहाँ आकर कर बोले कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दीजिए, तो फिर कस्टमर को अगर पे ने, पे करने का रहता तो हम पे कर देते। ठीक है जी, ठीक है। तो no amount, no payment by bank, this is overdue forward contract. लेकिन बात इतनी सी नहीं है, बात बहुत आगे जाएगी कि जब आपने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बैंक करता है तो अपने आप को कहीं और से कवर करता है। ये इंपॉर्टेंट मुद्दे की बात यही है। अभी थोड़ा थ्योरी देख लेते हैं। अगर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट ओवरड्यू हुआ और कोई इंस्ट्रक्शन नहीं मिला कस्टमर से, तो जो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है वो ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। पहले यहाँ 15 था, उसको काट के मैंने थर्ड डे कर दिया। ठीक, कोई अमाउंट रिसीव होने वाला है तो वो रिसीव हो जाएगा, बैंक उसको रिकवर कर लेगा। लेकिन कोई अमाउंट पेबल है कस्टमर को तो बैंक उसको पे नहीं करेगा, कस्टमर को फायदा नहीं होने देगा। ठीक है, ये एक क्वेश्चन है जिसपे मुझे जो अक्सर आ रहा है इस टाइप का क्वेश्चन, इस पे थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। ये क्वेश्चन है जो समझना पड़ेगा। देखते क्या क्वेश्चन भी है और इसको मैंने डिटेल भी, भी समझा सका, समझाया हुआ है, आधे एक घंटा लगा के डिस्क्रिप्शन में चेक करोगे तो बात समझ में आ जाएगी। अभी हमारा, हमारे पास इतना टाइम नहीं है। ये कौन है? राम। राम ने क्या किया है? इंपोर्ट, तो पे करना है डॉलर एक लाख, ड्यू डेट है दस जून, दस जून, ठीक है। और इट मीन्स राम ने कहा कि बैंक आप हमें बेच देना दस जून को डॉलर सत्तर रुपये पच्चीस पैसे, seventy point two five seven five के हिसाब से। बैंक ने कहा ठीक है, मैं हूं बैंक, मैंने कहा मैं राम को बेच दूंगा डॉलर सत्तर रुपये twenty five two five seven five के हिसाब से दस जून को। लेकिन बैंक भी ना क्या करते, बैंक को भी तो डर है ना यार, बैंक को भी तो रिस्क है, कहीं डॉलर का रेट बढ़ गया तो। तो बैंक क्या करती, बैंक के पास होते होते नहीं है, होते हैं तो बहुत अच्छी, पर खुद को कवर करके रखती है। तो बैंक कहती उस डेट में खुद बैंक एक कॉन्ट्रैक्ट कर लेती है किसी और बैंक से कि हम आपसे खरीद लेंगे डॉलर दस जून को सत्तर रुपए के हिसाब से। यहां तक बात समझ में आई? हाँ बोलो। बैंक किसको बेचने वाली है? कस्टमर को, पर बेचने के लिए किसी और से खरीद के बेचने वाली, तो इधर से कवर करके रखा है, अब टेंशन नहीं है। बैंक दस जून को खरीद लेगी डॉलर सत्तर के हिसाब से दूसरी बैंक से और राम को ट्रांसफर कर दे, बैंक को फायदा ही फायदा है। अब दोनों ही लोग इंतजार कर रहे हैं, कौन? ये बैंक इंतजार कर रही है राम का और बैंक बी इंतजार कर रही है बैंक ए का। कब की बात है? दस जून को। चले जी दस जून तक, यस।
ये आ गया ड्यू डेट और भाई साहब धोखा दे दिया। कौन धोखा दे दिया? राम धोखा दे दिया। राम आया ही नहीं, राम आया ही नहीं, राम आया नहीं तो डॉलर हमको देना नहीं है राम को। डिलीवरी किसको देंगे? राम तो आया ही नहीं। हालाँकि तीन दिन बाद देखेंगे जो होना है होना। लेकिन यहाँ की बैंक जो है ना, बैंक बी, बोलते भैया इससे बोल रहे बैंक से हो गया ना, अब खरीदो डॉलर। मैं कहता हूँ राम तो आया नहीं। बोले राम आया कि नहीं आया उससे मुझे मतलब नहीं है, मुझसे डॉलर खरीदिए। मैंने कहा अच्छा, मैंने कहा खरीद तो लूंगा, खरीद के क्या बोले? बोले आप कुछ भी करो, आप दूसरी बैंक को भेज दो, हमें मतलब नहीं है। मैंने कहा ठीक है भैया। तो अब हमारी मजबूरी बन गई है कौन सी, दस जून को कि हमें डॉलर खरीदना पड़ेगा। कितने के हिसाब से? सत्तर के हिसाब से खरीद लिया। अब डॉलर का करोगे क्या? राम आएगा कि नहीं आएगा भगवान ही मालिक है कि राम को डॉलर लगेंगे। तो अब इस डॉलर को हम दूसरी बैंक के को बेचेंगे। अब जो दूसरी बैंक का नाम क्या है? C, bank C. Bank C बोलते सुनो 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 भाई, मैं अपने रेट पे खरीदूंगी, पहली बात बिल्कुल साफ साफ शब्दों में बोल रहा है। बोले मतलब, मतलब बोले मैं ये देखूंगी कि मेरे लिए आप मेरे लिए कस्टमर हो गए, आप मेरे लिए बिड रेट क्या है, मैं खरीदूंगी तो अपने रेट पे खरीदूंगी। मतलब सर, मतलब सर बिड रेट उस दिन का दस जून का, ये वाले, ये वाली जो बैंक है ना वो sixty nine point two five seven five पे खरीदेगी। कभी-कभी बच्चों का क्वेश्चन आता है, सर ये वाली बैंक बेच रही है ना तो बेचने का रेट ये है। बेटे नहीं, इस बैंक की अब अटकी है, ये कस्टमर बन गया। तो हालांकि इसमें मार्जिन वार्जिन नहीं आएगा, इंटरबैंक रेट ही आएगा, लेकिन अब ये है बैंक और ये है कस्टमर, तो इसके लिए सोचना पड़ेगा खरीदने का रेट क्या है, sixty nine point two five seven five. यहाँ तक ठीक है, स्टोरी थोड़े जल्दी चलाऊंगा मैं, ठीक है सर। और जिसको डिटेल में समझना वो डिस्क्रिप्शन में जाए। यहाँ तक ठीक है, ठीक है सर। अब क्या है, अब हमारा टेंशन खत्म। इधर से जो डॉलर आया था हमने दूसरी वाली बैंक को बेच दिया, लेकिन फिर मन में एक बात है, राम आ गया दो दिन बाद आ सकता है ना, तीन दिन का टाइम है, दो दिन बाद आ गया तो हाँ यार दिक्कत तो है। तो चलो एक कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं। किस चीज़ का कॉन्ट्रैक्ट? इसी बैंक से कि बैंक आप हमें क्या एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो डॉलर बेचने का? हमने कहा कर लेते हैं। तो हमने इसी बैंक से क्या किया, एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया। और कब आ सकता है? बोले जून में आ सकता है, जून ही तो चल रहा है अभी, और जून ही तो, तो जून का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कि बैंक आप हमें बेच देना 69.5, आपके बेचने का रेट यही है ना, तो इस पे बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए, ठीक है। ये 10 जून के, ये कब का? नेक्स्ट जून का, जून का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया।
जून में जो भी नियरेस्ट है, यहाँ जून स्पॉट जून दिख रहा है ना, स्पॉट जून का मतलब क्या होता है? मतलब नियरेस्ट ड्यू डेट के आसपास, जून तो जून ही है और कुछ तो लिखा नहीं है, तो यहीं का मैं कॉन्ट्रैक्ट। सर ये 10 जून का रेट है कि मैं 10 जून की बात ही नहीं कर रहा हूँ, मैंने कहा ये जून का है, अब जून कुछ भी हो सकता है। नियरेस्ट जो भी ड्यू डेट है, जून स्पॉट जून का मतलब जो ड्यू डेट है ना, जब हमें लग रहा है उसके आसपास ये जून का रेट आ गया, ठीक है। तो एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किस चीज़ का है ये? सर ये कॉन्ट्रैक्ट हमने डॉलर बेचा और एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया डॉलर खरीदने का। यहाँ तक ठीक है, पूरी स्टोरी बात समझ में आ गई है। अब आने वाले तीन दिन तक हम किस, तीन दिन तक, पंद्रह दिन था, अब तीन दिन तक किसका वेट करेंगे? राम का। राम आए चाहे ना आए, मान लो राम आ भी गया तो भी तेरह जून की बात कर रहा हूँ, तेरह जून को कॉन्ट्रैक्ट ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। और इस दिन क्या होगा? और ऑटोमेटिक कैंसिल राम को बुलाएँगे, राम से कहेंगे कि देखो हमारा बेचने का रेट था ये और आपसे हम खरीदेंगे इस रेट पर, और जो भी CANCELLATION चार्जेस है वो आपको देना पड़ेगा। तो CANCELLATION रेट क्या होगा, क्या निकाला जा सकता है? सर दिस रेट, और ये इंटरबैंक है तो इसमें क्या करना पड़ेगा, हमें मार्जिन क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। वो जो रेट निकलेगा उसको आप क्या बोलोगे, CANCELLATION रेट। तो पहले CANCELLATION रेट पूछेगा। तेरह जून को बैंक सेल करेगा करेंसी इस रेट पे और बाय करेगा करेंसी इस रेट पे sixty nine point two five two five. इसमें से मार्जिन माइनस करोगे तो ये आ गया CANCELLATION रेट। पर हमें राउंडेड ऑफ करना है पच्चीस point double zero two five में। तो राउंडेड ऑफ का मतलब, मतलब ये थर्टी टू है ना, मतलब पच्चीस से ज़्यादा है, तो इसको हम मतलब ऐसा होता ना सर ज़ीरो पच्चीस पचास पचहत्तर और सौ, थर्टी टू कहाँ आ रहा है सर? थर्टी टू तो यहाँ आएगा, ये किसके ज़्यादा करीब है सर? इसके ज़्यादा करीब है, इसके ज़्यादा करीब है ना, तो फिर इसको राउंडेड ऑफ करके ट्वेंटी फाइव कर लेंगे। राउंडेड ऑफ तो आता है ना यार, मैं क्यों यहाँ टाइम पास करूँ रिवीजन में, ठीक है। तो ये जो आया ये कौन सा रेट आया, CANCELLATION रेट। अब क्या पूछेगा, amount payable by customer on dollar एक लाख, एक लाख डॉलर पे कितना पेबल होगा? तो भाई बैंक ने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया था, बैंक खरीदेगा ये इंटू एक लाख, तो ये आ गया one zero seven five double zero. उसके आगे क्या, SWAP LOSS. SWAP LOSS क्या होता है, ये दिख रहा है, ये स्वैप है एक्चुअल में। बैंक ने पहले बेचा स्पॉट सेल और फॉरवर्ड बाय, तो बैंक ने बेचा है sixty nine point two five पे, बैंक खरीद रहा है सिक्स नाइन, तो इसको बोलते हैं SWAP LOSS. ये भी कस्टमर से वसूल करेगा। ये किसकी वजह से हुआ, कस्टमर की वजह से, तो चलो कस्टमर से वसूल करेंगे। बैंक ने बेचा है और खरीदा forward sell, sell by swap बोल रहा हूँ, और ये बेचा है और फॉरवर्ड बाय किया है, तो ये लॉस है इंटू एक lakh, this is SWAP LOSS.
ठीक है, ठीक है। उसके बाद interest on outlay of fund, interest on outlay of fund क्या है? देखो भाई साहब, हुआ क्या, सुनना ध्यान से। क्या यहाँ मुझे मजबूरी में खरीदना पड़ा इस बैंक से? यस, खरीदना पड़ा। और ये जो खरीदना पड़ा कितने के हिसाब से खरीदा, यहाँ कुछ रेट दिया जितने में बात हुई थी, बात कितने में हुई थी यहाँ? चलो किसी दूसरे तरीके से समझाता हूँ। Interest on outlay of fund, सुनना ध्यान से क्या है भाई साहब। ऐसा है कि मेरा 10 जून को कितना डॉलर लग गया था, यहाँ से खरीदा था और यहाँ बेचा था, यहाँ से खरीदा कितने में था और यहाँ बेचा कितने में था, इन दोनों में मेरा कितना पैसा इन्वॉल्व हुआ वो होगा interest on outlay of fund. एक बार देख लेते हैं, कहीं कैलकुलेट किया होगा तो एक बार मैं देख लेता हूँ यहाँ कैसे आप लोग, क्योंकि आपने डॉलर कितने के हिसाब से, 70 के हिसाब से, 70 के हिसाब से बात कर चुका है, वो मुझे दिख क्यों नहीं रहा, 70 रुपये बस मैं यही देख रहा था। ये 70 के हिसाब से आपने खरीदा और बेचा सिक्सटी, तो 70 गया और 69 आया, तो वो जो डिफरेंस है ना, वो तो पैसा ब्लॉक हो गया ना आपका। आप खुद सोचिए ना भाई, ये 70 लाख आपका गया और आपने बेच दिया, जो डॉलर खरीदा था उधर से जो डॉलर आया उसको बेचा, तो 69 ही तो आया, तो आपका पैसा ब्लॉक हो गया seven four two five zero. और अगर पैसा ब्लॉक हो गया तो उस पर भाई 3 दिन का इंटरेस्ट आपको लेना पड़ेगा 73 रुपीज़। कुछ बच्चों का ये भी कहना था सर ये भी तो हमारा लॉस ही है, ये भी तो हम, ये लॉस नहीं है, मैंने आपको रेगुलर क्लास में डिस्कस कर चुका हूँ। तो टोटल मुझे कस्टमर से कितना वसूल करना पड़ेगा, ये SWAP LOSS ये और interest on outlay of fund ये, तो टोटल मुझे इतना पैसा वसूल करना पड़ेगा one thirty two five seven three. अब भाई आप क्या चाह रहे हो, कौन कस्टमर, आप क्या चाह रहे हो? तो कस्टमर ये कह-, चाह रहा है कि अगस्त के लिए एक्सटेंड कर दीजिए। तो अब यहाँ ढूंढो अगस्त का रेट, अगस्त का रेट ये है। ये मत ढू-, सोचो कि 10 जून है कि 13 अगस्त है कि 12 अगस्त है कि उससे हमें मतलब नहीं। स्पॉट अगस्त का मतलब जिस आपको अगस्त का जो लग रहा है ना वही वाला रेट, उसी डेट का रेट। तो स्पॉट अगस्त बेचने का कॉन्ट्रैक्ट तो बेचेंगे और इसमें मार्जिन क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। ये आ गया। और इसको राउंडेड ऑफ 5790, अब इसको राउंडेड ऑफ करना है तो ये हमने 800 कर लिया, राउंडेड ऑफ करना आपको आता।
ठीक है जी, ये क्वेश्चन मैंने पहले ही कहा कि मुश्किल है और टाइम लगेगा, टाइम लगेगा। और सुनो, इसके लिए साहब आपको डिस्क्रिप्शन में भी चेक करना पड़ेगा। ये वाला क्वेश्चन डाला है, हालाँकि उसमें डेट 10 जून 20 जून लिखा हुआ है, आप 20 की जगह 13 जून लिखकर काम चला सकते हैं। एक और क्वेश्चन है और वो क्वेश्चन है EARLY DELIVERY का। सर EARLY DELIVERY का क्या, क्या मतलब है? क्या कस्टमर पहले आ सकता है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किसी और रेट का? क्या कस्टमर पहले आ सकता है कि नहीं नहीं मुझे अभी डॉलर चाहिए? आ सकता है, तो वो भी कर ही लेते ज़्यादा अच्छा। सुना, 1 नवंबर 2006 State Bank of Mysore enter into a 3 month forward contract for sale dollar 2 million. Nandi export and import Bangalore with a fixed delivery. और डिलीवरी कब देना है? ए फर्स्ट फैब को। सर क्या है, बैंक ने किस चीज का, बैंक ने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया है, बेचने का, बैंक बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया है यूरो 2 मिलियन। और बेचना कब है? फर्स्ट फैब फिक्स्ड डिलीवरी। और आज की डेट कौन सी? 1/11, मतलब सर नवंबर दिसंबर जनवरी फैब में बेचना, 3 महीने बाद बेचना। हाँ, तो किस रेट पे बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया है वो रेट नहीं बताया इस क्वेश्चन में, वो रेट हम निकाल लेंगे। बेचना है 58.3 और 45 ऐड कर देंगे इसको, तो सर 58.53 प्लस 0.45, सर 58.98 इंटर बैंक रेट है, मार्जिन है 0.05, बेचेंगे तो प्लस 0.05%। तो सर इस रेट पे बेचने का कॉन्ट्रैक्ट हो गया। That's it. कब की बात है सर ये? ये यहाँ ऐसा डायग्राम बनाऊँ तो सीधी सीधी बात है, आज की डेट कौन सी है? आज की डेट है 1/11 और बेचने का कॉन्ट्रैक्ट हो गया है फर्स्ट फेब, बेच देगा बैंक। ठीक है। The overseas supplier had man early shipment, बोले भाई ऐसा है कि जो गुड्स है वो जल्दी आ गया, और कब आ गया? बोले 22/12 को ही गुड्स आ गया, और बैंकर को सब हमने डॉक्यूमेंट्स वगैरह दे दिए, और हमें बोले चाहिए, हमें चाहिए एक एक को चाहिए हमें डॉलर। जो डॉलर ये भाई साहब खरीद रहा था फर्स्ट फेब को, अब उसे बोल रहा फर्स्ट जनवरी को चाहिए। ठीक है, सवाल ये है आप बेचने वाले थे तो आपने कवर कर रखा होगा, और कवर कर रखा है कब के लिए? बोले फर्स्ट फैब के लिए कवर कर रखा होगा। पर साहब आपको जरूरत पड़ गई डॉलर की, कब? फर्स्ट जनवरी को। कहाँ से दोगे फर्स्ट जनवरी को? कहीं से खरीद के ही तो देना पड़ेगा। और भाई सीधी सी बात है, फेडाई का रूल बिल्कुल सिंपल है, अगर अर्ली भी आ जाता है तो जिस रेट पे बात हुई है उस रेट पे आप देने वाले हो सामने वाले को। पर अब खरीदे कहाँ से?
तो बोले आप किसी दूसरी बैंक से खरीद लेना। ठीक है, कितने में खरीदे? तो बोले दूसरी बैंक से कितने में खरीदोगे? 58.46 आप खरीदोगे। सुनना ध्यान से, ये इंपॉर्टेंट है। मैं इस बैंक के पास गया, मैंने कहा बैंक प्लीज़ मुझे ना आपसे डॉलर खरीदना है। बोले खरीदना है तो आपकी अटकी है, मैं कस्टमर हूँ, मैं बेचूँगा और मैं इस रेट पे बेचूँगा, ठीक, और इस बैंक से खरीद के हम इसको दे देंगे, बात खत्म हो गई। लेकिन मेरे मन में है अगर एक महीने बाद ये आएगा डॉलर लेके, वो किसको दूँगा? तो इसी बैंक से कहता है चलो एक माह का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेते, आप हमसे खरीद लेना। कितने में? 58.46 माइनस 0.18, 58 पॉइंट, ओहो गड़बड़ कैसे हो रहा, फर्स्ट जनवरी फर्स्ट फेब ही होगा, 58 पॉइंट 58.64, ठीक है, प्लस होगा ना यार स्वैप पॉइंट्स, यहाँ तक ठीक है। यस, मैंने सारी चीज़ें क्यों बताया, क्यों कर रहा है, ये चीज़ मैं आपको समझा चुका हूँ। अब मांग क्या रहा है, interest on outlay of fund है बारह percent, interest on inflow of fund है आठ परसेंट। ठीक है जी, चले स्टार्ट करें। सबसे पहले फॉरवर्ड रेट मांगा तो फॉरवर्ड रेट ये निकला, ये उन्होंने किया, this swap points this margin, ये आ गया फॉरवर्ड रेट। दूसरा मांगा क्या है, दूसरा मांगा है amount to be collected from customer due to early delivery. तो चलो क्या क्या वसूल करेंगे भाई, पहले तो कस्टमर को बेचेंगे, जिस रेट पे बात हुई है उस रेट पे बेचेंगे। तो ये पैसा किससे वसूल करेंगे हम, कस्टमर से पैसा वसूल करेंगे। दूसरी बात, SWAP LOSS या स्वैप गेन जो भी होगा, बैंक ने buying rate of bank 58 point और सेलिंग, इन दोनों के बीच का डिफरेंस मैंने आपको बता चुका हूं, इन दोनों के बीच का डिफरेंस SWAP LOSS या गेन आएगा। देखते लॉस आया कि गेन आया। बैंक खरीदेगा 58.48 में, बैंक बेचेगा 58.64 में, तो सर ये तो ज़्यादा बेच रहा तो स्वैप गेन हो गया, 2 लाख यूरो है तो इतना स्वैप गेन हो गया, और ये स्वैप गेन है हम पे करेंगे कस्टमर को। इसके अलावा इंटरेस्ट ऑन आउटफ्लो या इनफ्लो ऑफ फंड, जरा ये भी सोचना आराम से, यहाँ की बात करो, हमने हमें ये बेचना पड़ा जल्दी एक महीने पहले, और यहाँ से हमें खरीदा एक महीने पहले 58.48 से खरीदा और इतने में बेचा, तो देखो कि हमारे पास एक्स्ट्रा पैसा बच गया क्या। तो वही बात है, आपने कैश आउटफ्लो है इतना और कैश इनफ्लो है इतना, आपने इतने में बेचा और इतने में खरीदा था, तो आपके पास एक्स्ट्रा पैसे बचा, उसको आपने इन्वेस्ट किया होगा, तो आपको ये सेवन वन नाइन फाइव भी पास करना पड़ेगा कस्टमर को। तो कस्टमर से इतना पैसा वसूल करना है, इसमें से स्वैप गेन हम पास कर देंगे कस्टमर को और ये भी पास कर देंगे कस्टमर को, तो टोटल मिलाकर हम कस्टमर से नेट इतना वसूल करेंगे। ठीक है जी। तो ये था हमारा cancellation, overdue forward contract, early delivery, सब कुछ। ठीक है, आगे चले। यस, अब हम पहुंच गए पॉइंट नंबर एट पर, जिसका नाम है फॉरेन करेंसी अकाउंट। तो तीन टाइप के होते हैं फॉरेन करेंसी अकाउंट। एक का नाम होता है नोस्ट्रो, एक का नाम होता है वॉस्ट्रो और एक का नाम होता है लोरो। क्या है NOSTRO ACCOUNT? मैंने आपको समझाया था कि अगर आपको बैंक से डॉलर खरीदना तो बैंक को आप रुपीस दोगे तो क्या बैंक आपको डॉलर दे देगा? नहीं, ऐसा नहीं होता। होता क्या है, मान लो ये एक बैंक है, State Bank of India, India का है, और इसका कुछ डॉलर खरीद के इसने एच एस बी सी कोई बैंक है यूएस में, वहाँ एक करंट अकाउंट खुला रखा। किसने खोल के रखा है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और उसमें इन्होंने दस लाख डॉलर जमा करके रखा है, जमा करके रखा दस लाख डॉलर, और बोला कि इस डॉलर को मैं यूज भी कर सकता हूँ, इस अकाउंट में मैं निकाल भी सकता हूँ, डाल भी सकता हूँ। ये किसका अकाउंट है? एस बी आई का। अब राम आया भाई सत्तर लाख रुपए लेके, बोलता है कि मुझे एक लाख डॉलर चाहिए। बोले क्यों चाहिए? बोले मैंने इंपोर्ट किया, मुझे मिस्टर ए को देना और मिस्टर ए है यूएस का। तो राम से स्टेट बैंक ले तो लेगा सत्तर लाख रुपए और बोलेगा कि जिसको डॉलर देना है ना, किसको देना? बोले मिस्टर ए को। तो बोले mister A H S B C bank चला जाएगा, हमारा वहाँ अकाउंट है, हम अपना बोल देंगे उनको और ये एक लाख डॉलर इसको ट्रांसफर कर देगा, बस और कुछ नहीं है। It means Ram से सत्तर लाख रुपए कलेक्ट कर लेंगे हम और फोन लगा देंगे कि हमारे NOSTRO ACCOUNT से पेमेंट कर देना उधर एक लाख डॉलर मिस्टर ए को। तो it means हमारा अकाउंट किसी दूसरी जगह दूसरी बैंक में है तो उसको बोलते हैं NOSTRO ACCOUNT, इसको बोलते हैं our account with you, our account with you. ये कौन से अकाउंट हो गए? नोस्ट्रो।
ऐसे क्या होता है वॉस्ट्रो अकाउंट। वॉस्ट्रो अकाउंट का मतलब एचएसबीसी का करंट अकाउंट हमारे यहाँ है रुपीस में। और ये क्यों होगा मालूम है? क्योंकि मिस्टर ए ने एक्सपोर्ट किया होगा, मिस्टर आपने क्या किया एक्सपोर्ट, और मिस्टर ए से हमें लेना है डॉलर। तो वो डॉलर देगा कैसे? क्या लेकर आएगा एक बैग में डॉलर लेके? नहीं, वो क्या करेगा, वो इस बैंक में डॉलर जमा कर देगा। एचएसबीसी फोन लगा देगा किसको, एसबीआई को, कि सुनो हमारा अकाउंट वहाँ है रुपीस में, उसमें से रुपया सत्तर लाख रुपए किसको, राम को दे देना। इट मीन्स अब की बार उसका अकाउंट हमारे यहाँ है, इसको क्या बोलते हैं, वॉस्ट्रो अकाउंट। इसके लिए तो ये NOSTRO अकाउंट है, इसके लिए ये नॉस्ट्रो है, लेकिन हमारे लिए उसके अकाउंट हमारे पास है ना, इसको बोलते हैं वॉस्ट्रो अकाउंट, कि आपका अकाउंट हमारे पास है। ठीक, तो कौन सा नॉस्ट्रो, वॉस्ट्रो, और एक अकाउंट होता है जिसको बोलते हैं लोरो अकाउंट। सर इसमें क्या होता है, फिर से राम यूएस इंपोर्ट किया, डॉलर का पेमेंट करना। हम गए एसबीआई के पास, हमने कहा एसबीआई सुनो ना यार, आ, हमको ना डॉलर चाहिए। एसबीआई बोलता मेरा तो NOSTRO अकाउंट है नहीं है यूएस में, पर बोले किसी और, मेरी और एक दोस्त है, बैंक है एचडीएफसी, उसका NOSTRO अकाउंट है, तो उससे मैं फंडिंग करवा देता हूँ, क्यों चिंता कर रहे हो आप, हमें रुपया दे दीजिए, हम किसी और के NOSTRO अकाउंट से फंडिंग करवा देंगे मिस्टर ए को, हमारा उसके साथ अच्छा चलता है। इट मीन्स ये अकाउंट किसका है जिससे फंडिंग हो रहा है, ये हमारा नहीं है, ये इसका अकाउंट है, और किसके पास है, आपके पास है, तो इसको बोलते हैं देयर अकाउंट विथ यू, इसको बोलते हैं लोरो अकाउंट। खैर हमें NOSTRO अकाउंट से मतलब है, ये लोरो अकाउंट वॉस्ट्रो इससे Question नहीं आता। अब बात आती है NOSTRO अकाउंट बनाने के लिए आ सकता है एग्जाम में Question भी है, ठीक है। तो इसमें दो चीजें बनानी होती, एक NOSTRO अकाउंट जिसको कैश पोजीशन बोलते हैं और एक का नाम होता है एक्सचेंज पोजीशन। दो चीजें माँगता, मैं आपको वन बाय वन कॉन्सेप्ट के साथ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तैयार हो? यस। अब ध्यान से समझना, ट्रांजैक्शन क्या है वो ठीक धीरे धीरे समझनी पड़ेगी। सर इसका भी डिटेल वीडियो, इसका डिटेल वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। मतलब सर फॉरेक्स तो आपने पूरा ही करवा रखा है यूट्यूब में, हाँ, बस इधर उधर है तो आपको समस्या होती है। चलो देखते हैं भाई, आपने क्या किया, वहाँ के करंट अकाउंट में एक लाख डॉलर जमा कर दिया, ठीक है। तो आपके कैश पोजीशन, कैश अकाउंट में एक लाख डॉलर जमा है और यहाँ क्रेडिट डेबिट होता है और यहाँ पोजीशन में लॉन्ग पोजीशन शॉर्ट पोजीशन है, तो आपका लॉन्ग पोजीशन है एक लाख डॉलर वहाँ आपने खरीदा है, खरीदा मतलब लॉन्ग पोजीशन, और जाके जमा कर दिया, मतलब आपका लॉन्ग पोजीशन है डॉलर एक लाख, ठीक है। कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं सर। अब पॉइंट नंबर टू में क्या है, आपने डॉलर सेल किया है बीस हजार, या इसको रेमिटेड बाय टीटी भी बोलते हैं। आपने बीस हजार डॉलर सेल कर दिया तो आपके अकाउंट से कम हो गया, डेबिट हो गया। और आपका जो लॉन्ग पोजीशन थे बीस हजार का आपने बेच दिया तो शॉर्ट पोजीशन बीस हजार आपने शॉर्ट कर दिया, कोई दिक्कत नहीं। दूसरा, आपने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, फॉरवर्ड सेल किया है, फॉरवर्ड सेल इसका मतलब आपने कॉन्ट्रैक्ट किया है किसी को बेचने का। अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट किया है, आपने कहा राम हम आपको तीन महीने बाद दस हजार डॉलर भेज देंगे, दस हजार ही है, दस हजार डॉलर भेज देंगे, तो क्या हमारे अकाउंट से अभी कम होगा? हमारे कैश से कैसे कम हो जाएगा? हमारे करेंट अकाउंट से कुछ नहीं होने वाला, लेकिन आपका पोजीशन तो चेंज हो गया। आज नहीं तो कल आपका जो पोजीशन था वो अब आपने और बेचा तो आपका शॉर्ट पोजीशन हो गया। पोजीशन तो, बैटिंग तो चेंज हो गई ना भाई, आपका डर तो, ये डर के लिए बना रहा है। अच्छा सर, दस हजार डॉलर का शॉर्ट पोजीशन मतलब सर फॉरवर्ड सेल कर रहे हैं तो पोजीशन तो चेंज होगा, लेकिन कैश अकाउंट में कोई, कैश अकाउंट में तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। ठीक है, अगला ट्रांजेक्शन देखते हैं। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जो सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट था वो कैंसिल हो गया, कैश में, कैश अकाउंट में कोई चेंज नहीं होगा, लेकिन कहाँ चेंज हो जाएगा? आपका जो कॉन्ट्रैक्ट था, जो पोजीशन था वो कैंसिल हो गया। ठीक ठीक है सर, आगे चले। स्पॉट बाई किया आठ हजार, मतलब आपने डॉलर खरीदा है आठ हजार या टीटी परचेस, इसमें तो दोनों जगह चेंज होगा। कहाँ कहाँ चेंज होगा? यहाँ भी आठ हजार और यहाँ भी आठ हजार, प्लस हो जाएगा। अगली ट्रांजैक्शन ये इंपॉर्टेंट है, bill purchase dollar seven thousand. Sir ये है क्या एक्चुअल? आपने एक्सपोर्ट किया था मिस्टर ए को और मिस्टर ए ने से हमें आना चाहिए था डॉलर, पर हमने, उसने कहा कि चलो यार ये बिल्स, बिल्स रिसीवेबल हमसे ले लो, हम आपको बाद में देंगे डॉलर, सेवन थाउजेंड डॉलर बाद में देंगे, अभी एक पेपर ले जा लो, बिल्स ले जा लो। और उसको, उस बिल्स को क्या हम दूसरी बैंक से डिस्काउंटिंग कर सकते हैं? हमने कहा बिल्स दे दिए अब दूसरे बैंक को, और हमने कहा अभी हमको कैश दे दो और इस बिल को आप, इस बिल के पैसे आपको मिल जाएंगे, खुद ये मिस्टर ए दे देगा, लेकिन अभी नहीं मिलेगी, बाद में मिलेगी। क्या कैश पोजीशन पे चेंज होगा? नहीं, पर अल्टीमेटली आपने डॉलर तो खरीद ही लिया, पर वो कौन सा पोजीशन है आपका? लॉन्ग पोजीशन है, पर कैश में तो अभी नहीं, कैश में होगा चेंज, जब ये बिल्स कलेक्ट हो जाएगा तो कैश पोजीशन में भी चेंज होगा। तो ये बिल्स परचेस वाले ट्रांजैक्शन है, तो बिल्स परचेस है, बिल्स परचेस है सात हजार का और यहाँ कोई चेंज नहीं होगा। ठीक है, ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में आई। और एक चीज अक्सर आती है इसलिए मैं बात करूंगा, ड्राफ्ट इश्यू तीन हजार। सर ड्राफ्ट का मतलब क्या होता है?
ड्राफ्ट का मतलब कि आपको विदेश में डीडी पहुंचाना। डीडी बनाए हो ना कभी, डिमांड ड्राफ्ट। आप मैं बैंक, आपने आपने मुझे पैसे दिए रुपया और बोलते मुझे ना फॉरेन पहुंचाना, तो मैंने एक डीडी इश्यू कर दिया तीन हज़ार डॉलर का। मैंने कहा ये लो और जाना, या फिर जब जाओगे ना विदेश तो ये डीडी लगा देना बैंक में, आपको पैसा मिल जाएगा, आपको डॉलर से मिल जाएगी। अल्टीमेटली मैंने क्या किया, मैंने डीडी इश्यू किया, मतलब सर हमने डॉलर बेचा, ड्राफ्ट इश्यू किया, मतलब आपने रुपया लिया और डॉलर का पेपर दे दिया, डीडी दे दिया डॉलर का। मतलब सर आपने डॉलर तो बेचा है ना, बेचा है, नो डाउट शॉर्ट पोजीशन है, इश्यू किया है, लेकिन ये कैश पोजीशन में कब इफेक्ट पड़ेगा, जब डीडी वहाँ जाके लगेगा। ठीक है, तो यही बात मैंने यहाँ लिखा, जब जब भी डीडी इश्यू होगा तो आपने क्या किया, आपने शॉर्ट पोजीशन, डीडी इश्यू किया, शॉर्ट पोजीशन, यहाँ फर्क नहीं पड़ेगा। और अगर वो डीडी कैंसिल हो गया तो कट जाएगा। ठीक है, अब कुछ नहीं करना। जब आपने इसको जोड़ा, ये क्रेडिट बैलेंस है, ये डेबिट बैलेंस है, तो ये बैलेंस क्रेडिट है 88,000 का, क्रेडिट बैलेंस है अट्ठासी हज़ार का, और यहाँ एक लाख तीस हज़ार आपका लॉन्ग पोजीशन और शॉर्ट है, और ये है 97,000 का आपका ओवरबॉट पोजीशन बोलते हैं, आपने ज़्यादा खरीद लिया। यहाँ तक ठीक। अब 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 आता है Question, Question ये आया कि भाई हम मेंटेन करना चाहते हैं नब्बे हज़ार क्रेडिट बैलेंस और आपका 88,000 ऑलरेडी क्रेडिट बैलेंस है, और आपको मेंटेन कितना करना है, 90,000। तो अगर मुझे 90,000 मेंटेन करना तो क्या मुझे 2,000 डॉलर और खरीदना पड़ेगा, या तो हम स्पॉट बाय कर देंगे 2,000 डॉलर। अगर 2,000 डॉलर हम और खरीदते हैं तो हमारा क्रेडिट बैलेंस कितना हो जाएगा, नब्बे हज़ार डॉलर हो जाएगा। लेकिन दिक्कत है ये वाला जो ओवरबॉट पोजीशन 97,000 था ये 2,000 से और बढ़ जाएगा और कितना जाएगा, 99,000 लॉन्ग ओवरबॉट पोजीशन। ठीक है, हो जाने दो। पर बोल रहा है कि 60,000 जो है हमें ओवरबॉट पोजीशन मेंटेन करना, हमें ज़्यादा बैटिंग नहीं करना, लॉन्ग पोजीशन ज़्यादा नहीं करना है, सिर्फ 60,000। तो अब क्या करें, ये तो मैनेज हो गया, इसमें से हमें बेचना पड़ेगा, पर हम स्पॉट सेल नहीं कर सकते, फॉरवर्ड सेल करना पड़ेगा। और फॉरवर्ड सेल कितना करेंगे, फॉरवर्ड सेल करना है तो 60,000 मेंटेन करना, तो फॉरवर्ड सेल कितना करना पड़ेगा, 39,000। तो अल्टीमेटली इसमें से 39 माइनस हो जाएगा तो 60,000 हमारा ओवरबॉट पोजीशन बचेगा। ठीक है, तो ये आता है अक्सर, इसका एक ही Question है और वो एक Question मैंने ले रखा है, ये Question. तो चलो देखते हैं, बैलेंस इन NOSTRO ACCOUNT में क्रेडिट बैलेंस है 1 लाख, तो NOSTRO ACCOUNT बनाया होगा, NOSTRO ACCOUNT मतलब कैश पोजीशन 1 लाख का क्रेडिट बैलेंस दिख रहा है, और ओपनिंग पोजीशन ओवरबॉट पोजीशन है 50,000, मतलब लॉन्ग पोजीशन है पचास हज़ार। ये दोनों चीज़ तुमने लिख दिया। अब आगे आगे पढ़ते हैं क्या हो रहा है। बिल परचेस किया, क्या कैश पोजीशन में फर्क पड़ेगा? नहीं, पर एक्सचेंज पोजीशन पे अस्सी हज़ार आएगा, ये आ गया। ठीक है, आगे चलें। सोल्ड किया, सोल्ड पर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू किया, कैश पोजीशन में फर्क पड़ेगा? नहीं, पर क्या एक्सचेंज पोजीशन में या साठ हजार शॉर्ट हो जाएगा। ठीक है सर, आगे चलते हैं। फॉरवर्ड परचेस किया, फॉरवर्ड परचेस जो किया था वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया। परचेस कैश में तो फर्क पड़ना नहीं है, जो परचेस किया था लॉन्ग लिखते अब शॉर्ट हो जाएगा, मतलब तीस हजार इस तरफ आ जाएगा। ठीक है, यहाँ तक भी। आगे चले, रेमिटेड बाय टीटी, मतलब आपने फॉरवर्ड, फॉरवर्ड ने स्पॉट सेल किया, तो दोनों पोजीशन में फर्क पड़ेगा। एक तो यहाँ पचहत्तर हजार आ जाएगा और यहाँ भी पचहत्तर हजार आ जाएगा। और जो ड्राफ्ट बनाया था वो कैंसिल हुआ, ड्राफ्ट इश्यू किया था, इश्यू ही होता, ड्राफ्ट इश्यू वो कैंसिल हो गया, मतलब लॉन्ग हो जाएगा वापस। ठीक है, यहाँ तक बस इतनी ही ट्रांजेक्शन थी। तो देखते क्या हाल है। बोले हमारा क्रेडिट बैलेंस है पच्चीस हज़ार एस एफ और हमारा ओवरबॉट ओवर सोल्ड पोजीशन हो गया पाँच हज़ार। ठीक है, अब क्या मेंटेन करने के लिए बोल रहा है? बोले आपको अपना क्रेडिट बैलेंस तीस हज़ार रखना है, तीस हज़ार रखना है तो क्या होगा, पच्चीस हज़ार है तो हमें स्पॉट बाय करें ना पाँच हज़ार। अगर स्पॉट बाय करोगे तो ये पोजीशन सोल्ड है, ओवर सोल्ड है, बाय करोगे तो ये पोजीशन जीरो हो जाएगा। इसके अलावा क्या बोल रहा है, और NOSTRO ACCOUNT में दस हजार हमें ओवरबॉट करना, तो हमें फॉरवर्ड बाय करना पड़ेगा फिर तो। ठीक है सर, ये तो बात हमारे समझ में आ गई, चिंता वाली बात। तो ये बोल रहा है तीस हज़ार आपको मेंटेन करना है तो आपको स्पॉट बाय करना पड़ेगा पाँच हज़ार, इससे आपकी एक्सचेंज पोजीशन जीरो हो जाएगी। पर एक्सचेंज पोजीशन को मेंटेन करने के लिए ओवरबॉट पोजीशन एस एफ, तो आपको फॉरवर्ड बाय करना पड़ेगा एस एफ टेन थाउजेंड। ठीक है जी, यस। तो मेन मेन टॉपिक हमारा ख़त्म हो गया। अब थोड़े से currency of borrowing, currency of investment और इंटरनेशनल कैश मैनेजमेंट, ये सब कुछ क्लासेस है वो करना पड़ेगा। आधा घंटे की क्लासेस होगी होगी ख़त्म करेंगे सारे Questions आते हैं उससे, तो करना तो पड़ेगा। ठीक है जी, यस। चलो जी, नोस्ट्रो वोस्ट्रो लोर हुआ, यस सर। <clears throat> अब कुछ नहीं बचा है, ख़त्म होने वाला है, पंद्रह बीस मिनट में ख़त्म होगा रिवीजन। तो सबसे पहले बात करते हैं currency of investment. Sir currency of investment का मतलब, इन Currency of Investment का मतलब हमें जो इन्वेस्टमेंट करना है, हमारे पास पैसा है, सरप्लस फंड है, तो हमें इन्वेस्टमेंट यूएस में करना है, मेरे पास रुपया है, मान लो एक्स्ट्रा रुपया है, तो इंडिया में इन्वेस्ट करो, पर यूएस में रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा दिख रहा है तो यूएस में इन्वेस्ट करो, पर पहले रुपए को डॉलर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, और जब वहाँ से वापस लाओगे तो डॉलर को वापस रुपीस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ये भी देखना पड़ता है। तो यहाँ हम लोगों को ये डिसाइड करना कि एक कंट्री में इन्वेस्ट करें कि दूसरी कंट्री में इन्वेस्ट करें, this is currency of investment, और यहाँ डिसीजन लेना है। ये क्वेश्चन आईसीएआई का फेमस क्वेश्चन है, और सर ये कहाँ से उठाया है? ये नो डाउट प्रैक्टिस मैनुअल से ही उठाया होगा, मतलब आपकी स्टडी मटेरियल से। लिखा your bank London office has surplus fund to the extent of dollar five lakhs. Office कहाँ है भाई? लंदन में है। सरप्लस है डॉलर, अजीब सी बात नहीं है, लंदन में सरप्लस होना चाहिए था पाउंड, पर इन लोगों के सर के पास सरप्लस है डॉलर। ठीक है, अच्छी बात है, पर याद रखना लंदन ऑफिस की बात कर रहा है, पर ठीक है सरप्लस है इनके पास, डॉलर अवेलेबल है बोल रहा है। और आपकी बैंक है साहब, हाँ तो बैंक के पास रखा होगा डॉलर, उसमें क्या किसी और का रखा होगा, for a period of three month, और सिर्फ थ्री मंथ के लिए अवेलेबल है बोल रहे हैं, डॉलर है आपके पास थ्री मंथ्स के लिए। और इस फंड का कॉस्ट कितना है? फोर परसेंट। तो जो डॉलर रखा हुआ है ना उसका कॉस्ट एक्चुअली हो सकता है किसी को आपको इंटरेस्ट देना हो चार परसेंट पर एनम। ऑफिस कहाँ है? लंदन में, ठीक है। तो सरप्लस जो डॉलर रखा है क्यों ना उससे हम कुछ कमाएँ, ऐसे भी चार परसेंट लग रहा है वैसे भी लगना, तो चलो ना कुछ कमाते हैं। It proposes to invest this fund, या तो आप इसे लंदन में इन्वेस्ट कर सकते हो, या तो इसे आप न्यूयॉर्क में इन्वेस्ट कर सकते हो, या तो इसे आप फ्रैंकफर्ट में इन्वेस्ट कर सकते हो। Obtain the best yield without any exchange risk to the bank. Following rates of interest are available. London में इन्वेस्टमेंट करोगे तो पाँच परसेंट मिलेगा, न्यूयॉर्क में इन्वेस्ट करोगे तो आठ परसेंट मिलेगा, और फ्रैंकफर्ट जहां करेंसी चलती है यूरो, वहां मिलेगा थ्री परसेंट। देखने से ऐसा लग रहा है कि न्यूयॉर्क में इन्वेस्ट कर देना चाहिए, लेकिन अभी बहुत बातें सोचनी है। सर हमारे पास है डॉलर, लंदन में इन्वेस्ट करना तो उसे पहले पाउंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, न्यूयॉर्क में तो डॉलर है उसी को जाकर लगा देंगे, फ्रैंकफर्ट में उसे पहले यूरो में कन्वर्ट करना पड़ेगा। यहाँ तक बात समझ में आती है। जो फाइनल आंसर आएगा वो आंसर डॉलर में आना चाहिए कि पाउंड्स में आना चाहिए, क्योंकि आप लंदन के रहने वाले हो तो फाइनल आंसर जो गेन हो रहा है, जो कमाई हो रही है, वो मेरे ख्याल से पाउंड में आना चाहिए। पर आगे देखते हैं क्या लिखा है। रेट दे रखा है लंदन ऑन न्यूयॉर्क। लंदन में क्या चलता है? पाउंड। न्यूयॉर्क में क्या चलता है? डॉलर। तो पाउंड और डॉलर का रेट दे रखा है, इतना मेरी समझ में आ रहा है, पर यहां से यह समझ में नहीं आ रहा कि रेट पाउंड का है कि डॉलर का। पर मेरा दिमाग क्या बोलता है कि सीधी सी बात है भाई, पाउंड का ही रेट होगा, क्योंकि डॉलर एक पाउंड हमेशा बड़ा होता है, एक पाउंड में ज़्यादा डॉलर आते हैं, तो डॉलर पर पाउंड दिया होगा।
तो जब इसका मतलब जो लंदन लिखा है वो नीचे आ रहा आ रहा है पाउंड, यस, तो यहाँ भी लंदन नीचे लिखा तो नीचे पाउंड ही आएगा। इसको देख के मैंने इसका इंटरप्रिटेशन कर लिया, मुझे यूरो के विषय में ज़्यादा जानकारी नहीं। तो इस तरह से इन्होंने लंदन के रेट दे रखे हैं, मतलब डॉलर पर पाउंड दे रखा है, यूरो पर पाउंड दे रखा है। और बताइए कहाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, और आपको जो कैलकुलेट करना, जो गेन निकालना वो पाउंड्स में निकालना, और पाउंड्स में ही निकालने के लिए पूछता, कोई शक की बात नहीं। तो सबसे पहले क्या करें सर, ऐसा है पहले लंदन में इन्वेस्ट करो। लंदन में इन्वेस्ट करने पे कितना परसेंट मिलेगा? एक बात तो पक्का है कि तीन महीने बाद मुझे कितना डॉलर पे करना पड़ेगा। जो पाँच लाख डॉलर है अभी मेरे पास, उसे विथ इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा तीन महीने बाद मुझे पाँच, क्योंकि कॉस्ट ऑफ फंड चार परसेंट है लिखा है। मेरी बैंक में किसी का रखा होगा ना यार डॉलर, तो भाई उसने इन्वेस्ट कर रखा होगा, तो उस पर मुझे चार परसेंट पर एनम देना है, तो तीन महीने का एक परसेंट, तो मुझे पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर का तो पेमेंट करना ही करना है भाई। तो सर स्टार्ट करें? यस सर, पहले कहाँ इन्वेस्ट करने का इच्छा है? चलो लंदन में ही इन्वेस्ट करें। अगर लंदन में इन्वेस्ट करोगे तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना? पाँच परसेंट, लेकिन पहले डॉलर को पाउंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। रेट किसका दिया है? पाउंड का। करेंसी कौन सी है आपके पास? डॉलर। डिवाइड होगा सर, ठीक। और बैंक पाउंड बेचेगा one point five three nine zero. तो चलो देखते हैं, इन्वेस्ट इन लंदन पाउंड्स, पाँच लाख डॉलर बेचोगे ये तो इतना पाउंड्स मिल जाएगा। इतने पाउंड्स को पाँच परसेंट के हिसाब से तीन महीने के लिए इन्वेस्ट करोगे तो इतना पाउंड्स आ जाएगा। अब वापस पाउंड्स, वापस हमें सब जितने डॉलर्स हैं, जितने पाउंड्स हैं, सबकी सबको डॉलर में कन्वर्ट करना है कि नहीं? हमें तो दूसरी वाले पार्टी को पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर देना है ना, बाकी पाउंड्स हमारे जेब में रहेंगे क्योंकि हम लंदन वाले हैं। तो बस यही मैं आपसे कह रहा हूँ कि अब हमें पाँच लाख पाँच हज़ार पाउंड डॉलर खरीदना पड़ेगा। हमारे पास पाउंड है तो डॉलर खरीदना है, मतलब बैंक क्या करेगा सर? बैंक पाउंड खरीदेगा, पाउंड का रेट दिया, बैंक आपसे पाउंड खरीदेगा, आपको डॉलर दे देगा। तो सर रेट कौन सा आएगा? ये वाला। बैंक पाउंड खरीदेगा 1.5350, और मेरे ख्याल से ये स्वैप पॉइंट्स है, तो स्वैप पॉइंट अस्सी पचासी तो प्लस हो जाएगा। किधर है ये? प्लस हो गया। तो पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर खरीदने के लिए हमें इतने पाउंड्स लग जाएंगे, ठीक है। और हमारे पास आए थे इतने पाउंड्स, इसमें से खर्च हो गए इतने, तो बोलो कितना बच गया सर? हमारे पास पाउंड्स सोलह सौ बासठ पॉइंट एट सिक्स बच गए, सिंपल। दूसरा इन्वेस्टमेंट कहाँ करें सर? दूसरा इन्वेस्टमेंट न्यूयॉर्क में करते, तो न्यूयॉर्क में पाँच लाख दस हज़ार डॉलर मिलेगा आठ परसेंट के हिसाब से तीन महीने का, और देना है पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर, तो हमारे पास पाँच हज़ार डॉलर बच जाएगा, और उसको हमको कन्वर्ट किस में करना है? पाउंड्स में। तो बैंक क्या करेगा सर? बैंक आपसे डॉलर खरीदेगा और आपको पाउंड्स बेचेगा, तो सर आस्क रेट आ जाएगा क्या? यस।
बैंक पाउंड्स बेचेगा, प्लस हो जाएगा 85, 85 this divided by तो 3 2 3 1 आ गया यहाँ गेन। ठीक है, ये क्वेश्चन मेरा यूट्यूब में डाला हुआ है डिस्क्रिप्शन में, अगर धीरे धीरे आराम आराम से करना है तो। अगला सर यूरो, तो यूरो आपके पास कौन सी करेंसी, डॉलर, डॉलर और यूरो के बीच में रेट नहीं दिया है, तो पहले डॉलर से पाउंड खरीदना पड़ेगा और फिर पाउंड से यूरो खरीदना पड़ेगा। तो आपके पास है 5 लाख डॉलर, उससे खरीदा आपने पाउंड्स, और फिर पाउंड बेच के क्या खरीदा, यूरो, स्पॉट रेट पे इतना यूरो आया, और इस यूरो को इन्वेस्ट करने से इतना आ गया, सिंपल है। आगे अब क्या किया, यूरो को आपने बेचा और वापस किस पे आ गए, पाउंड्स में। तो सर इतना पाउंड्स हमारे पास आ गया, लेकिन पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर खरीदने के लिए कितना पाउंड्स लगेगा, ये तो पहले भी आप डिस्कस कर चुके हैं। तो आपके पास कितना बच जाएगा, दो हज़ार बाईस पाउंड बच जाएगा। क्वेश्चन ना मेरे लेक्चर की जरूरत नहीं, क्वेश्चन खुद से बनाना स्टार्ट करो, क्वेश्चन बना सकते हो। तो बोलो कहाँ, जहाँ ज़्यादा फायदा है वो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा, ठीक। तो बस आप लिख दीजिएगा कि कहाँ इन्वेस्ट करने से हमको ज़्यादा फायदा। ऐसा बोला, पूछा है कि कौन सा कहाँ ज़्यादा अच्छा है करके, मेरे ख्याल से बस उसने बोला at which centre will be invested, जिसमें गेन ज़्यादा हो। इधर कितना गेन आया था, वन सिक्स, ये तो अच्छा नहीं। इधर कितना आया था, three two three one, gain in pound. और इधर कितना आया था, तो वही अच्छा गेन इन पाउंड, ठीक है, पाउंड में इन्वेस्ट करने से फायदा। चले जी आगे, यस। और अब बात करेंगे Currency of Borrowing. अभी तक बात किसकी कर रहे थे, इन्वेस्टमेंट कहाँ करें। अब क्या बात हो रही है, उधार कहाँ से लें। चलो जी तो बात करिए, ये क्वेश्चन अच्छा है, सीरियसली ये भी क्वेश्चन अच्छा, सुनना ध्यान से। बोल रहा है Alert Limited is planning to import a multipurpose machine from Japan. ये कोई कंपनी है जिसका नाम है अलर्ट लिमिटेड, जो इंपोर्ट कर रहा है जापान से, ठीक है। और मशीन का कॉस्ट है येन में, और कितना येन का पे करना, येन थर्टी फोर हंड्रेड लैक्स, ठीक। The company, अब भाई मशीन खरीदना तो पैसे चाहिए, तो बोल रहा है कंपनी चाहो तो हमारी इंडियन बैंक से ही उधार ले सकती है। कितने परसेंट पे, अठारह percent per annum compounded quarterly. तो मुझसे पूछना मत कि कंपाउंडेड क्वार्टरली क्या होता है, तीन महीने में इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट। पहला ऑप्शन है मशीन खरीदना सही, पैसे चाहिए तो पैसे एक काम करो, जितना भी रुपया लग रहा है ना आप इस बैंक से ले लो अठारह परसेंट पर एनम के हिसाब से। दूसरा, और मशीन खरीद लो, इसकी अपेक्षा बोले आप चाहो तो टोक्यो ब्रांच से भी पैसे ले सकते हो, और वहाँ तो आपको उधार मिल सकता है और येन में पैसा मिलेगा, येन में।
सर, और वो सुनो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? बोले दो परसेंट। बताइए साहब, यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? एटीन परसेंट, और यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? दो परसेंट। तो जापानीज बैंक से उधार लो ना भाई। लेकिन जापानीज बैंक हमको उधार देगी क्यों? उसको कैसे पता कि हम वापस कर देंगे पैसे? सब मनी मार्केट में करते थे? नहीं, मनी मार्केट में करते थे, लेकिन मनी मार्केट में बैंक को पता होता था कि कस्टमर दे देगा करके। खैर छोड़ो नया मनी मार्केट की बात। मेरा क्वेश्चन है कि ये बैंक मुझे उधार ही क्यों देगी? क्योंकि ये जापानीज बैंक है। हाँ, कोई अगर गारंटी दे दे तो गारंटी कोई दूसरी बैंक गारंटी दे दे या कोई भी गारंटी दे दे तो हो सकता है ये मुझे उधार दे सकती है। तो यहाँ एक इंडियन बैंक है, बोलती है हम लेटर ऑफ क्रेडिट दे देंगे किस इस बैंक को और ये बैंक इसको पेमेंट कर देंगे, आप चिंता मत करो, आपको उधार मिल जाएगा। आप तीन महीने बाद इस बैंक को येन में चुका देना विद इंटरेस्ट। मैंने कहा आपका कुछ फायदा है क्या? बोले आपसे सिर्फ कमीशन लेंगे दो परसेंट फॉर ट्वेल्व मंथ, ऐसा लिखा हुआ है इसमें, आप पढ़ लेना। इसका मतलब सर इधर से उधार लेते इंडिया से तो अठारह percent per annum compounded quarterly, अगर इधर से उधार लेते तो इसको तो देना ही है दो परसेंट इंटरेस्ट, साथ में इस भाई साहब ये वाली बैंक को भी दो परसेंट कमीशन देना पड़ेगा। ठीक है, चलेगा। एक्सचेंज रेट दे रखा है सौ रुपये is equal to is equal to तीन सौ चालीस येन और यहाँ तीन सौ पैंतालीस yen one eighty days forward rate. इसको ठीक से लिखा है मैंने तो येन पर रुपीज़ का रेट बना लिया three point four zero, three point four five. ठीक, एक रुपया में कितना येन, रुपीज़ पर येन भी तो बना सकते थे ना, बना सकते थे, वैसे भी कर सकते, ऐसा कुछ नहीं। कमीशन टू परसेंट ये तो आपने हमने पढ़ लिया था, आगे पढ़े। बताइए क्या हमें फॉरेन ब्रांच का ऑफर एक्सेप्ट कर लेना चाहिए? सबसे पहले इंडियन बैंक की बात करें तो इंडियन बैंक से चौंतीस सौ लाख, चौंतीस सौ लाख को खरीदने के लिए स्पॉट रेट ये है, तो हमें एक हज़ार लाख रुपए की ज़रूरत पड़ेगी और एक हज़ार लाख रुपए हम उधार लेंगे अठारह परसेंट पर एनम के हिसाब से, तो तीन महीने का अठारह into three by twelve divided by hundred plus one point zero four five, तीन महीने का रेट है पर छः महीने के लिए तो टोटल कैश आउटफ्लो आ जाएगा one zero nine two point zero two five अगर हम इंडियन बैंक से उधार लेते तो। अगर हम टोक्यो ब्रांच से उधार लेते हैं तो टोटल येन देना है चौंतीस सौ लाख। ठीक ठीक है सर, इतना येन पेबल है तो टोक्यो ब्रांच इतना येन हमें उधार देगी दो परसेंट छः महीने के लिए, तो दो परसेंट पर एनम, तो छः महीने के लिए एक परसेंट, तो इतना येन पेबल है कब? आज की तीन महीने बाद, एक सौ अस्सी दिन बाद, छः महीने बाद, छः महीने बाद का रेट हमको मालूम है, तो हमें इतना रुपया लगेगा क्योंकि हमें ये चुकाना पड़ेगा ना यार छः महीने बाद, तो इतना येन खरीदना पड़ेगा इस रेट से, तो इतना रुपया लगेगा, वहां तक ठीक है। अब बात किसकी आती है? कमीशन की।
कमीशन कब पेबल है? आज। कमीशन एडवांस में देना पड़ेगा लोन अमाउंट पर। और सर लोन अमाउंट कितना है? एक हज़ार लाख। और कमीशन किसमें पेबल होगा, येन में कि रुपीज में? रुपीज में। इंडियन बैंक ने कमीशन दिया, वो दिया है ना गारंटी लेटर ऑफ क्रेडिट, तो इंडियन बैंक को देना, तो रुपीज में हमें एक हज़ार लाख, एक हज़ार लाख लोन अमाउंट है, तो उस, उसका कमीशन दस लाख हो गया, दो परसेंट है साल भर का दस लाख। और ये कब देना है सर? ये आज देना, बात खत्म। अगर मैं इसमें दस लाख जोड़ दूं तो बात खत्म हो जाएगी, कुछ करना ही नहीं है। बस समस्या एक है, समस्या ये है कि ये कैश आउटफ्लो कब का, at the end of six month, तो ये भी कैश आउटफ्लो कब का होना चाहिए, at the end of six month. पर ये कब का है? ये at the end of six month, पर ये तो आज का है ना। कंपैरिजन कैसे हो पाएगा? तो ये जो दस लाख है इसमें इंटरेस्ट भी तो जोड़ना पड़ेगा, इसको भी मैं फ्यूचर वैल्यू पे पहुंचाऊंगा, और रेट ऑफ इंटरेस्ट है अठारह परसेंट पर एनम। तो बस इसलिए मैंने कमीशन आफ्टर सिक्स मंथ ये निकाला। कमीशन पेबल है आज, पर ये मान के चलो कि किसी से हमने पैसा उधार लिया होगा कमीशन का, क्योंकि दोनों कैश आउटफ्लो मुझे at the end of six month पहुंचाना है। तो एक हज़ार छः पॉइंट टू और यहाँ वन जीरो नाइन कौन सा ज़्यादा अच्छा है? टोक्यो ब्रांच इज बेटर। ठीक है जी, चले आगे। एक्चुअली ये Currency of Borrowing का Question नहीं है, ये Currency of Investment का है ये भी, ठीक है। तो यहाँ मैं पढ़ा रहा हूँ पर ये Currency of Investment अच्छा Question है, नया Question है एक्चुअली। पढ़ते बोले एक treasury desk of global bank incorporation in UK, UK, UK में कौन सी करेंसी चलती है? पाउंड। इन्वेस्ट करना चाहते हैं पाउंड 200 मिलियन, कितने पीरियड के लिए? 6 महीने के लिए। और इनके पास दो ऑप्शन है, 1 और 2। 200 मिलियन पाउंड्स इन्वेस्ट करना। पहला ऑप्शन है कि आप जापान में इन्वेस्ट करते हैं और दूसरा ऑप्शन है कि आप यूएस में इन्वेस्ट करते हैं। अगर हम जापान में इन्वेस्ट करते तो पहले पाउंड्स को कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें? येन में, और उसका रेट दे रखा, मतलब सर येन पर पाउंड दिया है और ये डॉलर पर पाउंड दिया है, ठीक कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। तो पहले येन में कन्वर्ट कर लेना, बोले ठीक है, और उससे आप खरीद लेना high dividend yield Japanese security, बोले शेयर मार्केट में पैसे लगा देना, ठीक है भैया लगा देंगे। तो बोले अगर लगा देते तो आपको डिविडेंड की इनकम होगी येन में, इसके अलावा जो आपकी सिक्योरिटी है वो, वो सस्ती हो जाएगी, बोल रहे दो परसेंट से, अच्छा दो परसेंट डिस्काउंट पे बिकेगी। इसके अलावा बोले आप stock lending and borrowing activity से दस मिलियन येन कमा लेंगे और सिक्योरिटी को बेच देंगे हम इस तारीख को, ठीक है भैया। जापान में इन्वेस्ट कीजिए, शेयर मार्केट में पैसा लगाइए और तीन महीने बाद, तीन महीने छः महीने बाद डिविडेंड की इनकम मिल जाएगी, स्टॉक लेंडिंग एंड बोरिंग की इनकम मिल जाएगी और सिक्योरिटी को बेचोगे उसकी इनकम आ जाएगी और वो जितना भी येन को कलेक्ट करोगे उसको फिर कन्वर्ट कर देना फॉरवर्ड रेट से, किधर है फॉरवर्ड रेट ये, और देखना पाउंड कितना आ रहा है, जितना लगा रहा था 200 मिलियन उतना आ रहा है कि उससे ज़्यादा आ रहा है, देख लेते हैं। 200 मिलियन पाउंड बेचेंगे, रेट है पाउंड का ही रेट दिया है, ठीक है, तो ये आ गया, इतना येन हमको मिल गया, इतना येन हमने लगा दिया कहाँ, जापान में। अब जापान से क्या लेकर आएँगे जरा देखते हैं। एक तो ग्यारह सौ बयासी मिलियन का आपको डिविडेंड की इनकम होगी और stock lending and borrowing scheme से 10 मिलियन की इनकम होगी। उसके अलावा शेयर्स बेचोगे तो ये दो परसेंट कम में बिकेगा, तो टोटल इतना येन कमाओगे। और फिर इसको डिवाइड करोगे किसके हिसाब से, 150 के हिसाब से, तो इतना पाउंड्स मिलेगा। और लगा रहे हो दो सौ, टू हंड्रेड मिलियन पाउंड, तो टोटल मिलाकर आपका इतना गेन हो जाएगा, ठीक है, यस। और सर यूएस में इन्वेस्ट करो तो यूएस में वो इन्वेस्ट आपको फिक्स इनकम सिक्योरिटी में करना, बताओ यहाँ रिस्क है, यहाँ रिस्क नहीं है। और बोले आपको कुछ नहीं मिलेगा, आपको पाँच परसेंट पर एनम मतलब ढाई परसेंट मिलेगा। तो पर इसको भी कन्वर्ट तो करना पड़ेगा, कितने के हिसाब से, वन पॉइंट टू एट। पहले दो सौ को वन पॉइंट टू एट के हिसाब से कन्वर्ट कर लीजिए, इतना डॉलर आया, इतने डॉलर पे पाँच परसेंट छः महीने का इतना इंटरेस्ट मिला, तो टोटल इतना डॉलर आपके पास है और उसको आपने कन्वर्ट कर दिया तो इतना पाउंड्स, और लगाया था आपने 200, तो आपको इतना का गेन हो रहा है। अब इधर भी गेन है, इधर भी गेन है, इधर भी एक जैसा, इधर भी एक जैसा, तो बताओ कहाँ इन्वेस्टमेंट करें। कोई शक की बात नहीं है कि आप फिक्स इनकम सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करोगे, क्यों, रिस्क नहीं है ना भाई, वही बताएँ। Since income on investment of both alternatives is equal, then we can invest any of two countries, but on the basis of risk, we should invest in US. Less risk, come risk है इसलिए यूएस में इन्वेस्ट करेंगे तो ज़्यादा अच्छा, ठीक है, ठीक है सर। अब बात किसकी करेंगे, अब बात करेंगे इंटरनेशनल कैश मैनेजमेंट।
इंटरनेशनल कैश मैनेजमेंट है क्या चक्कर सर? कुछ नहीं है भाई, कुछ नहीं, बड़ा सिंपल है। मैं इंडिया, यूएस, यूके, ये दो मेरी सब्सिडरी है, इनके पास पैसे ही पैसा है, मुझे पैसे की ज़रूरत है। तो एक तरीका ये है कि भाई मैं अपनी बैंक से उधार ले लूँ और इनके पास जो एक्स्ट्रा पैसा है वो अपनी बैंक में जमा कर दे, ये इंटरेस्ट की इनकम कमाए और मुझे तो देना पड़ेगा, लास्ट में हम तीनों को मिलना ही तो है। दूसरा तरीका, मैं इनसे पैसे, मुझे ज़रूरत है तो मैं क्यों बैंक जाऊँ, इनसे ले लूँ, इनसे ले लूँ, जो बचा है उसके लिए बैंक जाऊँ, ये भी तो कैश मैनेजमेंट हो सकता है। इट मीन्स हम सेंट्रलाइज कैश मैनेजमेंट करें कि डिसेंट्रलाइज, अपना अपना देखो। ये मैंने करवाया था आपको इंटरनेशनल कैश मैनेजमेंट, देखते हैं, ठीक है, सुनोगे। लिखा है A M K an Indian based company, बोल रहे कोई इंडियन कंपनी है और उसकी सब्सिडरी यूएस में है और यूके में है, ठीक है, यूएस में और यूके में, और सरप्लस फंड है, दोनों सब्सिडरी के पास सरप्लस, यूएस के पास 12.5 मिलियंस, 12.5 मिलियंस डॉलर में है और यूके के पास 6 मिलियन, ये पाउंड्स में है। और हम, हमारे साथ क्या समस्या, हमारे साथ इधर क्या समस्या, ये तो बताया नहीं, पर यहाँ नीचे लिखा इंडियन जो है कैश डेफिसिट है 500 मिलियन, हमें डेफिसिट है और बाकी जगह सरप्लस है, मिलियंस में है तो मैं तीन जीरो काट देता हूँ, बाकी बहुत ज़्यादा दिक्कत, सब जगह से मैं तीन तीन जीरो काट दिया, रुपीज इन थाउजेंड में क्वेश्चन हो जाए, ठीक है। एक्सचेंज रेट दे रखा और रुपीज़ का रेट दिया हुआ है, हम मैनेज कर लेंगे, ठीक है। बोरिंग और डिपॉजिट रेट, पहले बोरिंग रेट दिया बाद में डिपॉजिट, उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मांग क्या रहा, point number one, calculate the cash balance at the end of thirty days, तीस दिन के बाद कैश बैलेंस क्या होगा और किसमें बताना आपको, इन रुपीस, इसका भी कैश बैलेंस रुपीस में बताओगे, इसका भी और इसका भी रुपीस में बताना है। For each of the following scenario ignoring transaction cost and taxes. बताओ भैया क्या सिनारियो है। बोले हर एक कंपनी या तो इन्वेस्ट करेगी या फाइनेंस करेगी its own cash balance and deficit independently. ये बोल रहा है हमको नहीं मिलना है, हमारे पास तो खूब पैसा है, हम अपना इन्वेस्टमेंट करेंगे, आप अपना देख लो, ठीक है, देखते हैं। चलो भाई, इट मीन्स इंडियन कंपनी को पाँच लाख बोरो करना पड़ेगा, इंडियन कंपनी को बोरो करना पड़ेगा पाँच लाख रुपए। और किस रेट से बोरो करना पड़ेगा सर? बोरोइंग रेट इंडियन वाले का 6.4, तो पर 30 दिन का लेना पड़ेगा आपको। तो 6.4 point four into thirty divided by three sixty divided by hundred plus one, one point zero zero five three three factor से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा। पर इन लोगों के पास तो खूब पैसा है, एक लाख पच्चीस हज़ार डॉलर को इन्वेस्ट करेंगे 1.5 परसेंट के हिसाब से, तो 1.5 का फैक्टर निकाल ही लोगे आप, बारह हज़ार पाँच सौ, सॉरी बारह हज़ार पाँच सौ के इन्वेस्ट किया तो इन्वेस्ट करने से इतना डॉलर आ गया, पर हमें रुपीज़ में बताना है, तो फिर रुपीज़ का ही रेट ये डॉलर है और रुपीज़ का रेट दिया तो डिवाइड और zero point zero two one seven से डिवाइड हो जाएगा। ऐसे ही पाउंड छः हज़ार उसको इन्वेस्ट करने से इतना आएगा और उसको हम रुपीज़ में कन्वर्ट कर देंगे। तो अगर सब अपना अपना कर रहे हैं और फिर लास्ट में मिल रहा मिला रहे हो तो भाई नेट कैश बैलेंस आपके पास रुपीज़ में इतना बचेगा। अपना अपना कर रहे, इन्वेस्टमेंट किया, मैंने उधार लिया और लास्ट में जब हम मिले तीस दिन बाद तो इतना कैश बैलेंस बच रहा। लेकिन हम सेंट्रलाइज कर देते हैं। सेंट्रलाइज मतलब सर क्या लिखा हुआ जरा पढ़ेंगे क्या? बोले कैश बैलेंस को पुल कर देंगे अभी की अभी इन इंडिया, मतलब यूएस से भी बुलवा लेंगे और इंडिया से भी, सॉरी यूके से भी बुलवा लेंगे, और फिर उसको हम देख लेते जो भी बचेगा हम इन्वेस्टमेंट कर देंगे। देखते क्या क्या सीन है। यूएस के पास है बारह हज़ार पाँच सौ डॉलर, उसको बुलवा लिया जीरो पॉइंट जीरो आज का रेट, तो इतना रुपया आ गया। यूके के पास जो था उसको भी इतना रुपया हो गया। इंडिया का वाला का जो डेफिसिट है उसका पेमेंट कर दिया, उसके बाद भी हमारे पास इतना पैसा बचा और उसको फिर हमने तीस दिन के लिए इन्वेस्ट किया तो हमारे पास इतना आ गया। तो बताओ कौन सा ऑप्शन अच्छा है? ऑप्शन टू इज बेटर. ठीक, क्या बहुत ज़्यादा मुश्किल था? नहीं सर, पर अच्छा था सर। ट्रांजेक्शन एंड ये तो छोड़ो, इसकी तो बात में बाद में करूँगा। सबसे पहले ये क्वेश्चन और देख लेते हैं। रेसिडुअल क्वेश्चन है कि लिस्ट में, पर अच्छा क्वेश्चन है। होता क्या है कि यार चलो होता क्या है यहीं से पढ़ते हैं भाई। ऐसी बात है कि 27 दिसंबर की बात थी, कस्टमर आया आपके पास और बोलता है कि हमको डीजी चाहिए दो लाख पचास हज़ार, हमको हॉलैंड में पेमेंट करना है। हमने कहा ठीक है दे देंगे डीजी। पर हुआ क्या, बैंक में स्ट्राइक हो गई, तो जो 27 दिसंबर को देना था हम 3 जनवरी को देने वाले हैं डीजी। तो हो सकता उस दिन जो 27 दिसंबर को मुझे देना था, स्ट्राइक है तो दे ही नहीं पाऊंगा, तो 3 दिसंबर को ले जाना भाई, 3 जनवरी को ले जाना। तो समस्या क्या आ गई, रेट में तो अंतर हो सकता ना डीजी का रेट, और हम कहाँ के रहने वाले हैं, रुपीस इंडिया के रहने वाले। इट मीन्स मुझे जो चाहिए ना, मुझे चाहिए रुपीस पर डीजी।
यहाँ कितने का पड़ता और यहाँ कितने का पड़ता, और फिर और एक्सचेंज मार्जिन तो मैं एडजस्ट कर ही देता, इसकी वजह से, स्ट्राइक की वजह से बताओ कस्टमर को गेन हो रहा है कि लॉस हो रहा है। क्रॉस रेट है और कुछ नहीं। समस्या है रेट दे रखा है, रेट, और इस रेट को यहाँ क्या लिखा, डॉलर पर रुपीज़ हंड्रेड, उसको मैंने रुपीज़ हंड्रेड है तो हंड्रेड को इससे डिवाइड कर दिया। याद रखना इधर थ्री पॉइंट वन फाइव है और इधर थ्री पॉइंट वन जीरो है, धोखा है ये, धोखा। आपको समझना है, बिड हमेशा कम होता, आस्क हमेशा ज़्यादा, इसने उल्टा दिया, पर हम तो समझदार है ना यार, मैंने ठीक से लिख दिया उसको सौ से डिवाइड करके। ऐसे ही ये ठीक दिया, ये पहले कम फिर ज़्यादा, तो ये क्या दिया है, डॉलर पर पाउंड, इसको भी ठीक से लिख दिया, और डीजी पर पाउंड ये भी ठीक से लिख दिया, और मुझे क्या चाहिए, रुपीस पर डीजी। सीधी सी बात है, रेट कौन सा, तो जरा सोचते हैं हमें क्या है हमारे पास, हमारे पास है रुपीस, और उससे क्या खरीदना है, डीजी। अब सोचते हैं पहले रुपीस से डॉलर खरीदेंगे, समझ रहे हो ना, रुपीस देंगे और डॉलर खरीदेंगे, फिर डॉलर से पाउंड खरीदेंगे और पाउंड से डीजी खरीदेंगे। मैं रेट डिसाइड कर रहा हूँ, हम रुपीस देंगे, बैंक हमको डॉलर देगा, मतलब बैंक रेट किसका दिया, रुपीस, बैंक रुपीस खरीदेगा तो एक ये वाला रेट आ जाएगा, ठीक, बैंक रुपीस खरीदेगा। उसके बाद अब सर हमारे पास डॉलर आ गया, यस सर बैंक हमसे डॉलर खरीदेगा, मतलब पाउंड बेचेगा, मतलब ये वाला रेट आ गया। अब हमारे पास क्या आ गया, पाउंड, और बैंक सर फिर पाउंड खरीद लेगा, ये वाला रेट आ गया, बस। और इन रेट के सहारे से मुझे रुपीस पर डीजी निकालना, और क्रॉस रेट तो मैंने आपको समझाया। तो रुपीस हमारे पास, हमको क्या खरीद, रुपीस पर डीजी निकालना, तो रुपीस दे के डॉलर खरीदेंगे, डॉलर दे के पाउंड खरीदेंगे, पाउंड दे के डीजी खरीदेंगे, यही होगा। रुपीस से डॉलर, डॉलर से पाउंड, पाउंड से डीजी, ये कोट चाहिए मुझे। अगर ये कोट मिल गया तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं मिला तो वन से देखो रुपीस पर डॉलर दिया कि डॉलर पर, तो वन से डिवाइड कर दिया। डॉलर पर पाउंड दिया कि डॉलर पर पाउंड दिया तो सीधा सीधा लिख दिया। और फिर पाउंड पर डीजी दिया है क्या सर, डीजी पर पाउंड दिया है तो उल्टा है तो वन से डिवाइड कर दिया। और जब डिवाइड करने के बाद जो आया उसमें मार्जिन ऐड कर दिया, तो कितने का पड़ा मुझे डीजी, 14.09 का पड़ता अगर मैं 27 दिसंबर को खरीदता तो, पर 3 जनवरी को खरीद रहा हूं तो मुझे कितने का पड़ रहा है, मुझे 14.23 का पड़ रहा है। तो यार डीजी महँगा हो गया और मुझे पैंतीस हजार रुपये का लॉस हो गया। ये क्वेश्चन में क्रॉस रेट का एक्सपर्ट नॉलेज चाहिए जो आपको है।
ये क्वेश्चन मैं नहीं करवा रहा हूँ, ट्रांजैक्शन एक्सपोजर, Economic Exposure चार पाँच पेज का है, पर एक सर करवा दो ना, अब आखिरी आखिरी क्यों नहीं करवा रहे हो, क्योंकि ये क्वेश्चन मेरे यूट्यूब चैनल में डला हुआ है, तो थोड़ा सा टाइम आप भी करो, फास्ट फॉरवर्ड करके देख लो, पंद्रह मिनट का है, पाँच मिनट लगेगा, दस मिनट लगेगा, यहाँ करवाऊँगा, वहाँ देख लीजिएगा। और सर बड़ा क्वेश्चन है, जी हाँ बड़ा क्वेश्चन है, तो डिस्क ये क्वेश्चन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। तो देखा जाए तो क्या फॉरेक्स ख़त्म हो गया है? यस, बहुत बड़ा चैप्टर है। सर डेरिवेटिव का जो टेस्ट पेपर लिया है आपने, उसका सॉल्यूशन आप हमें दोगे कि नहीं दोगे? पक्का देने वाला हूँ एक दो दिन में, कल या परसों, परसों तो शायद मैं कहीं और रहूँगा, कल पक्का कल दे दोगे ना? ठीक है, डेरिवेटिव का जो सॉल्यूशन है वो कल मैं आपको दे दूँगा, ठीक है। दूसरा सर क्वेश्चन पेपर चाहिए हमको अब इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का क्वेश्चन पेपर मिलेगा कल, एक वीडियो अपलोड होगा, कुछ इन्फॉर्मेशन होगी। ये सर रिवीजन क्लासेस जो है आपका शेड्यूल पूरा गड़बड़ हुआ, इसलिए गड़बड़ हुआ क्योंकि बच्चों ने ही गड़बड़ करवा दिया। उन्होंने कहा सर आपने जो आई सी ए आई का जो मटेरियल यूज कर रहे हो, उन्हीं का प्रेजेंटेशन यूज कर रहे हो, वो मत करो, आप अपना वाला करो। तो भैया मुझे फिर से रिकॉर्डिंग करनी पड़ रही है सर सब कुछ। चलो पर मैं करूँगा मेहनत, कल बात करते, कल कुछ बात भी करनी है आपसे, कल मैं आऊँगा फिर से यूट्यूब पे, तो कल बात करेंगे। Thank you so much, bye bye. Paper देना है कल, मैं तैयार करके लाऊँगा इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का पेपर, ठीक है। रिवीजन हो गया होगा मुझे लग रहा, ठीक है जी, okay, thank you so much, bye bye.